Hello students, welcome to definite success Pathshala. आज की पाठशाला हम लेकर आए हैं class 12th के लिए। तो आज का जो हम पाठ वीडियो लेकर आए हैं इसमें हम करने वाले हैं class 12th के दोनों ही कोर्स, कोर और इलेक्टिव। तो ध्यान रखिएगा कि आपकी हिंदी में जो तीन बुक्स चलती हैं, याद उस किसमें आपके अगर हम कोर में जाएं तो बुक हमारी चलती है आपके आरोह भाग दो, वितान भाग दो और अभिव्यक्ति और माध्यम। अगर इलेक्टिव में आ जाएं तो हमारी चलती है अंतरा भाग दो, अंतराल भाग दो और अभिव्यक्ति और माध्यम। तो हमने कोर का तो लगभग पूरा ही सिलेबस कंप्लीट करा दिया है, लेकिन हमारी बुक अभी अभिव्यक्ति और माध्यम बाकी है। एग्जाम नज़दीक हैं तो इस बुक को हम पूरा एक बार में रिवाइज़ करने वाले हैं। अलग अलग चैप्टर्स हम लेकर आएँ तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा और टाइम कम है हमारे पास, तो इसीलिए अब हमने जो तरीका निकाला, हमने ये कोशिश करी कि कोर और इलेक्टिव का जो कंबाइंड सिलेबस है उसे हम आपको एक बार में रिवाइज़ करा दें। तो देखिए यहाँ पर हमने क्या दिया, all chapters revision in one shot, यानी कि आज जो मैं अब ये इस वीडियो आपको देखेंगे, थोड़ा लेंदी ज़रूर है ये वीडियो हिंदी के हिसाब से, लेकिन मैं पूरा आपको सारे चैप्टर्स एक बार में रिवाइज़ कराने वाली हूँ। तो ये बुक हमारी कैसी है, इस बुक में हमारे सामने कुछ विधाएं दी गई हैं जिनमें है नाटक है, कहानी है, रेडियो नाटक है, कविता है, बहुत सारी चीज़ें हैं। और इसके अलावा जो है वो है आपके जनसंचार के जितने माध्यम हैं वो हैं, लेखन की कई शैलियाँ हैं, यानी कि पत्रकारिता लेखन के विभिन्न आयाम हैं। तो ये कुछ मेन मेन चीज़ें हैं जिन पर आधारित आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। सभी जितने चैप्टर्स हैं उनमें यही सारी चीज़ें दी गई हैं, दिया गया है ना। तो मेरी अब कोशिश है कि मैंने इनको दो पार्ट में डिवाइड किया, ठीक है। सबसे पहले जो हम यहाँ पर पढ़ेंगे वो है हमारी विधाओं आधारित प्रश्न जो हमारे एग्जाम में आते हैं, ठीक है। तो क्या करना है, विधाओं पर आधारित प्रश्न हेतु। विधाएं कौन सी हैं? विधाएं हमारी हैं कहानी है, नाटक है, रेडियो नाटक है, कविता है। तो ये चार हमारी जो हैं वो विधाएं आती हैं। इस पूरी बुक में इन चार विधाओं के बारे में पढ़ते हैं ना। कहानी लेख, कहानी आपका आ गया, कहानी से नाटक लेखन, फिर आपका रेडियो नाटक लेखन किस तरीके से होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो अब हम जो सबसे पहले पढ़ने जा रहे हैं इन्हीं विधाओं के बारे में, इनकी लेखन शैली, इनकी भाषा शैली, सब कुछ अब हम पढ़ेंगे। पहले जब हमारी विधाएं कंप्लीट हो जाएंगी तब हमारी जो मेन अभिव्यक्ति और माध्यम की बुक में जितने भी आयाम दिए गए हैं जनसंचार के, जिनमें कि आपके पास में आ जाता है इंटरनेट है आपके पास में, मुद्रित माध्यम है, टेलीविज़न है, रेडियो है, ये जनसंचार के जितने माध्यम हैं इनको अलग-अलग समझेंगे। समाचार लेखन की शैली है, विविध जो है पत्रकारीय लेखन है, अब पत्रकारीय लेखन में विशेष लेखन है, रिपोर्ट लेखन है, आलेख लेखन है। इसके अलावा आपका आ जाता है बीट रिपोर्टिंग आती है, विशेषीकृत रिपोर्टिंग आती है, संपादकीय आता है, बहुत सारी चीज़ें। तो हमने यहाँ पर सभी कुछ कवर करने की कोशिश करी है जो हमारे अभिव्यक्ति और माध्यम में मोस्टली हम पढ़ते हैं और जिन पर प्रश्न आते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हम सबसे पहले देखने जा रहे हैं विधाओं पर आधारित प्रश्न हेतु जितने भी प्रश्न आएंगे उनके लिए हम क्या करेंगे। तो बिल्कुल भी ये टेंशन नहीं लीजिएगा कि मैम रिवीजन तो करा देंगे क्वेश्चंस, तो एक वीडियो हम आपका लेकर आएंगे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में जो रिपीटेडली आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है, तो वो भी मैं लेकर आऊंगी। हम्म, शुरू करें। सबसे पहले जो हमारी विधा शुरू हो रही है वो है कहानी। सबसे पहली है क्या है कहानी? गद्य साहित्य की वह सबसे अधिक रोचक एवं लोकप्रिय विधा है जो जीवन के किसी भी विशेष पक्ष का मार्मिक, भावनात्मक और कलात्मक वर्णन करती है। साहित्य की सभी विधाओं में कहानी सबसे पुरानी विधा है। हम सभी जानते हैं कहानियों के माध्यम से लोग अपनी भावनात्मक बातों को सामने रखते हैं, दूसरों को समझाने की कोशिश करते हैं। ये कहानी जहां हमें शिक्षा देती है वहीं दूसरों की भावनाओं को समझने का मौका भी देती है। और कहानी सबसे पुरानी विधा रही है, ध्यान रखिएगा। विधा का मतलब तो आप सभी जानते होंगे, भाई class 12 दे रहे हैं तो अभी तक मैं आपको कितनी बार विधाओं का मतलब समझा चुकी हूँ। हमारा जो साहित्य है वो दो खंडों में विभक्त है, गद्य साहित्य और काव्य साहित्य। इन गद्य साहित्य और काव्य साहित्य को भी लिखने के अलग-अलग तरीके होते हैं। कहानी होती हैं, एकांकियां होती हैं, उपन्यास हैं, आलोचक हैं, आलोचना है, निबंध है, लेख है, यात्रा वृत्तांत है। इन सभी को लिखने के अलग-अलग तरीके होते हैं, इन्हीं को हम बोलते हैं विधा। तो मोस्टली कहानी क्या है, ये हमारी गद्य साहित्य में आती है। तो गद्य साहित्य की एक विधा है कहानी। हम्म, तो सबसे पुरानी विधा है। जनजीवन में ये सबसे अधिक लोकप्रिय विधा भी है, बात सही है। हम लोगों में, हम लोग बचपन से जो है कहानियाँ सुनते हैं। हम लोग क्या, अच्छा ठीक है, अगर, अगर अभी भी हम इतने बड़े हो गए, अगर हमसे अभी भी बोला जाए कि तुम एक कहानी सुनाते तो हम भी बड़े इंटरेस्ट के साथ सुनने बैठ जाएंगे। होता है ना कि हाँ इसमें कोई चीज़ ऐसी अच्छी। अब ये देखिए, आप मूवीज़ देखते हो तो मूवीज़ भी तो किसी तरह की कहानी ही हुई ना, होती है कि नहीं, बस उसे तब्दील कर दिया जाता है पटकथा में। हम्म प्राचीन काल में कहानियों को कथा, आखा, आख्यायिका, गल्प आदि कहा जाता था। तो पूरा पुराने समय में क्या-क्या कहा जाता था हमने बता दिया। आप इसे चाहो तो नोट डाउन करते हुए जाओ। वर्तमान दौर में भी कहानी सबसे अधिक प्रचलित है। तो ये नहीं है कि प्राचीन काल में ही प्रचलित थी, अभी वर्तमान समय में भी ये बहुत प्रचलित है। साहित्य में यह अब अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान बना चुकी है। अब हम लोग भी अगर साहित्य पढ़ते हैं, अब आपकी बुक ही ले लीजिए, बुक में आप अगर आओगे तो भक्तिन क्या है, वो एक संस्मरण है, ठीक है। अब अगर आप आ जाओ पहल, पहलवान की ढोलक, तो वो क्या है, कहानी है, है ना, कहानी है, तो वो एक कहानी उन्होंने रखी है। तो इसी तरीके से हम क्या देख रहे हैं कि बहुत सारी कहानियां हम पढ़ते हैं।
साहित्य में अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान बना चुकी है। पुराने समय में कहानी का मतलब था उपदेश देना या मनोरंजन करना, यानी कि किसी को उपदेश देने के लिए हम बात करते थे। पुराने समय में क्या होता था भाई, इतने कनेक्टिविटी के ज़रिए नहीं थे, तो जैसे मान लीजिए कोई राजा हुआ, उसने कोई वीरता का कार्य किया, अब वो वीरता का कार्य दूसरों को सिखाना है, तो उसलिए उस उस वीरता के कार्य पे उस राजा के ऊपर एक कहानी बना दी जाती थी और जगह जगह हर कार्य जाते थे उसको सुनाया करते थे। तो जहाँ उस कहानी से हमें बहुत सारी सीख मिलती थी, लोग उपदेश दिया करते थे, उसी तरीके से क्या होता था, हमारा मनोरंजन भी होता था। अब बड़े बड़े महात्माओं के आप क्या कहते हैं सत्संग में अगर कभी जाओ तो आप देखो वो वहाँ पर भी क्या करते हैं, वो तरह तरह की कहानियाँ सुनाते हैं। हम्म कोई कि मतलब आपको सदा सत्य बोलना चाहिए, दूसरों की मदद करना चाहिए, इन सब पे वो अच्छी अच्छी कहानियाँ सुना कर आपको बताएंगे। पुराने समय में कहानी का मतलब उपदेश देना या मनोरंजन करना था। आज इसका लक्ष्य मानव जीवन की विभिन्न समस्याओं और संवेदनाओं को व्यक्त करना है। आजकल का समय क्या है, व्यक्ति जो है वो बुरी तरीके से उलझ चुका है कि अपनी समस्याओं में, उन समस्याओं से उभरने के लिए क्या होता है, उनके सामने ऐसी कहानियां प्रस्तुत करी जाती हैं कि उससे व्यक्ति अपने आप को कनेक्ट कर सके, और जिस तरीके से कहानी में हमने अपनी समस्याओं का हल किया वैसे हम अपनी रियल लाइफ में भी उसका हल कर सके। तो वही चीज़ है, यहाँ पर उन्होंने क्या बोला कि मानव जीवन की विभिन्न समस्याओं और संवेदनाओं को व्यक्त करना है और उनके माध्यम से हल करने की प्रेरणा भी देनी है। यही कारण है कि प्राचीन काल की कहानी से आज की कहानी बिल्कुल भिन्न हो गई। मतलब पहले क्या होते थे, राजा महाराजा महाराजा परी होते थे, भूत होते थे, राक्षस होते थे, उनकी कहानियाँ होती थी। लेकिन आज क्या है, जनसामान्य पर कहानियाँ बनने लगी हैं। आधुनिक काल में इसकी आत्मा और शैली दोनों बदल गई है। हम्म कहानी के स्वरूप का बोध कराने वाली कुछ परिभाषाएं। अब कहा, अब जाहिर सी बात है परिभाषा आपसे पूछी जा सकती है, तो कुछ परिभाषाएं हमने दे दी। प्रसिद्ध अमेरिकी लेखक एडगर एलन पो के अनुसार कहानी व छोटी आख्यात्मक रचना है जिसे एक बैठक में पढ़ा जा सकता है, जो पाठक पर एक समन्वित प्रभाव उत्पन्न करने के लिए लिखी गई हो। यानी पाठक अर्थात हम हम पर जो है वो प्रभाव उत्पन्न, एक क्या है समन्वित, यानी कि हर तरीके से वो हमारे उप, हमारे ऊपर लिख सके, जिसमें उस प्रभाव को उत्पन्न करने में सहायक तत्वों के अतिरिक्त और कुछ ना हो जो अपने आप में पूर्ण हो। प्रसिद्ध समीक्षक विलियम हेनरी के अनुसार लघु कथा आ में केवल एक ही मूल भावना होनी चाहिए। उस मूल भावना का विकास केवल एक ही उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए सरल ढंग से तर्कपूर्ण निष्कर्षों के साथ करना चाहिए। तो यहाँ पर हमने दो परिभाषाएं आपको देखी। वैसे तो अगर जब आप अपनी अभिव्यक्ति माध्यम की बुक में जाएंगे ना तो उसमें कहानी से संबंधित कई परिभाषाएं ऑलरेडी दी गई हैं, उन्हें भी आप देख सकते हो।
जॉन फ्लास्टर ने कहानी की परिभाषा इस प्रकार दी है, असाधारण घटनाओं की वह श्रृंखला जो परस्पर संबद्ध होकर एक चरम परिमाण पर, पर परिणाम पर पहुंचाने वाली हो। ठीक है, मुंशी प्रेमचंद जी के अनुसार आइए ने कहानी के बारे में लिखा है, कहानी का उद्देश्य संपूर्ण मनुष्य को चित्रित करना नहीं, अपितु उसके चरित्र का एक अंग दिखलाना है। अब भाई एक मनुष्य के अंदर बहुत सारी क्वालिटीज़ होती हैं, बहुत सारी बुराइयां भी होती हैं, अच्छाइयाँ होती हैं, तो हम पूरे चरित्र को नहीं डिस्क्राइब करते, हम उसके कोई एक गुण को खाली ये सबके सामने प्रदर्शित करते हैं। इस प्रकार कहानी हिंद हिंदी गद्य की वह विधा है जिसमें लेखक किसी घटना क्रमबद्ध ब्यौरा देकर जिसे पढ़कर या समन्वित प्रभाव उत्पन्न होता है, पात्र अथवा समस्या का, उसे कहानी कहते हैं। तो समझ में आया क्या होती है कहानी? ये तो हमने बहुत सारे लेखकों की कहानी, मतलब बहुत सारे लोगों के अलग-अलग व्यूज़ पढ़े कि कहानी के बारे में, लेकिन हमने जो तैयार किया वो क्या था, हिंदी गद्य की वह विधा है जिसमें लेखक किसी घटना घटना क्रमबद्ध ब्यौरा देता है, घटना का क्रमबद्ध ब्यौरा देता है जिसे पढ़कर एक समन्वित प्रभाव उत्पन्न होता है पात्र अथवा समस्या का, उसे हम कहते हैं कहानी। प्राचीन काल में वीरों तथा राजाओं के शौर्य, प्रेम, न्याय, ज्ञान, वैराग्य, साहस, समुद्री यात्रा, अगम्य पर्वतीय प्रदेशों में प्राणियों का अस्तित्व आदि की कथाएं ही कहानियों के रूप में होती थी। अब पुरानी कहानियां देखिए, वो इसी तरीके से होंगी। राजा की वीरता होगी, उसकी प्रेम कहानी होगी, उसके साहस की कहानी होगी, वो किसी ने कहीं ऐसी जगह पर गया, दुर्गम जगह पर जहाँ जाना मुश्किल था। तो ऐसी बहुत सी कहानियाँ अगर हम पुरानी उठाकर पढ़ें तो उनमें ये सारी चीज़ें मेंशन रहती हैं। अब हम आ जाते हैं कहानी के तत्व पे। यहाँ से बहुत ध्यान से देखिए, अभी तक हम समझ चुके हैं कि कहानी क्या होती है, उनकी परिभाषाएं क्या होती हैं, हमारे जीवन में कहानी का क्या महत्व है, ये हमने सबसे पहले पढ़ा। फिर उसके बाद कहानी के अर्थ, उसकी परिभाषाओं को जाना। अब आए हम कहानी के तत्व पे। कहानी के कुछ विशेष तत्व होते हैं जो कहानी को पूर्णता प्रदान करते हैं। कहानी के निम्नलिखित छह तत्व हैं। पहला है कथावस्तु, दूसरा चरित्र चित्रण, तीसरा कथोपकथन, चौथा देशकाल, पांचवा भाषा शैली और छठा है उद्देश्य। तो ये छह तत्व जो हैं ये हमारी बुक में भी मेंशन है, है ना, है ना। तो ये उन्हीं से लिए गए हैं। आपको ये छह तत्व याद रखने पड़ेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन में आ सकता है। हुँ? कथावस्तु, सबसे पहला जो हमारा तत्व क्या है वो है कथावस्तु। अब कथावस्तु को हम पढ़ते हैं, कथावस्तु को हम कथ्य भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कथ्य भी कहते हैं। कहानी के ढांचे को कथानक अथवा कथावस्तु कहा जाता है। तो अब यहाँ पर तीन नाम हमारे सामने आ गए, कथानक, कथावस्तु और कथ्य। इसे कहानी का केंद्र माना जाता है। इसके अभाव में कहानी की रचना की कल्पना भी नहीं की जा सकती। इसके भी चार अंग होते हैं, आरंभ, आरोह, चरम स्थिति तथा अवरोह।
यह कहानी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व है। इसके लिए वस्तु, विषय वस्तु, कथा तथा कथानक आदि समानार्थी शब्द हैं। तो क्या कर लेंगे हम इसके लिए? वस्तु, विषय वस्तु, कथा या कथानक आदि। अंग्रेजी में प्लॉट तथा थीम शब्द इसी के पर्याय हैं। इस तत्व में कहानीकार अपने जीवन के अनुभवों को प्रस्तुत करता है। अब देखिए, कोई भी कहानी जब शुरू होती, कथा वस्तु में हम क्या मेंशन करते हैं कि कोई भी कहानी हो, किसी भी कहानी में हो, हम कहानी एकदम से बैठ के लिखना शुरू नहीं कर सकते। पहले हमें उसका कथ्य लिखना पड़ता है। कथ्य का मतलब होता है कथा वस्तु लिखना, यानी कि मान लीजिए जैसे कि कोई भी कहानी है, कोई भी कहानी आप ले लो, हम चलो यहाँ पर ले लेते हैं, हमने एक हामिद की कहानी, हामिद का चिमटा हमने कहानी पढ़ी थी ना, अब मुझे इस समय वही याद आ रही है तो मैं आपको बता देती हूँ। या चलो हमें अभी रिसेंटली याद आ गई पहलवान की ढोलक, ठीक है। पहलवान की ढोलक, अगर उस इतनी बड़ी कहानी का हम कथ्य लिखने चलें तो हम इसे सिर्फ दो लाइन में लिखेंगे और फिर उसी कथ्य के आधार पर हम पूरी कहानी को इलाज करेंगे। कैसे होता है? अब हम कहेंगे एक पहलवान था, बचपन में उसने बहुत सारी समस्याओं को झेला, ठीक है, बड़ा होकर पहलवान बना, उसकी बहादुरी से प्रेरित होकर उसे राज पहलवान बनाया गया, बाद में राज पहलवान के पद से हटाया गया और वो वापस अपने गांव आ गया। बस इतना ये कथ्य है। अब इस कथ्य से हमने पूरी कहानी बनानी है। तो कभी भी, जब कभी भी कहानी लिखी जाती है तो इस कहानी, कोई भी कहानी में जब कथा वस्तु करते हैं तो कथा वस्तु को हमने चार भागों में बांटा। आरंभ, अब जैसे हमने कहानी का आरंभ किया क्या कि बचपन से ही जो है उसे तकलीफ झेली, तो अब इसका आरंभ जब हम कर रहे हैं तो वहाँ हुआ तो उसे तकलीफ झेली। जब हम आरोह में आए तो आरोह में क्या आया, बड़ा होकर वो बलिष्ठ बन गया, ये आरोह आया। चरम सीमा कब आई, वो दंगल में जीत कर क्या बन गया, एक राज पहलवान बन गया। फिर उसके बाद जब अवरोह आया, यानी कि जब हम एंड में आ गए तो क्या हुआ, उसे निकाल दिया गया और बुरी स्थिति में उसका अंत हो गया। उसे राजमहल से राज पहलवान के पद से हटा दिया गया और उसका अंत बहुत बुरा हुआ। सिर्फ इतना। तो ये अवरोह करके हमने इसका समापन कर दिया। तो ये होती है कहानी, कथ्य होता है, और इसी कथ्य के आधार पर हम क्या करते हैं, पूरी कहानी को इलाज करते हैं, बड़ा करते हैं। अब हिंदी में इसको जैसे अब इसी को हम क्या बोलते हैं हिंदी में, हम वस्तु बोल सकते हैं, विषय वस्तु बोल सकते हैं, कथा बोल सकते हैं, कथानक बोल सकते हैं आपका, और हमने क्या बोला था, कथ्य बताया था आपको, कई चीज़ें हमने नाम बताया था। इंग्लिश में यही चीज़ क्या बोली जाती है, प्लॉट या थीम के नाम से हम लोग जानते हैं। अब हम काफ़ी आगे निकल गया। ओके, तो यहाँ पर आए। अब नेक्स्ट हमारा है चरित्र चित्रण। दूसरा हमारा क्या था, वो था चरित्र चित्रण। कथा वस्तु के बाद हम चरित्र चित्रण आए। तो कथा वस्तु मैंने आपको समझा दी क्या होती है। अब हम आए चरित्र चित्रण पे। कहानी का संचालन उसके पात्रों के द्वारा ही होता है तथा पात्रों के गुण दोष को चरित्र चित्रण कहा जाता है। कहानी में लेखक की दृष्टि प्रमुख पात्र के चरित्र पर अधिक रहती है, इसीलिए अन्य पात्रों के चरित्र का विकास मुख्य पात्र के सहारे ही होता है। अब क्या होता है, जैसे हमने आपको, मैं एक कहानी बता रही हूँ, मैं उसी कहानी से आपको सब कुछ रिलेट करती हूँ। अब ये जो कहानी हम पढ़ रहे थे, हमने कौन सी पहलवान की ढोलक पढ़ी थी, तो उसमें मुख्य पात्र क्या है। अब इसमें कई सारे पात्र हैं। कौन कौन से पात्र हैं? सबसे पहले जो पात्र निकल कर हमारे सामने आया वो एक पात्र था लुटन सिंह की जो सास थी, ठीक है, वो उनका एक पात्र आया, उन्होंने बचपन से उसे पाला। दूसरा पात्र था हमारे जो नायक है यानी कि लुटन पहलवान, उसके बाद पहलवान चांद सिंह, फिर राजा जी, और फिर उनके दो पुत्र, और फिर एंड में आके गांव वाले, बस। और इसमें बीच में एक देर राजा जी के पुत्र का रोल भी आया था। तो ये सारे चरित्र निभा हमें इनके चरित्रों के बारे में हमें संवादों के माध्यम से ही बताना पड़ता है। अब इसमें जो मुख्य हमारा नायक है कौन है, लुट्टन सिंह। उसके चरित्र को हम सबसे ज़्यादा बढ़ाते हैं क्योंकि वही हमारी कहानी का नायक है, तो हम इसीलिए उसको हम ज़्यादा बताते हैं। और रही बात जो हमारे दूसरे जो दूसरे नायक मतलब बाकी सब हैं, उन सब का डेवलपमेंट कैसे होता है, कैसे होता है उन सब का डेवलपमेंट, वो होता है हमारे ये लुट्टन सिंह के चरित्र के साथ ही हम। अब जैसे सास का चरित्र भी हम क्या बताएंगे कि जब उसके माता पिता बचपन में गुजर गए तो उसका लालन पालन उसकी सास ने किया। सास जो है उसको गांव वाले बहुत परेशान करते थे, दुखियारी थी, ये सारी चीज़ें बताई। तो ये आप जब उसने लालन पालन किया अपने दामाद का तो मतलब वो चरित्र में अच्छी रही। तो इस तरीके से हम उसके चरित्र को उभारते हुए चलेंगे। एक अच्छी कहानी में पात्रों की संख्या अधिक नहीं होनी चाहिए, कोई भी कहानी है, क्योंकि भाई यहाँ पाठक पढ़ रहा है, उसे हर चीज़ अपने दिमाग में याद रखनी है, इसलिए हमें क्या करना है, बहुत अधिक पात्र नहीं डालने होते। कथा वस्तु के बाद कहानियों में पात्र और उनके चरित्र चित्रण का महत्वपूर्ण स्थान है। एक अच्छा कहानीकार अपनी कथा वस्तु में घटनाओं और दृश्यों के अनुकूल ही पात्रों की रचना करता है, यानी कि जितनी घटनाएं हैं हम उसी हिसाब से पात्र डालेंगे। अब ये नहीं कि हम पात्रों के हिसाब से घटनाओं को नहीं बढ़ाएंगे, हम क्या करेंगे, जितनी घटनाएं हैं उसी हिसाब से पात्र दे देंगे तथा उनके चरित्र का विकास भी करेगा। बाबू गुलाब राय ने कहानी के चरित्र चित्रण के महत्व पर प्रकाश डालते हुए लिखा है, क्या लिखा है, आजकल कथानक को उतना महत्व नहीं दिया जाता जितना कि चरित्र चित्रण और अभिव्यक्ति को दिया जाता है। तो उन्होंने क्या बोला, कथानक कहानी का प्लॉट इतना ज़्यादा ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं होता जितना पात्रों के चरित्र चित्रण, यानी कि कहानी में हम जिन भी पात्रों को ले रहे हैं उनके चरित्र हमेशा अच्छे लिए जाते हैं या कुछ बुरे भी होते हैं तो वो दूसरों को सीख देने के लिए, क्योंकि कहानी हमेशा दूसरों को कुछ सीख देने के लिए ही होती है। इसलिए चरित्रों के चरित्र चित्रण पर, जो पात्र हैं उनके चरित्र चित्रण पर खास तौर से ध्यान दिया जाता है और फिर उन पात्रों की जो हम चरित्र चित्रण कर रहे हैं उसको हम किस तरीके से अभिव्यक्त किया करेंगे, इस पर भी ध्यान दिया जाता है। चरित्र चित्रण का संबंध पात्रों से है। कहानी में पात्रों की संख्या कम से कम होती है। कहानी में पात्रों के चरित्र का पूर्ण विकास क्रम नहीं दिखाया जाता, वरन प्रायः बने बनाए चरित्र के ऐसे अंश पर प्रकाश डाला जाता है जिससे व्यक्ति का व्यक्तित्व झलक उठे। तो मतलब ये नहीं है कि हम उसके क्या कहते हैं चरित्र को बनाएंगे, जो उसका चरित्र बना हुआ है। एक्चुअली क्या होता है, जो भी पात्र या चरित्र होते हैं कहानीकार लेते हैं, वो मोस्टली उन्होंने ऐसे मिलते जुलते कुछ पात्र अपनी लाइफ में भी देखे होंगे, तो उनके ही चरित्र का कुछ अंश यहाँ पर प्रस्तुत कर दिया जाता है। कहानी में पात्र और कथावस्तु का अन्योन्याश्रित संबंध होता है, यानी कि ये दोनों एक दूसरे पर आश्रित होते हैं। पात्र कथावस्तु पर और कथावस्तु पात्र पर आश्रित होती है। दोनों मिलकर कहानी के केंद्रीय भाव को व्यक्त करते हैं। ठीक है, कहानी में कुछ पात्र सामान्य होते हैं और कुछ प्रतीकात्मक होते हैं, यानी कि प्रतीक के तौर पर भी रखे जाते हैं। कहानी का कलेवर छोटा होता है, ये हमेशा ध्यान रखिए। कलेवर का मतलब क्या होता है, हम जो उसकी बानगी देते हैं उसको हमेशा छोटा रखते हैं, इसीलिए उसमें केवल नायक के चरित्र को ही उभारा जाता है। यानी कि कथा वस्तु में जब हम करते हैं तो उसमें हमेशा सिर्फ और सिर्फ हम क्या करते हैं, कथानायक यानी कि जो हमारा हीरो है, हमें सिर्फ उसके चरित्र को ही उभारने की परमिशन होती है। किसी विशेष परिस्थिति में रखकर कहानीकार नायक के चरित्र का उद्घाटन करना अपना उद्देश्य समझता है। चरित्र चित्रण की सफलता के लिए पात्रों की गतिशील होना आवश्यक होता है। स्थिर पात्रों का चित्रांकन निर्जीव सा प्रतीत होता है, यानी कि अगर मान लीजिए किसी चरित्र में हम कोई गतिविधि नहीं दिखाएंगे तो वो जैसे लगेगा कि निर्जीव सा है, उसका कोई काम नहीं है कहानी के अंदर। समझ में आया ना? तो यहाँ पर मोस्टली क्या है, हमें हर चरित्र के बारे में कुछ ना कुछ करना पड़ता है, कुछ कहना का पड़ता है। और ऐसा नहीं कि हमने कहानी में सिर्फ पात्र डाल दिया मगर वो ना कुछ कर रहा है ना कुछ कह रहा है, तो उसका होना ना न होना बराबर होता है। सबसे ज़्यादा चरित्र चित्रण किसका होता है, जो हीरो रहता है, जो नायक रहता है। लेकिन बाकी चरित्रों का भी हमें साथ साथ पैरेलल जो है चरित्र चित्रण कर कर बढ़ाना पड़ता है। नेक्स्ट आ जाते हैं, अब है कथोपकथन या संवाद। अब कोई भी अगर हम कहानी लेते हैं, कुछ लेते हैं, तो उसमें कुछ डायलॉग्स होते हैं, तो उन डायलॉग्स को क्या बोला जाता है, कथोपकथन या संवाद। ठीक है, ध्यान रखिएगा, डायलॉग्स को ही हम कथोपकथन कहते हैं और संवाद भी कहते हैं। कहानी में संवाद का भी विशेष महत्व है। इसके द्वारा पात्रों के मानसिक अंतर्द्वंद एवं अन्य मनोभावों को प्रकट किया जाता है। पात्रों के पारस्परिक वार्तालाप को कथोपकथन कहते हैं। अब जैसे कहानी जब हम पढ़ते हैं तो आपस में चरित्र जो है आप संवाद करते हैं ना, जैसे अब पहलवान की ढोलक में क्या था, राजा साहब ने मना कर दिया तो यहाँ पर उसने बोला कि नहीं मैं सर पटक के मर जाऊंगा, मुझे परमिशन दीजिए, कहा था ना। उसी तरीके से एंड में क्या होता है कि जो है लुटन सिंह जो है अपने शिष्यों से बात करता है, शिष्य अपने पेरेंट्स को बताते हैं कि मृत्यु के बाद उन्होंने हमें कैसे ये जलाने के लिए बोला था। तो कई ऐसे संवाद आपस में चलते रहते हैं। कथोपकथन के दो कार्य होते हैं, पात्रों की चारित्रिक विशेषताओं को उद्घाटित करना तथा कथा की गति को विकसित करना। अब यहाँ पर जो संवाद होते हैं इनका दो कार्य हैं। पहला कार्य होता है कहानी में जितने भी पात्र हैं ये संवादों के माध्यम से ही उजागर होते हैं। अब जैसे वो बहुत बलिष्ठ था, कौन, क्या नाम, लुटन सिंह। तो लुटन सिंह जो बलिष्ठ था ये कैसे हमें पता चला? जाहिर सी बात है संवादों से पता चला ना। उसी तरीके से धीरे धीरे कहानी भी कैसे विकसित हो रही है वो संवादों के माध्यम से ही जो है विकसित हो रही है। ये दो कार्य होते हैं कहानी में आपके कथोपकथन के। संक्षिप्त एवं संयत कथोपकथन कहानी के आकर्षण उत्पन्न करने के साथ साथ पाठकों की जिज्ञासा को शांत करते हैं। तो याद रखिए कि हमेशा जब भी हम संवाद या कथोपकथन लिखेंगे उनके वाक्य छोटे छोटे होने चाहिए, संयमित होने चाहिए, यानी कि जो बात कही जा रही है वहीं तक, ये नहीं कि बहुत ज़्यादा बातों को बताया जा रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये हम जब कहानी पढ़ते समय हमारे अंदर जब हम कहानी पढ़ना शुरू करते हैं तो बहुत सारी जिज्ञासाएं जो हैं वो बढ़ जाती हैं। तो ये सब हमारी जिज्ञासाओं को शांत किससे करते हैं हम? संवादों को सुन के। कथोपकथन का प्रत्येक शब्द सार्थक और सोद्देश्य होना चाहिए। जितने भी आप संवाद लिखेंगे पहले तो हर शब्द हर वाक्य जो है वो अर्थ प्रकट करना चाहिए और जितना भी है वो उद्देश्यपूर्ण, यानी कि फालतू की चीज़ लिखनी है नहीं, जितना भी लिखेंगे आप वो किसी उद्देश्य से ही लिखना चाहिए ताकि वह पाठकों पर अपना प्रभाव उत्पन्न कर सके। बाबू गुलाब राय के शब्दों में कथोपकथन या वार्तालाप द्वारा ही हम पात्रों को हृदयगत भावों को जान सकते हैं। यदि वार्तालाप पात्रों के चरित्र के अनुकूल ना हो तो हम उनके चरित्र का मूल्यांकन करना करने में भूल कर सकते हैं। तो यानी कि क्या है, जितने भी संवाद हैं वो चरित्रों से, पात्रों से संबंधित होने चाहिए, तभी हम पात्रों के बारे में जान पाएंगे। और अगर हम अगर हमारे संवाद पात्रों से हटकर हुए तो शायद पाठक जो है वो नायक के या पात्रों के चरित्रों को ठीक से नहीं समझ पाएगा।
कहानी की रोचकता में वृद्धि करने के लिए कथोपकथन अनिवार्य होते हैं। बौद्धिक और शब्दाडंबरों में जकड़े कुछ कथोपकथन कहानी की स्वाभाविक गति में बाधा डालते हैं। यानी कि कभी-कभी लोग क्या करते हैं, अपनी बौद्धिक तर्क के अनुसार कुछ ऐसे कथोपकथन लिख देते हैं जिससे पाठक को समझने में मुश्किल होती है। ठीक है, ऐसी इंटेलेक्चुअल्स बातें लिख देते हैं। या कभी-कभी होता है कि हम ये दिखाना चाहते हैं कि हमें बहुत अच्छा ज्ञान है साहित्य का, तो हम ऐसी शब्दावली या ऐसे वाक्यों का इस्तेमाल कर देते हैं कि दूसरा समझ ना पाए। तो वही शब्दा आडंबर यानी कि दिखावे के लिए हम कुछ ऐसे मुश्किल शब्दों का आप यूज़ कर लेते हैं, तो ये गलत है। हमें अपनी बौद्धिक शक्ति, अपनी बौद्धिक शक्ति से नहीं लिखना चाहिए कि हम, हमारे पास कितनी बौद्धिक शक्ति है कि हम कितना समझ सकते हैं। हमें ये देखना है कि जो हम लिख रहे हैं वो पढ़ने वाला इतनी बौद्धिक शक्ति नहीं रखता। इसीलिए कहानी हमेशा सीधी और सरल होनी चाहिए, क्योंकि उसे हर वर्ग का लोग पढ़ता है। बच्चा है, बूढ़ा है, आपका जवान है, स्त्री है, आपके कर्मचारी वर्ग है, रिक्शे वाले हैं, जो बहुत इंटेलेक्चुअल लोग हैं, सब हैं, तो सभी पढ़ते हैं। तो इसलिए हमेशा लिखते समय इस चीज़ का ध्यान रखना है हमें कि हमें बहुत टफ लैंग्वेज या बहुत इंटेलेक्चुअल्स बातें उसके अंदर नहीं देनी होती हैं। अब आ गए हम देश काल या वातावरण। कहानी किसी कहा, किसी कहानी को असरदार बनाने के लिए ज़रूरी है कि देश काल का पूरा ध्यान रखा जाए। ये कहानी में वास्तविकता लाता है। कहानी को सजीव एवं स्वाभाविक बनाने में देश काल या वातावरण का सर्वाधिक महत्व है। प्रत्येक कहानी में किसी स्थान, समय और परिस्थिति का चित्रण होता है। इसी चित्रण को वातावरण की संज्ञा प्रदान की जाती है। यानी कि कोई भी कहानी है वो किस स्थान पे घटित हो रही है, किस समय घटित हो रही है, कौन सी परिस्थितियों में घटित हो रही है। अब मान लीजिए हमने कोई महाराणा प्रताप के ऊपर कोई कहानी लिखी, तो ये हमें क्या दिखाना पड़ेगा? हम उसे शहर में ऊंची ऊंची बिल्डिंगों के बीच घोड़ा दौड़ाता तो नहीं बताएंगे ना। अब हम क्या बताएंगे, वो जो है किले के बीच से घोड़ा लेकर निकले, ठीक है, किले किले के बुलंद दरवाजे से जो है एकदम बहुत नक्काशीदार बढ़िया बड़ा दरवाज़ा था, घोड़ा जो है महाराणा प्रताप चेतक पर सवार होकर बहुत तेज़ी से रफ्तार से निकले। हम्म ये तो नहीं बोलेंगे ना कि क्या कहते हैं रेड सिग्नल पार करते हुए लिखे, ऐसा नहीं लिख सकते ना। तो मेन हमें ये ध्यान रखना है कि कहानी जिस भी काल में घटित हुई है उसके आस-पास के वातावरण का चित्रण भी हमें उसी तरीके से करना है, तभी ये लोगों पर उतना प्रभाव डाल पाएगा। सफल वातावरण पाठक के मन पर संवेदनात्मक प्रभाव डालता है। ये हमेशा ध्यान रखिए कि जब भी हम कोई कहानी लिखते हैं तो उसके आसपास वातावरण को जोड़, अब जैसे पहलवान की ढोलक में था, गांव में महामारी फैली थी, तो उस कहानी में पीछे प्लॉटिंग कैसे की गई थी? रात में जो है सिर्फ तारों की रोशनी थी, किसी की आवाज़ नहीं सुनाई देती थी, सियार उल्लू की आवाज़ें सुनाई देती थी, बीच बीच में किसी से दर्द के कराहने की या कह करने की आवाज़ आती थी, लेकिन लुट्टन की ढोलक जो है वो सारी रात बजती थी, ठीक है, और संजीवनी आवाज़ के साथ बजती थी। ये चीज़ है। तो मतलब सिर्फ हम ये भी बोल सकते थे कि सारी रात वो ढोलक बजाता रहता था, लेकिन वो भयानक रात जो क्रिएट करनी थी वो शब्दों के माध्यम से लेखक ने क्रिएट करी ना। तो वही आपका देशकाल और वातावरण है कि पहले ये कहानी कब घटित हुई, गांव में जब उसकी बूढ़ी सास को सभी परेशान करते थे। इस बात से क्या हुआ, अब जैसे जैसे कहानी बढ़ रही हमारे दिमाग में वो सारे फिगर्स बनते हुए चलते हैं कि गांव में वो जो है ढोर ढंगर चरा रहा है और साथ ही उनका दूध पीकर वो धीरे धीरे बलिष्ठ बन रहा है। जब बलिष्ठ बन गया तो शामनगर के दंगल में पहुंच गया। शामनगर के दंगल में चांद सिंह था जो शेर का बच्चा था, वो सबको परास्त कर देता है। यही होता है ना, वो सबको परास्त करता है और बचते वहां पर सिर्फ क्या है, बाद में क्या कहते हैं लुट्टन सिंह पहलवान उनको आ, क्या कहते हैं ललकार देते हैं राजा जी के सामने। यही होता है ना। तो इस तरीके से हर जगह जो है वो वातावरण का ध्यान रखा जा रहा है। दंगल का शोर है, ढोलक है, लोगों की आवाज़ है, जमावट है, सब कुछ। वास अब यहाँ पर आ रहे हैं डॉक्टर लक्ष्मी नारायण लाल ने इस संबंध में लिखा है। अब यहाँ पर क्या लिख रहे हैं, वास्तविक जीवन देश काल और जीवन की विभिन्न सत असत परिस्थिति से निर्मित होता है, अतएव इन तथ्यों का एक स्थान पर संचयन और चित्रण करना कहानी में वातावरण उपस्थित करता है। कहानी की कथा वस्तु और उसके संचालक पात्रों का संबंध उक्त स्थितियों से होता है। तो ये हमारे जो लेखक हैं आपके लक्ष्मी नारायण जी, उनका वक्तव्य था कथोपकथन को लेकर। कहानी में देशकाल और वातावरण का चरित्र सरल, संक्षिप्त और पात्रों की मानसिक स्थिति परिस्थिति के अनुकूल होना चाहिए। अब इन्होंने यहाँ पर क्या बोला कि जो हम देशकाल और वातावरण कहानी में डेवलप करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें सच में तो सारा वातावरण बनाना नहीं, हमें सिर्फ शब्दों के माध्यम से व्यक्त करना है। तो शब्दों के माध्यम से जिस वातावरण को हम बनाएंगे, आसपास का माहौल बनाएंगे, वो कैसा होना चाहिए चरित्र के हिसाब से। जो उतने भी उसमें चरित्र हैं, पात्र हैं, उनके चरित्र। अब जैसे लुट्टन सिंह है, वो गांव में रहता था, तो जाहिर सी बात है वो लंगोट पहनेगा, धोती पहनेगा, गमछा पहनेगा, है ना, इस तरीके से पहनेगा। दंगल जाएगा तो दंगल करते समय वो लंगोट में ही लड़ेगा, वहाँ मिट्टी में सनेगा, बहुत सारी चीज़ें होंगी ना। अब ये एक हम लोग के दिमाग में सारी चीज़ें रहती है, तो वही क्या है, चरित्र सरल होने चाहिए, संक्षिप्त होने चाहिए, पात्रों की मानसिक परिस्थिति के अनुकूल ही ये सारे संवाद होने चाहिए। संवाद होने चाहिए क्योंकि इन्हीं संवादों के माध्यम से हम देशकाल और वातावरण जो है वो बताएंगे।
वातावरण का अत्यधिक विस्तार कहानी में शिथिलता उत्पन्न कर देता है। अगर अब हम जैसे हमने आसपास का वातावरण बताने के लिए बहुत ज़्यादा लाइंस या बहुत सारे शब्दों का इस्तेमाल कर लिया तो क्या होगा, कहानी जो है वो आगे नहीं बढ़ पाएगी, क्योंकि हम आसपास के वातावरण को ही बताते रह जाएंगे। अब गांव में वो खेत में है, सरसों का खेत है, वहाँ गाय चरा रहा है, फिर रास्ते पगडंडी से आया, धूल उड़ाता है, तो ये सारी चीज़ें हम बताएंगे तो क्या कहानी उतनी जल्दी विस्तार नहीं पकड़ पाएगी, वो रुक जाएगी अपनी जगह, क्योंकि हमने तो काम करना किस पर शुरू कर दिया, देश काल और वातावरण पे हमने शुरू कर दिया है काम करना। एक श्रेष्ठ कहानी में तीनों प्रकार के वातावरण का समन्वय होना आवश्यक होता है। इस प्रकार कहानी में देश काल वातावरण वह तत्व होता है जो कहानी के सौंदर्य में ही वृद्धि नहीं करता, वरन पाठक को निरंतर आकर्षित और प्रेरित भी करता है। इस जो वातावरण और देश काल का सबसे बड़ा काम ये होता है कि वो पाठक को कहानी से जोड़कर रखता है। क्या होता है, इन सब के ज़रिए हम जब जी हम कोई कहानी पढ़ रहे हैं उसमें जो भी देश काल और वातावरण बताया जा रहा है उसके ज़रिए हम दिमाग में भी वो एक प्लॉटिंग करने लगते हैं। जैसे गांव का दृश्य है, कुछ भी है, शहर का है, आसमान में उड़ते जहाज़ का है, पानी में तैरते जहाज़ का है, जो कोई भी है, अगर कहानी में वो सारे शब्द दिए गए हैं तो उन शब्दों को पढ़ते ही हमारे दिमाग में एक पिक्चर क्लियर होने लगती है कि हम कहाँ पर उस कहानी को देख रहे हैं। ठीक है, जैसे हम हम लोग बैठे हुए टीवी पे सारा दृश्य देखते हैं, ठीक है, अब हमारे सामने क्या है, टीवी नहीं है, हमारे सामने बुक है, हम बुक में कहानी पढ़ रहे हैं। जब हम बुक में कहानी पढ़ते हैं तो क्या होता है, हम बुक में जब कहानी पढ़ते हैं तो हम अपने दिमाग में वो सारी पिक्चर्स बनाने लगते हैं। और ये सारा काम कौन करता है, ये देश काल और वातावरण के के माध्यम से हमारे अंदर उस कहानी के पीछे का जितना प्लॉट है वो बनता है। और ये सारी चीज़ें कैसे व्यक्त होती हैं, संवादों के माध्यम से। देश काल का सर्वाधिक उपयोग आंचलिक कहानियों में कहाना कहानीकार करते हैं। आंचलिक मतलब जो मतलब मान लीजिए गांव का अगर विस्तार दिया गया है या शहर का विस्तार है, इस तरीके की कहानियों में ज़्यादा होता है। ऐतिहासिक कहानियों में देशकाल या वातावरण की महत्ती भूमिका तो होती है। एक सफल कहानीकार वही है जो देशकाल का सूक्ष्म, सटीक और उपयुक्त चित्रण कर पाठक को उस वातावरण का मानसिक प्रत्यक्षीकरण करा दे। तो मतलब एक सफल कहानीकार वही है कि वो बहुत कम शब्दों में मगर सटीक शब्दों में वो आसपास के वातावरण को बताए, क्योंकि इससे क्या होता है ना कि पाठक को वो कहानी से जोड़ के रख पाता है। अब आ गए हम नेक्स्ट तत्व पे, वो है भाषा शैली। ठीक है, लिखते समय हम किस तरह की शैली या किस तरह की भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं। शैलियाँ आप सबको को पता है, कभी हम प्रतीकात्मक लेते हैं, कभी विवरणात्मक लेते हैं, कभी विचेत विचारात्मक लेते हैं, कभी आप बहुत तरीके की हम लोग शैलियाँ जानते हैं, प्रयोग प्रयोगात्मक शैली भी रहती है।
तो ये शैलियाँ होती हैं। भाषा, अब भाषा ज़्यादातर क्या होती है कि जो हमारे लेखक जिस क्षेत्र से संबंधित होते हैं, भाषा खास तौर से वो होती है। कभी-कभी कुछ लेखक ऐसे भी हैं जो अलग-अलग क्षेत्रों से संबंधित रहे, उनका उनका जो जीवन काल रहा वो अलग-अलग जगहों पर बीता, जिसकी वजह से वो कई भाषाओं से परिचित हो जाते हैं। हम्म? कहानी के प्रस्तुतिकरण में कलात्मकता लाने के लिए देश काल के अनुसार अलग-अलग भाषा व शैली से सजाया जाता है। भाषा भावों की अभिव्यक्ति का साधन होती है। भाषा सही बात है, हमारे मन में जो भाव चल रहा है वो हम कैसे आप तक पहुंचाएंगे, अपनी भाषा के माध्यम से ही पहुंचाते हैं। तो भाषा हमेशा क्या होती है, भावों की अभिव्यक्ति का एक साधन होती है। कहानी जन सामान्य की विधा है, मतलब सभी लोग, जितने भी वर्ग के लोग हैं, सभी इस विधा से कनेक्ट होते हैं। मतलब चाहे वो छोटा सा बच्चा हो, जैसे दादी नानी क्या छोटे से बच्चे को भी पढ़ाती हैं, बड़ा सा बच्चा भी है उसको भी कहानी बताएंगी। हम लोग बड़े हो जाते हैं तो हमें कोई कहानी सुनाने वाला रहता है तो हम लोग किताबें पढ़ के कहानियाँ हो जाते हैं। अब अब मान लीजिए आप आज स्कूल में अगर देर से स्कूल अगर आप देर से घर आए स्कूल से छूटने के बाद, तो मम्मी आपसे उससे पूछेंगी, तो आप वो सारी जितनी भी घटना हुई उसे आप एक कहानी बनाकर ही माँ के सामने बताओगे ना, यही होता है ना। तो कहानी सुनना और बनाना ये हम लोगों को बचपन से आ जाता है, ठीक है। इसीलिए कहानी की भाषा ऐसी होनी चाहिए जो सरल हो, सजीव हो और प्रभावपूर्ण हो। यानी कि बहुत ही सरल, सजीव हो, यानी कि जब हम उसको व्यक्त करें तो वो सामने वाला व्यक्ति उससे उसको सच मान पाए, और प्रभावपूर्ण होना चाहिए, मतलब एक घटना को दूसरे घटना में, दूसरे घटना को तीसरे घटना से आराम से फ्रीक्वेंटली वो चल सके। सरल भाषा वही होती है जो कहानी की कथावस्तु, पात्र योजना, शैली व वातावरण के अनुकूल हो। निरर्थक शब्द योजना और कठिन वाक्य संरचना कहानी के सौंदर्य तथा स्वाभाविक गति को नष्ट कर देती है। इसीलिए कहानी की भाषा में प्रवाह, भावानुभूति, अलंकारिता और बिंबानुभूति आदि गुणों का होना अनिवार्य है। इसमें आवश्यकता अनुरूप लोकोक्तियां एवं मुहावरों का प्रयोग होना चाहिए। अगर ज़रूरी है तो हम इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, एक चीज़ हम बता दें, यहाँ पे आया भाषा में प्रवाह होना चाहिए, मतलब ये नहीं है कि हम एक ही जगह पर फंसे रह जाएं। भाषा एक के बाद दूसरी चीज़ों में आराम से जानी चाहिए। भावानुभूति होनी चाहिए, यानी कि उस भाषा में से हम लेखक के भावों को अनुभव कर सकें। अलंकारिकता होनी चाहिए, यानी कि ऐसे शब्दों का चयन करिए जिससे भाषा थोड़ी सी सज भी सके। बिंबानुभूति होनी चाहिए, यानी कि ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करें कि सामने किसी भी तरह का अगर दृश्य है तो उसे हम देख पाएँ, अनुभव कर पाएँ। कोई चीज़ अगर सुनने लायक है, मान लीजिए कि रेलगाड़ी पटरी के ऊपर से जा रही है तो धड़ाधड़ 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 का रेलगाड़ी की आवाज़ आ रही है, तो एक्चुअल का रेलगाड़ी जा रही है, ये चीज़ हम महसूस कर सकें, हम वो बिंब अपनी आंखों के सामने बना सकें।
कहानी कला के समस्त तत्वों का उपयोग करने की रीति शैली है, यानी कि कहानी में हम जितने भी तत्व हैं उनको हम सही तरीके से अगर इस्तेमाल कर लें तो वो कहलाती है शैली। बाबू गुलाब राय ने शैली का विवेचन करते हुए लिखा है, शैली का संबंध कहानी के किसी एक तत्व से नहीं वरन सब तत्वों से है और उसकी अच्छाई और बुराई का प्रभाव पूरी कहानी पर पड़ता है। किस पे पड़ता है? पूरी कहानी पर पड़ता है। कहानी को ओप्रेषीयता अर्थात दूसरों को प्रभावित करने की शक्ति शैली पर ही निर्भर करती है। किस पे करती है? कि हम दूसरों को कितना प्रभावित कर सकते हैं। किसी बात के कहने या लिखने के विशेष ढंग या प्रकार को शैली कहते हैं। शैली का संबंध केवल शब्दों से नहीं अपितु विचारों और भावों से भी होता है। शैली की कलात्मकता ही कहानी के प्रति पाठक की रोचकता में वृद्धि करती है। यानी कि हम कहानी किस तरीके से लिख रहे हैं। मान लीजिए कभी-कभी जैसे हम लोगों ने class 12th में एक निबंध पढ़ा शिरीष के फूल, तो वो किस शैली में लिखा गया है? वो विवेचनात्मक शैली में लिखा गया है, हैं। उसके बाद उसमें वर्णात्मक शैली भी है। पहले उन्होंने विवेचना करी शिरीष, शिरीष के फूल के बारे में और फिर उसकी वर्णात्मक, वर्णात्मकता व्यक्त करी दूसरे और फूलों और पेड़ों के साथ उसको कंपेयर करके, ठीक है ना। इस तरीके से हुआ। तुलनात्मक शैली भी आई, विवेचनात्मक भी आई, प्रेरणात्मक भी आई, मतलब हमको उससे प्रेरणा लेनी चाहिए, ये मतलब उसमें कई तरह की शैलियाँ हमने देखने पर जगह जगह पर देखी। हम्म तो कभी-कभी क्या होता है, कुछ आप देखेंगे कि प्रतीक के तौर पर चीज़ों को रखकर बोला जाता है। जैसे अब आप आ जाइए बाजार दर्शन पाठ में, बाजार दर्शन पाठ में अगर हम भगत जी को लें तो वो हमको प्रतीक के तौर पे रखकर समझाया गया है कि हमें इस तरीके का होना चाहिए, तो वहाँ पर उन्होंने प्रतीकात्मक शैली का इस्तेमाल कर लिया। हम्म तो मतलब एक हम कहानी में कई शैलियों का इस्तेमाल जगह-जगह पर कर सकते हैं। अब आते हैं उद्देश्य। कहानी का उद्देश्य बहुत क्लियर होना चाहिए कि किस उद्देश्य से ये कहानी रखी जा रही है। हर कहानी का अपना एक अलग उद्देश्य होता है, ये केवल मनोरंजन हेतु ही नहीं होता है, इससे लोगों को प्रेरणा भी दी जाती। कोई भी कहानी है वो हमें कोई ना कोई सिखाएगी चीज़ या कोई ना कोई प्रेरणा अवश्य देगी। धर्म प्रचारक अपने उद्देश्य को लोगों तक पहुंचाने के लिए कहानी का ही सहारा लेते हैं। बात सही है। बहुत सारे लोग जो हैं आप देखेंगे, अभी कभी सामने बोला ना, कभी सत्संग वगैरह में आप जाओ तो क्या होगा, आप देखेंगे कि वहाँ पर वो बहुत सारी बातों को समझाने के लिए कई सारी कहानियों का सहारा लेते हैं हम, ताकि हम ठीक से उन सारी चीज़ों को समझ पाएँ। मनोरंजन से लेकर गंभीर समस्या निरूपण तक कहानी का उद्देश्य हो सकता है। कहानी का उद्देश्य अलग-अलग होता है। जैसे हमने यहाँ पर पहला हमारा जो गद्य साहित्य की जो पहली एक संस्मरण थी वो थी भक्तिन। भक्तिन के माध्यम से हमने क्या चीज़ें सीखी, उसका क्या उद्देश्य था। उसका उद्देश्य ये था बताना कि एक स्त्री का जीवन कितना संघर्षमय होता है और वो कितने संघर्षों के बाद भी अपने आप को सशक्त करके आगे चलती रहती है।
फिर दूसरी आप कहानी पर आइए, बाजार दर्शन। बाजार दर्शन में हमने क्या देखा कि बाजार जाते समय हमें क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए ताकि वहां जाकर हम फालतू की खरीदारी ना करें। हम्म, तो इस पूरे पाठ का उद्देश्य ये था। फिर तीसरा आप आ जाइए काले मेघा पानी दे। तो काले मेघा पानी में जो है वैज्ञानिक तर्क और अंधविश्वास के बीच जो है वो बहुत सारा जद्दोजहद चलती है, है ना। वहाँ उद्देश्य ये था कि जो भी चीज़ें आपके सामने प्रस्तुत की जाती हैं उन्हें तर्कों के आधार पर परखने की कोशिश कीजिए। सिर्फ बहुत समय से अगर कोई चीज़ चली आ रही है उसे हम ऐसे ही फॉलो करते रहें, वो हमें नहीं करना है। तो हर कहानी हमारे सामने जो रखी जा रही है उसका अपना एक उद्देश्य होता है। किसी विशेष प्रवृत्ति को जागृत करके हृदय संवेदन बनाना, किसी विचारा भाव का सिद्धांत का प्रतिपादन करना अथवा सुंदर मानवीय भावों का चित्रण करना कहानी का उद्देश्य हो सकता है। तो कहानी का उद्देश्य अलग-अलग तरीके से हो सकता है। विशेष प्रवृत्ति जागृत करना कि हमारे अंदर कोई प्रवृत्ति जागृत हो जाए, हृदय संवे-, संवेदन बनाना यानी कि हमारी हृदय को संवेदनापूर्ण बनाना हो सकता है, विचारों या सिद्धांतों का प्रतिपादन करना, हमारा कोई विचार है, कोई सिद्धांत है, उसको हम दूसरों के सामने रखना हमारा उद्देश्य हो सकता है कि शायद इस विचार या सिद्धांत से सामने वाले लोग प्रभावित हों। तो यहाँ पर कहानी का उद्देश्य कुछ भी हो सकता है। आज कहानी में अनेक प्रकार की बौद्धिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक, मनोवैज्ञानिक समस्याओं का निदर्शन भी किया जाने लगा है। यानी कि आजकल की कहानियों में हम ब-, जो आधुनिक कहानियां हम खासतौर से देखें तो उसमें हम बौद्धिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक, मनोवैज्ञानिक समस्याओं का हम निवेदन देखते हैं कि बहुत तरह की समस्याएं बताई जाती हैं और उन्हें हल करने का तरीका भी हमें बताया जाता है। मानव मूल्यों की व्याख्या करना तथा मानव के शाश्वत भावों, अनुभूतियों और समस्याओं पर प्रकाश डालना ही कहानी का उद्देश्य है। कहानीकार के व्यक्तित्व की प्रतिष्ठा आधुनिक कहानी की सबसे बड़ी विशेषता है। बाबू गुलाब राय ने कहानी के उद्देश्य के संबंध में लिखा है, प्रत्येक कहानी में कोई उद्देश्य या लक्ष्य अवश्य अवश्य रहता है। बात सही है, कोई भी कहानी पढ़ो उसमें कोई ना कोई उद्देश्य और कोई ना कोई लक्ष्य हमेशा रहेगा। कहानी का ध्येय केवल मनोरंजन या लंबी रातों को काट कर छोटा करना नहीं है, वरन जीवन संबंधी कुछ तथ्य देना या मानव मन का निकट परिचय कराना है। तो यहाँ पर ये मतलब नहीं है कि हमको रात में नींद नहीं आ रही है तो लंबी लंबी रातों को गुजारने के लिए हम कहानियों को पढ़ें, ठीक है, सिर्फ हमारा एंटरटेनमेंट हो इसलिए कहानी नहीं। कहानियाँ हमेशा हमें कुछ सिखाने के लिए हमारे सामने रखी जाती हैं। अब आ गए कहानी के लक्षण। एक अच्छी कहानी लिखें तो उसके लिए क्या, एक अच्छी कहानी है उसके क्या लक्षण हो सकते हैं। कहानी मानवीय संवेदनाओं की अभिव्यक्ति है। उसकी सबसे बड़ा लक्षण है कि हमारे अंदर जो भी संवेदनाएं, हम खुश हैं, हम तकलीफ में हैं, जो सारी चीज़ें हैं, उन सारी चीज़ों की अभिव्यक्ति अच्छे से हो।
कहानी में कथावस्तु का आकार लघु होता है। हमने बताया ना कि अगर मान लीजिए 40 पेज की अगर कोई कहानी है तो उसकी कथावस्तु आप मान के चलो 5 से 6 लाइनों से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। कहानी का एक निश्चित उद्देश्य होता है। मनोरंजन के साथ साथ जीवन की समस्याओं का चित्रण करना भी कहानी का लक्ष्य होता है। तो कहानी का लक्ष्य क्या होता है? वो सिर्फ जीवन की समस्याओं का चित्रण करना कहानी का लक्ष्य हो जाता है कि मतलब किस तरीके से मनोरंजन नहीं है हमारे जीवन। हम कहानी पढ़ते हैं एंटरटेनमेंट के लिए पढ़ते हैं, लेकिन हमेशा हमारी कहानी में कोई ना कोई समस्या का निवारण हमें अवश्य मिलता है। इसलिए देखिए कहते हैं ना कि महाभारत एक ऐसी कहानी है, एक ऐसा ग्रंथ है, अगर हम उसको पढ़ें तो हमारे जीवन की हर समस्याओं का हल हमें मिलता है। ठीक है, हम किसी ऐसी विपरीत स्थितियों में फंस जाएं, ऐसे माहौल में फंस जाएं कि हमें निकलने का अगर मौका का कोई अवसर नहीं मिल रहा, तो हमें भगवत गीता पढ़ना चाहिए। उस गीता में हमारे हर एक समस्या, हर एक चीज़ का निवारण है। हुँ? कहानी को एक बैठक में सरलता से पढ़ा जा सकता है, यानी कि हम एक रूम में बैठे हैं और वहाँ उसे हम आसानी से पढ़ सकते हैं। कहानी में एक ही केंद्रीय संवेदना होती है तथा उसके सभी तत्व इसी संवेदना को उभारने में सहायता देते हैं। कहानी में अलग-अलग लोगों की अलग-अलग समस्याओं को उभारते हैं। जैसे हम लोग पिक्चर देखते हैं तो उसमें हर पात्र की अपनी-अपनी समस्या दिखाते हैं, लेकिन नहीं, हम लोग कहानी में क्या करते हैं, हम कहानी में सिर्फ एक व्यक्ति की संवेदना, उसकी परेशानियों को लेकर चलते हैं और सारे तत्व सिर्फ उसकी ही संवेदनाओं को उभार कर हमारे सामने रखने का कार्य करते हैं। अगर वो पात्र खुश में है, खुशी है तो वो सारे सारी चीज़ें उसमें ही काम दिखेंगी। अगर उस पात्र में उस कुछ परेशानी आ रही है, उसे कुछ तकलीफ है, कुछ दर्द है, तो वो सारी चीज़ें वो उभारेगा। तो मतलब बेसिकली कहानी में क्या होता है, एक ही संवेदना पर हम काम करते हैं। कहानी मूलतः मानव जीवन से संबंध होती है, उसमें केवल काल्पनिकता ना होकर यथार्थ का भी पुट होता है। यानी कि हम ये कहें कि सिर्फ वो काल्पनिक होगी तो जाहिर सी बात है कि वो ज़्यादा लोगों द्वारा नहीं पढ़ी जाएगी। कुछ लोग ही उसको पढ़ेंगे जिन्हें फैंटेसीज अच्छी लगती हैं, लेकिन अगर वो मानवीय जीवन से कनेक्टेड होगी तो सभी अपने आप को उससे कनेक्ट कर पाएंगे। कहानी में शीर्षक का महत्व बहुत महत्व होता है। पूरी कहानी में जो कुछ भी घटित हो रहा है वो सब कुछ शीर्षक पे लिखा होना चाहिए, और शीर्षक लंबा नहीं, एक या दो शब्द से ज़्यादा का शीर्षक नहीं होना चाहिए। कहानी में शीर्षक का भी विशिष्ट महत्व है। यह संक्षिप्त, आकर्षक तथा कथा वस्तु से संबद्ध होना चाहिए। शीर्षक ऐसा हो जिससे पाठक कहानी पढ़ने के लिए उत्सुक हो जाए तथा उसे सफल शीर्षक कहा जा सकता है। यानी कि हम शीर्षक देखकर ही उस कहानी को पढ़ने के लिए मजबूर हो जाएं, तो उसी को कहते हैं सफल शीर्षक। कहानी में अंदर जो कोई भी चीज़ें घट रही हैं, किसके बारे में बताई जा रही है, वो सारी चीज़ें शीर्षक के ज़रिए पता हो जानी चाहिए। हुँ?
अब आते हैं कहानी में कथोपकथन का महत्व, यानी कि संवाद का महत्व बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसके बगैर तो कहानी आगे बढ़ती ही नहीं है। और कहानी के जो भी पात्र हैं उनके चरित्रों के बारे में, कहानी के विकास में, इन सभी में कथोपकथन का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। डॉक्टर लक्ष्मी नारायण लाल ने एक इस संबंध में लिखा है, कथोपकथन का तारमय होना, तारमय ए ऐसा हो जैसे नदी में लहरों की गति तथा उस पर वायु का सहसंगीत, जिसके सहारे पाठक के हृदय में उत्तरोत्तर कहानी पढ़ने की आकांक्षा और जिज्ञासा दोनों बनी रहे। कथोपकथन का प्रत्येक शब्द सार्थक और सोद्देश्य होना चाहिए। एक श्रेष्ठ कहानी वही है जिसके संवाद छोटे, पात्रानुकूल एवं चरित्र अभिव्यंजक हों। तो कहने का तात्पर्य उन्होंने बोला ना कि कहानी में संवाद ऐसे होने चाहिए जैसे बहती हुई नदी। अब नदी जब बहती है तो कभी जो है शांत हो जाती है, उग्र हो जाती है, चंचल हो जाती है, कई तरीके के तैर तारों से बहती है, और उसके ऊपर बहती हुई हवा, तो बहती हुई हवा वो कहानी ही होनी चाहिए। और यहाँ पर नीचे जो है वो सारे कौन होने चाहिए, वो सारी संवाद उसी हिसाब से चलने चाहिए। तो इसमें जो उन्होंने बताया कि एक श्रेष्ठ कहानी वही है जिसके संवाद छोटे-छोटे होने चाहिए, पात्रानुकूल होने चाहिए कि जितने भी करेक्टर हैं उस पूरी कहानी पे उसी के अनुसार होने चाहिए, और चरित्र अभिव्यंजक होने चाहिए, यानी कि जो भी चरित्र है वो सब निकाल कर सामने पाठक के उन संवादों के माध्यम से आ सके। कहानी में वातावरण का महत्व, ठीक है, अब वातावरण, देशकाल और वातावरण का क्या महत्व होता है? पाठक की इंद्रियों को प्रभावित करना, यानी कि हम जब जब शब्दों के माध्यम से कहानी के आसपास के वातावरण को बताते हैं तो वो क्या हो जाता है, वो जो जितने भी लोग पाठक हैं, जैसे हम पाठक हैं, तो हम क्या कर रहे हैं, हम उस कहानी से प्रभावित हो जाते हैं। सौंदर्य वृत्ति को तृप्त करना, यानी कि हम क्या है, आसपास हम चाहते हैं कि बहुत अंदर अच्छा सा माहौल हो, जो भी हो, तो एक सौंदर्य देखने की जो कामना हमारे अंदर होती है, जो इच्छा होती है, उसकी पूर्ति होती है। पाठक में सच्ची सहानुभूति जागृत होती है। पाठक में जो है देश काल के माध्यम से जो चरित्र हैं अंदर, जो पात्र दिए गए हैं, उनके लिए अच्छी सहानुभूति निकल कर आती है। कहानी में उद्देश्य का महत्व, अब उद्देश्य कहानी में क्या महत्व रखता है? कहानी का मूल उद्देश्य मानस मानवता के शाश्वत मूल्यों की व्याख्या करना तथा जीवन और जगत के मन पर पड़े प्रभाव को अभिव्यक्त करना है। कहानी का उद्देश्य मनोरंजन, उपदेशात्मक, कौतूहल सृष्टि, आदर्शवाद, समस्या, सुधार, प्रभावात्मकता, मनोवैज्ञानिकता आदि कुछ भी हो सकता है। तो उद्देश्य किसी भी तरीके का हो सकता है, कोई भी उद्देश्य दिया जा सकता है, लेकिन उद्देश्य ऐसा होना चाहिए जो सभी को प्रभावित करे, ठीक है ना।
कहानी में कथावस्तु का महत्व बहुत ज़रूरी है, कथावस्तु का महत्व, क्योंकि अगर आपने कथावस्तु ही नहीं ली तो कहानी को आप ठीक तरीके से विकास या गति नहीं दे पाएंगे। बहुत ज़्यादा महत्व होता है। कथावस्तु को घटनाओं का आलेख भी कहा जाता है, यानी कि एक कहानी में कैसे कैसे घटनाएं घटनी हैं, कैसे कैसे उन घटनाओं का निवारण होना है, ये सारी चीज़ें हम कथावस्तु में पहले भाई जो जो घटना घटनी है वो हम कथावस्तु में लिख देते हैं, उसका विस्तार हम कहानी लिखते समय चल करते हैं ना, यही होता है ना। तो वही चीज़ उन्होंने बोला कि कथावस्तु को कहानी का आलेख कहते हैं, क्योंकि कहानी की सफलता उसमें निहित घटनाओं की कलात्मकता पर आधारित होती है। मौलिकता, संक्षिप्तता, रोचकता, क्रमबद्धता, उत्सुकता, शिल्पगत नवीनता और विश्वसनीयता आदि कथावस्तु के प्रमुख गुण हैं। तो ये सारे जो गुण हैं एक कथावस्तु में होने चाहिए। कथावस्तु के सामाजिक, ऐतिहासिक, धार्मिक, राजनीतिक और मनोवैज्ञानिक आदि ये अनेक विषय हो सकते हैं। तो कथावस्तु मतलब कथावस्तु बेसिकली मतलब कथा इन सारे विषयों पर लिखी जा सकती है। कहानी में सरसता कथानक के विकास पर निर्भर करती है। कहानी कितनी सरल है, कैसे तरीके से सरल तरीके से आगे बढ़ रही है, ये कथावस्तु पर डिपेंड करती है। अगर हमने कथावस्तु ही क्लियरिटी से नहीं लिखी तो कहानी में उलझाव नेचुरल सी बात है। विकास की पांच स्थितियां होती है। कोई भी कहानी जब हम शुरू करते हैं तो सबसे पहले आरंभ होता है, आरोह होता है, अवरोह होता है, चरम सीमा होता है और अंत होता है। तो ये एक तरीका होता है कहानी के विकास का। पहले शुरू में सब कुछ सही होगा, धीरे धीरे जो है वो बिगड़ेंगी चीज़ें, फिर चरम पे पहुंचेंगी और फिर हल हो जाएंगी, यानी कि अंत में आ जाएंगी। तो एक कहानी के विकास के ये पांच स्थितियां होती हैं। अब हम आ गए अपनी दूसरी विधा पर। कहानी में हमने देख लिया कहानी की कहानी का हमारे जीवन में क्या महत्व है, फिर कहानी के अर्थ को देखा, उसकी परिभाषा को देखा, कहानी के तत्व देखे और उन तभी सभी तत्वों के महत्व को हमने पढ़ लिया। ठीक है, तो हमने कहानी की एक जो विधा है वो हर तरीके से कंप्लीट कर ली। अब इस पर कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए तो हम लिख सकते हैं। अब आ जाते हैं हमारी गद्य जो दूसरी विधा है वो है नाटक। कौन सी है? नाटक। नाटक नट शब्द से बना है, जिसका आश्रय है सात्विक भावों का अभिनय। नाटक दृश्य काव्य के अंतर्गत आता है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा नाटक किसके अंतर्गत आता है? दृश्य काव्य के अंतर्गत आता है। इसका प्रदर्शन रंगमंच पर होता है, यानी कि एक स्टेज बनाया जाता है और उस पर प्रदर्शन किया जाता है। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने नाटक के लक्षण देते हुए लिखा है। याद रखिए, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने एक शास्त्र लिखा जिसे कहा गया नाट्य शास्त्र। तो उस नाट्य शास्त्र में नाटक से संबंधित बहुत सारी चीजों का उल्लेख किया गया है।
नाटक शब्द का अर्थ नट लोगों की क्रिया है। तो मतलब नाटक का मतलब पहले आप अभी आप देखोगे इतने इतने बड़े बड़े जो है वो शोज होते हैं, प्लेस खेले जाते हैं, सब कुछ होता है। लेकिन हम अगर आरंभिक काल में जाएं तो ये कैसे डेवलप हुआ। एक प्र, एक जाति होती है नट, जो कर्तव्य दिखाते हैं, कर्तव्य दिखाते हैं ना सड़कों पर, आपने अभी भी देखे हैं वो, और वो उससे अपनी अर्निंग करते थे। तो ये वहाँ से वो हुआ है, कहाँ से हुआ है, नट से। तो कहाँ दिया है, नट लोगों की क्रिया है। दृश्य काव्य की संज्ञा रूपक है। दृश्य काव्य की संज्ञा रूपक क्यों बोली गई है? एक्चुअल क्या है, काव्य क्या है, वो हमें बहुत सुकून देता है, बहुत आराम देता है। ठीक है, हम जब भी काव्य पढ़ते हैं, जिस भी, अब जैसे मान लीजिए हमने आ, क्या कहते हैं वो कविता पढ़ी है ना, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, ये कविता पढ़ी है ना। जब इस कविता को हम पढ़ते हैं तो हमारे अंदर कितना उत्तेजना और कितनी उत्साह जो है वो भर जाती है। उसी तरीके से आप आओ, क्लास इलेवेंथ की एक कविता थी घर की याद आ रही है। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि जब हम कोई भी कविता पढ़ते हैं तो हमारे अंदर वैसी संवेदना जागृत हो जाती है। तो यहाँ पर इसे नाटक को दृश्य काव्य की संज्ञा इसलिए दी है क्योंकि कवि काव्य तो हम पढ़कर आनंद लेते हैं, लेकिन नाटक हम देखकर काव्य की तरह आनंद प्राप्त करते हैं। जैसे काव्य में सरसता होती है, कोई जिस भावना से वो नाटक लिखा, क्या कहते हैं, काव्य लिखा जाता है, वो भावना हमारे अंदर आ जाती है। तो नाटक के साथ भी यही होता है, वो उस नाटक जिस भी कथा पर होता है, जिस भी भावना पर लिखा जाता है, वो भावना, वो उत्तेजना हमारे अंदर प्रवाहित हो जाती है। हिंदी में नाटक लिखने का प्रारंभ पद्म के द्वारा हुआ, पद्य के द्वारा हुआ। ठीक है, पद्य विधा आप सभी को पता है। लेकिन आज के नाटकों में गद्य की प्रमुखता है, यानी कि जब ये नाटक शुरू हुए थे तो पद्य थे। अब पद्य नाटक आपको म्यूजिकल प्लेज आप लोगों ने देखे हैं, म्यूजिकल प्लेज के बारे में आपने शुरू सुना होगा ना, तो वो म्यूजिकल प्ले मोस्टली क्या है, वो पद्य पर लिखे जाते हैं, यानी कि काव्य पे लिखे गए थे। स्टार्टिंग में जब ये नाटक शुरू हुए थे तो पहले ये गद्य विधाएं नहीं होती थी, पहले पद्य विधा ही डेवलप हुई थी, तो वो पद्य पर लिखे जाते थे। अब क्या है, ये गद्य पे लिखे जाने लगे हैं। नाटक गद्य का वह कथात्मक रूप और है जिसमें संगीत, नृत्य, संवाद आदि के माध्यम से रंगमंच पर अभिनीत किया जाता है। तो समझ में आया, कथा का वह रूप है जिसमें अब कोई भी कथा लिखी गई, मान लीजिए नाटक कैसे बनता है, एक कहानी से ही नाटक बनता है, हमेशा ध्यान रखना, एक कहानी है और कहानी को ही नाटक में तब्दील किया जाता है। तब्दील करते समय भी हमें क्या-क्या चीज़ें सावधानियां रखनी पड़ती है, हम वो भी अभी आपको आगे बताएंगे। लेकिन हम उसमें क्या करते हैं, हम संगीत डाल देते हैं, नृत्य डाल देते हैं, संवाद डाल देते हैं और उसे मंच पर प्ले कर देते हैं।
जिसे अभिनय नाटक काव्य का ही एक रूप हो जाता है। ठीक है, जो रचना श्रवण द्वारा ही नहीं अपितु दृष्टि द्वारा भी दर्शकों के हृदय में रसानुभूति करती है। तो काव्य क्या होता है, हमें सुनकर आनंद आता था, लेकिन अब हमें क्या आ रहा है, वो देखकर आनंद आ रहा है। रसानुभूति मतलब आनंद प्राप्त करना। उसे नाटक का दृश्य काव्य कहते हैं। नाटक में श्रव्य काव्य से अधिक रमणीयता होती है, यानी कि जो काव्य हम सिर्फ सुनकर आनंद ले रहे हैं, वहीं पर अब क्या हो जाता है, हम नाटक को देखकर आनंद लेते हैं। दृश्य काव्य होने के कारण यह लोक चेतना से अधिक कृत अधिक घनिष्ठ रूप में संबंध हो जाता है। दृश्य काव्य होने के के कारण क्या होता है, लोग इससे अपने आप को कनेक्ट कर पाते हैं। जो भी लोग देख रहे हैं वो सभी अपने आप को उससे कनेक्ट कर पाते हैं। नाटक की परिभाषा। अब नाटक की परिभाषा क्या है, जैसे हमने कहानी की परिभाषा पढ़ी थी वैसे ही हमें नाटक की परिभाषा भी पढ़नी पड़ेगी। बाबू गुलाब राय के अनुसार नाटक में जीवन की अनकृत को शब्द गत संकेतों से संचित करके उनको सजीव पात्रों द्वारा एक चलते फिरते सप्राण रूप में अंकित किया जाता है। नाटक में फैले हुए जीवन व्यापार को ऐसी व्यवस्था के साथ रखते हैं कि अधिक से अधिक प्रभाव उत्पन्न हो सके। मतलब यहाँ पर आपका, यहाँ पर ये इनका वक्तव्य खत्म हो गया है, जहाँ पर नाटक में जीवन की आकृति को शब्दगत संकेत से संचित करके उसको सजीव पात्रों द्वारा चलते फिरते प्रमाण सप्रमाण रूप में अंकित किया जाता है। अब नाटक में क्या करते हैं, हम फैले हुए जीवन व्यापार की ऐसी व्यवस्था करते हैं कि अधिक से अधिक लोग उससे प्रभाव उत्पन्न हो सके। नाटक का प्रमुख उपादान है उसकी रंग मंचेता, यानी कि सबसे प्रभावपूर्ण जो है कि उसको रंगमंच यानी कि उसका प्रस्तुतिकरण, प्रेजेंटेशन जो है वो ही सब में सबसे ज्यादा प्रभाव देता है। हिंदी साहित्य में नाटकों का विकास वास्तव में आधुनिक काल में भारतेंदु युग से हुआ। तो अगर हम आधुनिक काल में देखें कि नाटक का विकास कब से हुआ तो वो भारतेंदु युग से हुआ। तो मैंने बोला ना आपको, भारतेंदु जी ने एक शास्त्र लिखा, वो था नाट्य शास्त्र। उससे जो है वो नाटक के तरफ ही तरफ लोगों की बहुत ही ज़्यादा रुचि बढ़ी है। कैसे? बहुत ज़्यादा, मतलब धीरे धीरे लोग जो है उसमें इंटरेस्ट लेने लगे हैं जो पहले नहीं लेते थे। बहुत सारी चीज़ों को लिखने के तरीके हैं, उनमें क्या क्या चीज़ें चीज़ें होनी चाहिए, ये सभी आपके नाट्यशास्त्र में उल्लिखित किया गया है। अब आ गए हम नाटक के तत्व पे। जैसे हमने कहानी के तत्व पढ़े थे तो नाटक के भी तत्व होते हैं। क्या है? पाश्चात्य विद्वानों के मतानुसार नाटक के प्रमुख तत्व हैं। तो ध्यान रखिए, पाश्चात्य विद्वानों यानी कि जो पश्चिमी विद्वान रहे उनके हिसाब से ये चीज़ बोली गई है। पहला है कथावस्तु, पात्र चरित्र चित्रण, संवाद या कथोपकथन, चौथा है देश काल और वातावरण, पांचवा भाषा शैली और छठा उद्देश्य। तो देखिए, जो हमारे कहानी के जितने भी आपके तत्व थे वो सभी नाटक के भी तत्व हैं, क्योंकि हर एक चीज़ जैसे कहानी से ही तो नाटक बनता है, तो जाहिर सी बात है जो चीज़ें कहानी में रहेंगी वो आपके नाटक में भी रहेंगी। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे करते हैं। भारतीय विद्वानों के अनुसार नाटक के तत्व, ठीक है। तो अभी हमने क्या देखा था, पाश्चात्य यानी कि पश्चिमी विद्वान जो रहे। अब आ गए भारतीय विद्वानों ने एक नाटक के लिए किन तत्वों को जरूरी माना है। इसमें पहला है कथावस्तु, दूसरा है नेता अर्थात नायक, तीसरा है अभिनय यानी कि एक्टिंग, चौथा है रस अर्थात आनंद और पांचवा है वृत्ति। ठीक है, तो ये आपके कुछ पांच तत्व माने हैं भारतीय विद्वानों ने। चलिए शुरू करते हैं फिर उन भारतीय विद्वानों के अनुसार ही। पहला है कथावस्तु। इससे तात्पर्य कथावस्तु से है, कथावस्तु नाटक का प्रधान तत्व है। भारतीय आचार्यों ने वस्तु के स्रोत संगठन की दृष्टि से नाट्य वस्तु का विस्तृत विवेचन किया है। नाट्य वस्तु का सचित विकास हो इसलिए भारतीय नाट्य शास्त्र में वस्तु के भेद आदि का विस्तार से विवेचन किया गया है। साथ ही नाट्य वस्तु जिन संवादों के माध्यम से प्रकट होती है उस पर भी ध्यान दिया जाता है। तो अब देखिए, इसमें एक चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान देना, हम यहाँ पर नाट्य वस्तु का इस्तेमाल कर रहे हैं, बात दी है कथा वस्तु। ठीक है, फर्क आपको समझ में आया क्या है? जब हम कथा लिखते हैं तब कथा वस्तु होती है, लेकिन जब नाटक लिख रहे हैं तो क्या होगा, नाट्य वस्तु होगी। समझ में आया क्या चीज़ हुई? तो इन्होंने बोला क्या चीज़, ये तो मैंने आपको समझा दिया। इन या हमारे जो भारतीय जितने भी विद्वान रहे जिन्होंने ये तत्व निकाल के रखे, उन्होंने इस चीज़ का बड़ा ध्यान दिया कि इसमें हर एक चीज़ का विकास बहुत अच्छे से हो नाट्य वस्तु में। जैसे कथा वस्तु में क्या होता है, हम इनिशियल सिर्फ कुछ घटनाओं को और जो इम्पोर्टेंट मोड हैं उनको हम बता देते हैं, लेकिन नाटक में हम इस चीज़ को नहीं कर सकते। क्यों? नाटक में हमेशा चीज़ें हमें जो है दृश्यों के हिसाब से बांटनी पड़ती हैं। पहली चीज़ तो ये होती है, आप सभी को पता है कि दृश्य के हिसाब से बंटता है, तो उसमें हमें ये ध्यान रखना पड़ता है कि हर एक चीज़ किस दृश्य के अंदर फिट होगी, क्या होगा। इसलिए नाट्य वस्तु कथा वस्तु से थोड़ी सी फर्क हो जाती है। कथा वस्तु जैसे लिखी गई उसी तरह हम कथा का डेवलपमेंट कर सकते हैं, लेकिन हम कथा वस्तु को नाट्य में नहीं ले सकते। कारण क्या है? क्योंकि नाट्य वस्तु में हम दृश्य के हिसाब से लिखने के कारण नाट्य वस्तु में भी हम दृश्यों के हिसाब से ही उसकी वस्तु का निर्धारण करते हैं। अब इस पे लोगों ने, मतलब जो हमारे जितने विद्वान रहे हैं, इन्होंने बहुत कोशिश करी कि हर एक चीज़ का विवेचन बहुत बहुत ही डीपली करें। हम्म, तो जब नाट्य शास्त्र में इस चीज़ को बहुत ही डिटेल में बताया गया है कि नाट्य वस्तु किस तरीके से लिखी जानी चाहिए। फिर दूसरा आता है नेता अर्थात नायक।
भारतीय नाट्य शास्त्र के अनुसार दूसरा महत्वपूर्ण तत्व है नेता। इसके अंतर्गत नाटक का नायक तथा उसके सहयोगी चरित्र योजना का विश्लेषण किया जाता है। इसमें क्या होता है, इसमें ये करते हैं कि जो नायक हैं और जो सहनायक है, यानी नायक के आसपास जितने भी चरित्र हैं उन सभी के पा-, पात्रों के चरित्र का को बताया जाता है कि कौन-कौन कैसे होंगे। भारतीय नाट्य शास्त्र में नेता या नाटक सभी दृष्टियों से विशेष माना जाता है। बस जाहिर सी बात है, जो नायक है वही कहानी को गतिशीलता देगा, आगे बढ़ाएगा, इसलिए वो चरित्र या वो पात्र बहुत महत्वपूर्ण होता है। उसके कार्य व्यापार की कल्पना उदात्त उदार दृष्टियों से होती है। तो मतलब उसके लिए हम जो कुछ भी लिखेंगे वो एक आइडियलिस्ट होना चाहिए कि मतलब कोई भी उसको देखे तो ये लगे कि नहीं, हमें भी अपनी लाइफ में ऐसा बनना है। उदार होना चाहिए दूसरों, मतलब जितनी एक क्वालिटी एक अच्छे इंसान के अंदर हो सकती है वो सारी क्वालिटी हमें उस नायक के अंदर देनी पड़ती है। भारतीय आचार्यों ने चार प्रकार के नायक या नेता माने हैं। कैसे माने हैं? चार तरीके के। क्या है? धीरोदात्त, धीर ललित, धीर प्रशांत या धीरोदात्त। ठीक है। और भारतीय आचार्यों ने नायिका के निम्न गुण माने हैं। कोई अगर नायिका है तो उसके कितने गुण होने चाहिए? रूपवती, गुणवंती, शीलवती, यौवना और माधुर्य, ये होने चाहिए नायिका के अंदर गुण। तो कोई भी नायक होगा या नायिका होगी तो उसमें इस तरीके के गुण बहुत जरूरी हैं। अब आ गए हम तीसरे तत्व पे, वो क्या था आपका? रस। ठीक है, रस में क्या है? भारतीय नाट्य शास्त्र में रस की सिद्धि ही नाटक का उद्देश्य मानी गई है। रस का तात्पर्य यहाँ पर ये नहीं है, वो नहीं है नींबू का रस, संतरे का रस, वो रस का मतलब नहीं है। यहाँ रस का तात्पर्य है आनंद, मतलब हमें नाटक देखने में कितना आनंद आ रहा है, कितना मजा आ रहा है, इससे तात्पर्य है। तो यहाँ पर भारतीय नाट्य शास्त्र में रस सिद्धि नाटक का मुख्य उद्देश्य होता है, यानी कि जो कोई भी उस नाटक को देखे उसे आनंद आना चाहिए। भरत मुनि के अनुसार रस के अभाव में नाटक में कोई प्रयोजन सिद्ध नहीं होता है। नाटक के श्रृंगार रस, वीर, शांत में से कोई एक रस प्रमुख होना चाहिए और शेष रसों की निष्पत्ति अंगी रस के आश्रित रूप में होनी चाहिए। भारतीय नाट्य शास्त्र में रस प्रक्रिया का विस्तृत विवेचन किया गया है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि नाट्य शास्त्र में जो नाटक हम बनाते हैं वो उसमें कोई भी रस हो, श्रृंगार रस हो अर्थात वो प्रेम पर आधारित हो, वीर रस हो अर्थात वहाँ पे वीरता का प्रदर्शन, किसी युद्ध का प्रदर्शन, कुछ भी हो रहा हो, करुणा का प्रदर्शन हो, कोई भी हो, तो कोई भी रस हो लेकिन वो होना चाहिए ताकि उससे लोगों को आनंद प्राप्त हो। और जितनी भी बाकी पात्र हों, जितनी घटनाएं हैं, वो सब इन रसों से निष्पादित होनी चाहिए। हम्म अब जो नाट्य शास्त्र है उसमें इन सभी के बारे में पूरा डिटेल विवेचन दिया गया है। नेक्स्ट आते हैं अभिनय यानी कि एक्टिंग।
नाट्य में समुचित विषय या क, या वस्तु विधान का प्रेक्षागृहों में बने रंगमंच पर अभिनेताओं द्वारा प्रस्तुतिकरण अभिनय कहलाता है। तो समझ में आया क्या है? नाट्य शास्त्र का समुचित विषय यानी कि नाट्य का यानी नाटक का जितना भी विषय है उन सभी का प्रेक्षागृहों यानी कि हॉल्स में रंगमंच अर्थात स्टेज पर एक्टर्स के द्वारा प्रेजेंटेशन यानी प्रस्तुतिकरण ही अभिनय कहलाता है। भारतीय नाट्य शास्त्र में अभिनय के भेद तथा रंगमंच का विस्तार से विवेचन किया गया है। अभिनय मुख्यतः चार प्रकार का होता है। कैसा होता है? चार प्रकार का: आंगिक, वाचिक, आहार्य या सात्विक। तो ये रस के भी अंग हैं, ध्यान रखिए। आंगिक मतलब अंग, हाँ, एक्शन के जरिए हम जो करते हैं। वाचिक यानी कि हम बोलकर करते हैं। आहार्य यानी कि हम जैसे हम कुछ करते करते हाँफने लगे, ठीक है, हमारे पसीने आने लगे, ये सारी चीज़ें। सात्विक, सात्विक का मतलब होता है ये सारी चीज़ें हमारे मन में होती हैं लेकिन जिसे हम व्यक्त नहीं कर पाते। तो आप लोग हमेशा देखते होंगे कि एक बैकग्राउंड में भी आवाज़ प्लेस वगैरह में चलती है, तो वो सात्विक प्रकट करने के लिए होती है। नेक्स्ट आ जाते हैं हम वृत्ति। किस पे आए अब हम? वृत्ति पे। नायक पात्र के कार्य व्यापार को नाटक में वृत्ति कहा गया, यानी कि नाटक में जो नायक है वो किस तरह का कार्य करता है, वो किस तरह का जीवन यापन कर रहा है, क्या कर रहा है, वो वृत्ति कहलाता है। वृत्तियां चार प्रकार की होती हैं, कौशिक, सात्वती, आरभट्टी और भारती। अब आते हैं पाश्चात्य साहित्यकार के अनुसार नाटक के तत्व। अब ये जो हमने हमारे भारतीय विद्वान जितने विद्वान थे उनके हिसाब से हमने नाटक के तत्व देखे। अब हम आते हैं पाश्चात्य, क्योंकि हमारी बुक में नाटक के यही तत्व मेंशन किए गए हैं, तो इनको भी देखना जरूरी है। तो सबसे पहला है कथावस्तु या कथानक। ये नाटक का प्राण तत्व है। कथावस्तु ऐतिहासिक, पौराणिक, कल्पित, मिश्रित किसी भी प्रकार की हो सकती है। इतिहास से संबंधित हो, पुराणों से संबंधित हो, काल्पनिक हो, इमेजिनेटिव हो या मिश्रित हो, इन सब की किसी भी आधार पर हो सकती है। आजकल ऐतिहासिक, पौराणिक कथा प्रसंगों को का प्रतीकात्मक तथा मिथकीय प्रयोग कथावस्तु के रूप में किया जाता है, यानी कि हम यहाँ पर एक मिथ के रूप में इन्हें प्रस्तुत करते हैं। कथावस्तु दो प्रकार की होती है, आधिकारिक कथा और प्रासंगिक कथा। पाश्चात्य धारणा के अनुसार कथा विकास में संघर्ष तत्व प्रधान होता है तथा नाटक का अंत प्रायः दुखांत होता है। तो ध्यान रखिएगा, कोई भी नाटक हो, किसी भी तरह का हो नाटक, इसमें जो है संघर्ष होता है। जैसे कहानी में हर चीज़ पहले शुरू में अच्छी रहती है, फिर धीरे धीरे प्रॉब्लम आती है, संघर्ष शुरू होता है और अंत तक जाकर वो हल हो जाता है और सुखद एंड हो जाता है। लेकिन नाटकों में इसमें कभी-कभी दुखांत एंड भी, यानी कि दुखांत दुखी जो है वो अंत भी होता है। संघर्ष पूरी कहानी में विद्यमान रहता है।
नेक्स्ट आ गए हम चरित्र चित्रण। तो चरित्र चित्रण यानी कि पात्रों के चरित्रों का निर्माण बहुत जरूरी होता है। पात्र योजना तथा चरित्र चित्रण के प्रति प्र, प्रति पाश्चात्य दृष्टि स्वाभाविक और यथार्थ रही है, यानी कि नेचुरल भी है और प्रैक्टिकली भी है। अतः भारतीय आचार्यों के समान नायक तथा अन्य चरित्रों के प्रति आदर्शवादी दृष्टि पाश्चात्य विद्वानों में नहीं है। तो भारतीय विद्वानों में हमने ये देखा है कि नायक को एक आदर्शवादी रूप में प्रस्तुत किया जाता है कि उसके अंदर सारी क्वालिटीज़ हैं, सब कुछ अच्छा करता है, वो सोचता हंसता है, सबके साथ अच्छा रहता है, सब कुछ अच्छा रहता है। लेकिन पाश्चात्य संस्कृति के नाटकों में अगर हम जाएं तो वहाँ पर हीरो क्या है, एक आम इंसान जैसा उसका स्वभाव दिखाते हैं और जो प्रैक्टिकली यानी कि रियल लाइफ में जैसे लोग होते हैं वैसे ही लोगों को का चरित्र निर्माण किया जाता है पात्रों का भी, हुँ? कि मतलब उनके अंदर कुछ अच्छाइयाँ भी हैं, कुछ बुराइयाँ भी हैं। वो आ, क्या कहते हैं, शांति भी रहता है, खुशमिजाज भी रहता है, तो गुस्सा भी करता है। वो जहाँ वो सबके साथ खेलता है तो फिर मारता और लड़ता भी है। तो इस तरीके से एक रियल लाइफ में एक व्यक्ति जैसा होता है वैसा पाश्चात्य संस्कृति के नाटकों में नायक का चरित्र होता है। अरस्तु के अनुसार चरित्र चित्रण में नाटक को चार बातों की ओर विशेष ध्यान देना चाहिए। नाटककार को चार बातों की तरफ ध्यान देना चाहिए। अच्छा चरित्र, चरित्र का औचित्य, जीवन के अनुरूप और चरित्र में सुसंगति। यानी कि चार चीजें होनी चाहिए। जो चरित्र आप निर्माण करो वो अच्छा होना चाहिए, क्योंकि कई सारे लोग उसको देखकर अपने जीवन में उतारने की कोशिश करेंगे। इसलिए चरित्र का औचित्य होना चाहिए, यानी कि जो कहानी हमारी चल रही है उस कहानी के हिसाब से ही नायक होना चाहिए। ये नहीं कि कहानी तो हमारी युद्ध की चल रही है और नायक हमने दे दिया कि नहीं वो अहिंसा का पालन करता है, तो ऐसा तो नहीं हो सकता ना। तो जैसे नायक के चरित्र का औचित्य होना चाहिए नाटक में, उसी तरीके का हम वहाँ पे चरित्र निर्माण करें और जीवन के अनुरूप हो, यानी कि जो रियल जीवन है उसके साथ चले। ऐसा नहीं कि एक काल्पनिक करेक्टर हम लाकर रख दें, ऐसा नहीं करना चाहिए। और चरित्र की सुसंगति होनी चाहिए, यानी कि वो चरित्र बाकी सारे करेक्टरों के साथ हेल मेल करके बढ़ता हुआ आगे बढ़े। चरित्र चित्रण से तात्पर्य उसके आंतरिक व्यक्तित्व और बाह्य व्यक्तित्व के प्रकटन से है, यानी कि एक जो नायक है या जितने भी पात्र हैं, जितने भी पात्र हैं, तो चरित्र चित्रण के माध्यम से उस पात्र के आंतरिक विचार और बाही बाह्य जितना भी विचार होता है वो सभी प्रकट करना होता है। यह प्रकटन नाट्य व्यापार तथा संवादों के माध्यम से हो सकता है। अभी कैसे करते हैं हम हम या तो नाट्य व्यापार मतलब एक्टिंग के थ्रू बताते हैं या हम संवादों के थ्रू बताते हैं, यानी कि डायलॉग्स के थ्रू बताते हैं। पात्रों को व्यक्ति पात्र या प्रतिनिधि पात्र दो भागों में विभाजित किया जाता है। व्यक्ति पात्र यानी कि जो हम एक्चुअल एक्ट कर रहे हैं, प्रतिनिधि पात्र यानी कि हम किसी को सिंबल रखकर उसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। या तो हम किसी को रियल लाइफ से लाके खड़ा कर सकते हैं या हमने कोई चीज़ एक दिमाग में सोची है उसको लाकर खड़ा कर सकते हैं। अब आते हैं कथोपकथन या संवाद। यहाँ पर क्या दिया गया है देखिए, नाटक संवादों के द्वारा लिखा जाता है। पात्र के चरित्र चित्रण का विकास रोचकता, वातावरण, सृजन संवादों के माध्यम से होता है। जाहिर सी बात है, नाटक में हम जितना भी चीज बताएंगे वो सभी संवादों के माध्यम से ही आगे बढ़ता है। इस तत्व के अभाव में नाटक की कल्पना ही साकार नहीं हो सकती है। संवाद जितने सार्थक, संक्षिप्त, वक्र, शक्ति संपन्न होंगे, नाटक उतना ही सफल होगा। अतः संवादों की भाषा सरल, भाषा सरल, सुबोध और प्रभावपूर्ण होनी चाहिए। तो जितने भी आप उसके अंदर संवाद रखेंगे उनमें छोटे-छोटे वाक्य होने चाहिए, भाषा सरल होनी चाहिए, सहजता से लोगों को समझ में आए और प्रभावपूर्ण होनी चाहिए, यानी कि एक का संवाद दूसरे से कनेक्टेड रहना चाहिए। देशकाल और वातावरण। नाटक में जिस देशकाल या दृश्य उपस्थित किया जाता है उसे साकार करने के लिए नेपथ्य, वेशभूषा, रंगभूषा, भाषा, संस्कृति, संकेत आदि का ध्यान अनिवार्य है। अब यानी कि जो हमें देशकाल यानी नेपथ्य का मतलब होता है जो स्टेज डेकोरेशन है, जो पर्दे पीछे लगते हैं, उन सारी चीज़ों का, वेशभूषा जो उन लोगों ने धारण की हुई है, रंगभूषा यानी कि जो जिस तरीके से उन्होंने मेकअप किया है, या अब मान लीजिए अफ्रीका के लोग डार्क कॉम्प्लेक्शन के होंगे तो अमेरिका के लोग जो हैं वो लाइट कॉम्प्लेक्शन के होंगे। भारत में ही आप ला जाइए, दक्षिण दक्षिणी लोग डार्क कॉम्प्लेक्शन के होते हैं, जबकि आप हिमाचल या हिमालय के साइड जाएंगे तो वहाँ के लोग जो हैं उनका कॉम्प्लेक्शन ब्राइट रहता है। भाषा उसी हिसाब से होनी चाहिए, सांस्कृतिक संकेत भी उसी तरह। यानी कि जैसे मान लीजिए कि अगर हम कोई ऐतिहासिक नाटक प्ले कर रहे हैं, यानी मान लीजिए रानी लक्ष्मीबाई का नाटक अगर प्ले किया जा रहा है तो उसमें उसी तरीके के ट्रेडिशनल ड्रेस होने चाहिए, स्टेज डेकोरेशन वैसा होना चाहिए, भाषा में वही चीज़ आनी चाहिए, उनके संस्कार वैसे वैसे होने चाहिए, आसपास सारी चीज़ें उसी तरीके की होनी चाहिए। पाश्चात्य नाटकविदों ने देशकाल का निर्वाह करते समय संकलन यंत्र का प्रतिपादन किया है। संकलन यंत्र अर्थात स्थल, समय, काल की एकता। नाटक में कथा के युग के अनुसार हो तथा समाज और राजनीति की परिस्थितियों का आंकलन किया गया हो। ऐतिहासिक नाटकों में तो इन तत्वों का निर्वाह अत्यंत अपरिहार्य है। सफल नाटक दृश्य विधान, मंच व्यवस्था, वेशभूषा, अभिनय आदि के द्वारा सजीव वातावरण की सृष्टि करता है। तो हम यहाँ पर सीधे सीधे ये कहेंगे कि एक जो बढ़िया नाटक होता है, जो जिससे हम लोग जो दर्शक हैं उससे अपने आप को ज़्यादा देर कनेक्ट कर पाते हैं और उसमें इंटरेस्ट लेकर देख पाते हैं, उसमें सबसे बड़ा ज़रूरी होता है आपका यहाँ पर वातावरण और देशकाल। ये सारी चीज़ें जैसे कि हम कहानी में शब्दों के माध्यम से बयां करते हैं, यहाँ पर हमें स्टेज डेकोरेशन, पात्रों के वेशभूषा, उनके संवादों के माध्यम से व्यक्त करना पड़ता है। तो हमेशा ये ध्यान रखिए कि नाटक जब भी होगा आपका, जब कभी भी नाटक आप जिस समय का भी लिख रहे हैं, आप चाहे भविष्य का लिखें, भूतकाल का लिखें, पौराणिक लिखें, ऐतिहासिक लिखें, उसमें इन सारी चीज़ों का हमें ध्यान रखना पड़ता है। हाँ, नाटक में एक चीज़ और मस्ट होती है कि नाटक जब भी लिखा जाता है वो वर्तमान काल में लिखा जाता है। चाहे मान लीजिए कि हम भूतकाल के किसी नाटक को अभी प्ले कर रहे होंगे, लेकिन उसमें था जैसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया जाता, उसमें हमेशा है का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि उसका मंचन वर्तमान समय में हम स्टेज पर करते हैं।
भाषा शैली क्या दिया है यहाँ पर? संवादों में सरस एवं प्रभावशाली बनाने के लिए भाषा शैली का आश्रय लेना अनिवार्य है। नाटक की भाषा सहज, सरल, सजीव और अभिनय अनुकूल होनी चाहिए, यानी कि जो आप एक्ट कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग होनी चाहिए। गंभीर तथा हास्य व्यंग प्रधान शैली को तो सर्वमान्य है, यानी कि हम जैसे कभी-कभी होता है कॉमेडी प्लेज भी होते हैं, कभी-कभी आपके क्या कहते हैं म्यूजिकल प्लेज भी होते हैं, तो वो उसके अकॉर्डिंग हमें करना पड़ता है। यह माना जाता है कि सफल शैली के लिए सरसता अनिवार्य शर्त है, साथ ही यह कलात्मक और प्रभावशाली भी होनी चाहिए। भाषा के अलंकृत, लाक्षणिक, वक्र और प्रभावपूर्ण होने पर नाटक का सौंदर्य अधिक बढ़ जाता है। नेक्स्ट आते हैं उद्देश्य। जैसे कहानी को लिखने के लिए कोई उद्देश्य होता है तो नाटक को भी अगर मंचन किया जा रहा है तो उसका भी अपना एक उद्देश्य होता है। पाश्चात्य परंपरा के अनुसार जीवन यथार्थ, जीवन संघर्ष को सामने लाना नाटक का उद्देश्य है, यानी कि हमारे जीवन की जो वास्तविकता है, हम जो मुश्किलें झेलते हैं अपने जीवन में, इसे स्टेज पर लाना ही आपके लिए एक नाटक का उद्देश्य होता है। नाटक मात्र मनोरंजन का साधन नहीं है, यथार्थ से जूझते अपने समाज की सार्थक प्रस्तुति नाटक का लक्ष्य रहा है। यानी कि नाटक का एक खाली ये कारण नहीं है कि दूसरों का आप इंटरटेन करो, यहाँ पर उसका एक लक्ष्य ये भी है कि हमारे वास्तविक जीवन में जो चीज़ें सारी घटित हो रही हैं, जो कुछ भी है, उसे हम नाटक के द्वारा प्रस्तुत करें, ताकि लोग उससे, जैसे अब लोगों, सभी लोगों के जीवन में कोई ना कोई कठिनाई आती है, तो अगर नाटक में वो ये सारी चीज़ें देखेंगे तो उसी तरीके से उसे भी हल करने की कोशिश करेंगे। हिंदी के प्रसिद्ध नाटकों के नाम, ठीक है, कौन कौन से देखिए। अंधेर नगरी भारतेंदु हरीशचंद्र का है, ध्रुव स्वामिनी जयशंकर प्रसाद का है, अंधा युग धर्मवीर भारती का है, आषाढ़ का एक दिन मोहन राकेश का है, है बकरी सर्वेश दयाल सक्सेना जी का है, एक और द्रोणाचार्य शंकर शेष जी का है, कबीरा खड़ा बाजार में भीष्म साहनी का है और महाभोज मनु भंडारी का है। तो ये कुछ नाटक जो फेमस रहे हैं बहुत ज़्यादा, वो आपके सामने रख दिए, क्योंकि हो सकता है आपसे ये एमसीक्यूज बेस में भी पूछ लिया जाए। हाँ, अब हम आ जाते हैं तीसरी हमारी विधा, वो है रेडियो नाटक। कहानी से बना नाटक। और जब हम नाटक, क्योंकि नाटक जब हम मंच पर प्रस्तुत करते हैं तो हम आंखों से भी देखते हैं और कानों से सुनते भी हैं, ठीक है, हम दोनों चीज़ें, ये दृश्य श्रव्य दोनों माध्यम होता है। लेकिन रेडियो एक रेखीय माध्यम है जिसे हम सिर्फ सुन सकते हैं। तो उस कंडीशन में हम अगर इस पर नाटक बनाते हैं तो हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, ये हम देखेंगे, ठीक। तो देखिए क्या है, रेडियो रूपक या नाटक।
रेडियो श्रव्य माध्यम है। नाटक की जिस विधा को रेडियो पर सुनने से उसका काल्पनिक चित्र उत्पन्न होता है और उससे आनंदानुभूति होती है, उसे रेडियो रूपक या नाटक कहा जाता है। यानी कि रेडियो पर जब हम जो चीज़ हमने स्टेज पर प्ले होते देखी है उसे जब हम कानों से सुनते हैं और हमें बड़ा अच्छा लगता है तो वो हो जाता है रेडियो नाटक या रेडियो रूपक। रेडियो नाटक को अंधेरे का नाटक भी कहा जाता है, क्योंकि अंधेरे का नाटक इसलिए क्योंकि वो आ, कहीं पर भी प्ले नहीं किया जा रहा है, वो हमें कहीं दिखता नहीं है, क्योंकि इसका मंचन अदृश्य होता है, अर्थात इसे देखा नहीं जाता, सिर्फ सुना जाता है। तो समझ में आ गया, इसे क्या बोलते हैं, अंधेरे का नाटक भी बोलते हैं। नाटक लेखकों द्वारा रेडियो पर प्रसारण के लिए जो नाटक लिखे जाते हैं उन्हें रेडियो नाटक कहा जाता है। तो इसमें हमेशा ध्यान रखना होता है, थोड़ा जो हम स्टेज पे नाटक प्ले करते हैं उनसे थोड़ा सा हटकर चीज़ें होती हैं। हम्म तो अब ये रेडियो के लिए अलग तरीके से लिखे जाते हैं। भाषा, संवाद, ध्वनि एवं संगीत रेडियो नाटक के उपकरण हैं। रेडियो नाटक में जब हम लिखते हैं तो उसमें सारी चीज़ें हमें सिर्फ सुनाई देनी है, जो बोली जा रही भाषा है, जो संवाद है, जो ध्वनि है और ये और जितना भी संगीत, बैकग्राउंड म्यूजिक जो प्ले होता है, ये सारी चीज़ें रेडियो नाटक में होती हैं। वर्तमान समय में रेडियो नाटक विधा स्वतंत्र रूप से प्रतिष्ठित हो गई है। रेडियो नाटक ध्वनि और शब्दों का नाटकीय सामंजस्य है। रेडियो नाटक में श्रोता का सहज संबंध पात्रों के अंतर्मन से जुड़ा होता है। यानी कि हम जब रेडियो नाटक देखते हैं तो हम यहाँ पर आंखों के जरिए नहीं, हम आंखें बंद करके जो है इस नाटक को सुनते हैं। तो उस कंडीशन में हम क्या है, हम कनेक्ट कर पाते हैं। किससे कनेक्ट कर पाते हैं? डायरेक्ट जो पात्र है, उस नाटक के अंदर जो पात्र है, हम उसके साथ कनेक्शन ले पाते हैं। रेडियो श्रव्य माध्यम है, अतः रेडियो नाटक भी श्रव्य होते हैं, सिर्फ इनको सुन सकते हैं। इसमें ध्वनि की प्रधानता होती है, यानी कि आवाज़ की प्रधानता होती है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने रेडियो नाटक को ध्वनि नाटक भी कहा है। इसे अंध अंधे का सिनेमा भी कहा जाता है। अंधा आदमी जो देख नहीं सकता उसी तरह का उसका सिनेमा होता है, क्योंकि इसे मात्र सुनकर ही आनंद की अनुभूति होती है। रेडियो नाटक ध्वनि और संगीत का समन्वित रूप है। पात्रों का कार्य व्यापार, ध्वनियों का प्रभाव, संवादों की गति और संगीत को कथा सूत्र में पिरोकर रेडियो पर जिसका प्रस्तुतिकरण किया जाता है वही रेडियो रूपक है। हुँ? अब आते हैं कहानी का नाट्य रूपांतरण करते समय किन महत्वपूर्ण बातों पर ध्यान देना चाहिए। देखिए, हम जब कहानी लिख लेते हैं तो कहानी से हम उसे नाटक में भी तब्दील करते हैं, जो रंगमंच यानी कि स्टेज पे प्ले किया जाता है। उसी तरीके से रेडियो नाटक भी किससे बनता है? कहानी से ही बनता है। जैसे कहानी से नाटक बनता है, उसी तरह कहानी से रेडियो नाटक भी बनता है। अब इसको करते समय किन-किन बातों का ध्यान रखा जाना चाहिए वो हम देखते हैं।
कहानी एक ही जगह पर स्थित होनी चाहिए। कहानी का संवाद नाटक के संवाद से भिन्न होता है। नाटक संवाद के आधार पर आगे बढ़ता है, बात सही है, नाटक संवाद क्या, इसीलिए संवाद का समावेश करना जरूरी है। कहानी का नाट्य रूपांतरण करने से पहले उसका कथानक बनाना जरूरी है, यानी कि जब हम कहानी का नाट्य रूपांतरण कर रहे हैं रेडियो के लिए तो उसका कथानक बनाना हमारे लिए जरूरी है। नाटक में हर एक पात्र का विकास कहानी की ही तरह होता है, इसीलिए कहानी का नाट्य रूपांतरण करते वक्त पात्र का विवरण करना बहुत ज़रूरी होता है। अब नाटक में क्या होता है, जब हम करते हैं तो पात्र हमें सामने दिखाई देता है, लेकिन रेडियो नाटक में तो पात्र हमें दिखाई नहीं दे रहा, वो हमें सिर्फ सुनाई दे रहा है। तो उसके पात्र का चरित्र चित्रण हम किसके माध्यम से करेंगे, हम संवादों के माध्यम से करते हैं। किसके, जो डायलॉग्स बोले जा रहे हैं उसके माध्यम से हम करते हैं। कहानी कागजी होती है, यानी सिर्फ कागज पर लिखी होती है। एक व्यक्ति कहानी लिख सकता है, पर जब नाटक रूपांतरण की बात आती है तब एक समूह या टीम की ज़रूरत होती है। कहानी लिखने का काम सिर्फ एक व्यक्ति का है, लेकिन जब कहानी से हम उसे नाटक में तब्दील कर रहे हैं तब यहाँ पर पूरा एक टीम काम करता है। टीम काम करता है मतलब इसमें अब मान लीजिए जब हम उसको कहानी से बदल रहे हैं तो उसमें कितने चरित्र होने चाहिए, उसके पीछे ध्वनि होनी चाहिए, संवाद अलग होने चाहिए, आवाज़ सारे पात्रों की अलग अलग होनी चाहिए, क्योंकि रेडियो नाटक में हम संवाद पात्रों को उनकी आवाज़ों से पहचानते हैं, तो इसलिए जो है, और उनके डायलॉग नॉर्मल जो नाटक के डायलॉग्स हैं उनसे अलग होते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों को उसी तरीके से बुलाते हैं ताकि सुनने वाला यहाँ पर समझ सके। कहानी का नाट्य रूपांतरण करने से निर्देशक का सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण काम होता है। किसका काम होता है? निर्देशक का। तो यहाँ पर हमने नाटक को देख लिया कि किस तरीके से हम बदलते हैं और किन-किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए। अब हम आ गए हैं, देखिए हमने विधाएं सारी कंप्लीट कर ली, जो हमारी विधा थी हमने सभी कंप्लीट कर ली। अब हम आ गए हमारी जो बुक है abhivyakti aur madhyam पर आधारित प्रश्न है, तो विधाएं हमने पढ़ ली, भाई ये विधाएं भी हमारी इसी बुक में आई हैं, लेकिन अब अभिव्यक्ति माध्यम में कुछ विधाएं, विधाओं के अलावा भी चीज़ें हैं जिनमें आपके अलग-अलग तरीके जन, जनसंचार माध्यम है, जैसे मुद्रित माध्यम है, रेडियो है, और आपका क्या कहते हैं टीवी है, सिनेमा है, इंटरनेट है, ये सारी चीज़ें हमारे जनसंचार के माध्यम हैं। तो इनके बारे में हम एक क्विक रिवीजन लेंगे। इसके अलावा जब हम लेख लिखते हैं, यानी कि जब लेखन करते हैं, इसमें पत्रकारीय लेखन, संपादकीय लेखन, आपका विशेष रिपोर्ट, फीचर, आलेख और क्या कहते हैं समाचार लेखन किस तरीके से किया जाता है, समाचार के कितने तत्व होते हैं, कितने तरह के पत्रकार होते हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं हमने ये बाकी चैप्टर्स में पढ़ी हैं। तो अब हम उन्हीं को पढ़ने के लिए जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं।
सबसे पहले हमारे सामने आ रहा है प्रिंट अर्थात मुद्रित माध्यम। जो चीज़ें हमारे पास प्रिंट होती हैं, छपी होती हैं, जिनके अंतर्गत आता है समाचार पत्र और आप यानी कि न्यूज़पेपर, मैगजीन है यानी कि पत्रिकाएं हैं, ये सभी क्या है, प्रिंटेड होती हैं। अब इनके बारे में हमने अपनी बुक में क्या पढ़ा है वही सारी चीज़ें देखनी है। प्रिंट यानी मुद्रित माध्यम जनसंचार के आधुनिक माध्यमों में सबसे पुराना है, सबसे पुराना माध्यम माना जाता है। कैसा? सबसे पुराना माध्यम। असल में आधुनिक युग की शुरुआत ही मुद्रण यानी छपाई के आविष्कार से हुई थी। हालांकि मुद्रण की शुरुआत चीन से हुई, लेकिन आज हम जिस छापेखाने को देखते हैं उसके आविष्कार का श्रेय जर्मनी के गुटेनबर्ग को जाता है। तो ये कुछ नाम है जिन्हें आपको याद रखना है। छापाखाना यानी प्रेस के आविष्कार ने दुनिया की तस्वीर बदल दी है। यूरोप के पुनर्जागरण यानी रेनेसां की शुरुआत में छापेखाने की अहम भूमिका थी। भारत में पहला छापाखाना 1556 में गोवा में खुला। इसे मिशनरियों ने धर्म प्रचार की पुस्तकें छपाने के लिए खोला था। तब से अब तक मुद्रण तकनीक में काफी बदलाव आया है और मुद्रित माध्यमों का व्यापक विस्तार हुआ है। तो हमने ये प्रिंट माध्यम के बारे में जितना कुछ पढ़ा है इसमें से बेइंतहा क्वेश्चन बन सकते हैं कि भारत में छापाखाना कब खुला, 1556 में खुला, कहाँ खुला, गोवा में खुला, क्यों खुला, मिशनरियों ने धर्म प्रचार के लिए खोला, उसकी पुस्तकें छपवाने के लिए खोला। तो बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं जो मैंने इसमें आपको पढ़ाया। और छापेखाना सबसे पहले क्या है, वैसे तो चीन में शुरू हुआ, लेकिन इसका श्रेय जर्मनी के गुटेनबर्ग को जाता है। गुटेनबर्ग ने छापेखाने की मशीन का आविष्कार किया था। हम्म? प्रिंट यानी मुद्रित माध्यमों की विशेषताएं। अब इसकी क्या विशेषताएं, देखिए सबसे पुराना माध्यम माना जाता है और सबसे प्रचलित माध्यम भी है। आज भी ये उतना, आज के आधुनिक समय में जब हमारे हाथ में इंटरनेट है, ऑलरेडी हम सबके पास मोबाइल है, लेकिन आज भी हर घरों में न्यूज़पेपर आ जाता है, जाता है कि नहीं जाता है? तो मतलब हम ये कह रहेंगे कि जब जो आधुनिक जनसंचार के माध्यम आए तो इतना पुराना माध्यम बंद हो गया, तो ऐसा नहीं है। समाचार जो पत्र पहले मुद्रित माध्यम जो पहले चला करते थे वो आज भी है। पहले इनका रूप समाचार के रूप में ज़रूर नहीं था। पहले क्या होता था, शिलालेख होते थे, ताम्रपत्रों पर लिखा जाता था, लोगों को जो है अवेयर करने के लिए। आप देखेंगे जो पुराने पुराने अगर आप महलों में जाएं तो वहाँ पर जो है आप देखेंगे शिलाओं पर चीज़ें मुद्रित रही। आप अगर आएँ तो मध्य प्रदेश के भोपाल के पास आप भीमबेटका जा सकते हैं, जहाँ पर भित्ति चित्रों के माध्यम से जनसंचार जो किया गया। तो ये सभी क्या है, जनसंचार के ही हमें बहुत सारे उदाहरण देखने को मिलते हैं।
तो अब इनकी विशेषताएं क्या हैं? प्रिंट माध्यमों के वर्ग में अखबारों, पत्रिकाओं, पुस्तकों आदि को शामिल किया जाता है। हमारे दैनिक जीवन में इनका विशेष महत्व है। प्रिंट माध्यमों की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। बात सही है, आज के समय में आप अगर प्रिंट माध्यम पे आओ तो अखबार हम लोगों के घरों में आता है, मैगजीन्स आती हैं, हम लोग अपनी बुक्स वगैरह भी इसी वे में पढ़ते हैं, पढ़ते हैं ना। तो यही चीज़ें क्या हैं, ये हमारे दैनिक जीवन में विशेष महत्व रखती हैं और प्रिंट माध्यमों की इसकी विशेषताएं आगे हम देखते हैं क्या है। प्रिंट माध्यमों के छपे शब्दों में स्थायित्व होता है, ये टिके रहते हैं। जैसे हम लोग टीवी पे देखेंगे तो वो वर्ड्स चलते रहते हैं, इंटरनेट पे भी देखेंगे तो चलते रहते हैं, ठीक है ना। रेडियो में कोई बोल रहा है, वो बोलकर चला गया, ख़त्म काम। लेकिन इसमें क्या है, स्थायित्व है, यहाँ पर रुका हुआ है। हम वो, वो मतलब ऐसा नहीं है कि वो चल रहे हैं, हम हम खुद उसको पढ़ेंगे, हम चाहें तो हम बीच में रुक सकते हैं, कुछ काम करके आएंगे और फिर से वहीं से पढ़ना शुरू कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम चले गए या हमने ध्यान नहीं दिया तो वो शब्द कहीं भाग जाएंगे, ऐसा नहीं होता। हम उन्हें अपनी रुचि और इच्छा के अनुसार धीरे धीरे पढ़ सकते हैं। पढ़ते पढ़ते कहीं पे भी रुक कर सोच विचार कर सकते हैं। कभी कभी कोई खबर हमने ऐसी पढ़ी कि नहीं हमें इस पर विचार करना चाहिए, तो हम थोड़ी देर रुक जाते हैं, फिर आते हैं। इन्हें बार बार पढ़ा जा सकता है, मतलब कोई खबर है या कोई ऐसी चीज़ है, अगर हम उसको चाहें कि हम दोबारा पढ़ लें तो बात सही है, हम उसको दोबारा भी पढ़ सकते हैं। ऐसा तो नहीं है कि एक बार पढ़ लिया हम दोबारा नहीं पढ़ सकते। इंटरनेट पे क्या होता है कि हमने कोई खबर देखी और हमसे बाद में मिस हो जाती है तो हमें घंटों लग जाता है ढूंढने में, लेकिन न्यूज़पेपर में क्या है, हम उसको दोबारा पढ़ सकते हैं। बहुत सारे लोग देखो कटिंग करके रखते हैं, है ना, कटिंग करके रखते हैं कि ये खबर इंपॉर्टेंट है या कोई चीज़ है, तो हम दबा के संभाल के रख लेते हैं। कभी कभी मम्मी लोगों को आप लोगों ने देखा होगा कि रेसिपीज़ उन लोगों को अच्छी मिल जाती है न्यूज़पेपर में, तो न्यूज़पेपर संभाल के रख दिया कि हाँ इसे हम बाद में बनाएंगे। हुँ? इसे पढ़ने की शुरुआत किसी भी पृष्ठ से की जा सकती है। अब ज़रूरी नहीं कि हम फर्स्ट पेज से ही पढ़ें। जैसे मेरी आदत है, जैसे हम न्यूज़ पेज में, न्यूज़पेपर में क्या करती हूँ मैं, सबसे पहले मैंने पहला मेन हेडलाइन पढ़ ली, फिर उसके बाद मैं एकदम एंड वाले पेज में आ जाती हूँ, ठीक है, एकदम आखिर वाला जो पेज रहता है मैं उस पर आ जाती हूँ, मैं उसको पढ़ूंगी, फिर उसके बाद मैं आगे से पढ़ना शुरू करती हूँ। मैं जो मेरा न्यूज़पेपर पढ़ने का तरीका इस तरीके का है, मैं इस तरीके से पढ़ती हूँ। इसे इन्हें लंबे समय तक सुरक्षित रखकर संदर्भ की भांति प्रयुक्त भी किया जा सकता है। कभी-कभी बहुत सारे लोग होते हैं कि उन्हें आ, किसी चीज़ों के बारे में रिसर्च कर रहे हैं या किसी चीज़ की जानकारी एकत्र कर रहे हैं, तो वो उन न्यूज़पेपर्स को संभाल के रख लेते हैं, उनकी कटिंग करके रख लेते हैं कि बाद में ये सारी चीज़ें हमारे काम आएंगी। प्रिंट या मुद्रित माध्यम में लेखन के लिए ध्यान रखने योग्य बातें, यानी कि जब हम प्रिंट माध्यम के लिए लेखन कार्य करते हैं तो उसमें हमें क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी पड़ती हैं, ठीक है। तो क्या दिया है, मुद्रित माध्यमों में लेखक को जगह यानी स्पेस का पूरा ध्यान रखना चाहिए। जैसे किसी अखबार या पत्रिका के संपादक ने अगर 250 शब्दों में रिपोर्ट या फीचर लिखने का को कहा है तो उस शब्द सीमा का ध्यान रखना पड़ेगा। इसकी वजह यह है कि अखबार या पत्रिका में असीमित जगह नहीं होती है।
समझ में आया? अब क्या होता है कि आप लोगों ने देखा है कि न्यूज़पेपर पूरी तरीके से हर खबर से बढ़ा रहता है। अब उनके लिए क्या होता है, पर्टिकुलर हर एक चीज़ के लिए स्पेस डिसाइड होता है। तो संपादक क्या करता है, उस स्पेस को उतने वर्ड्स के अकॉर्डिंग बता देता है कि तुम्हें 200 शब्दों का लिखना है, आपको 250 का लिखना है, आपको 50 की खबर देनी है, आपको 25 शब्दों की देनी है, आपको 500 शब्दों का लेख लिखना है। तो इस तरीके से एक जो है शब्द सीमा दे दी जाती है। क्यों? क्योंकि पेपर में जगह अनलिमिटेड, क्योंकि भाई उनके तो पेजेस हैं कि हाँ वो खाली 14 पेजों का एक अखबार छापेंगे, तो इसलिए वहाँ पर जगह सीमित होती है। तो वो स्पेस का हमें मेन तौर पर लेखन करते समय ध्यान रखना चाहिए, इसीलिए उसमें वर्ड लिमिट यानी कि शब्द सीमा दी जाती है। मुद्रित माध्यम के लेखक या पत्रकार को इस बात का भी ध्यान रखना पड़ता है कि छपने से पहले आलेख में मौजूद सभी गलतियों और अशुद्धियों को दूर कर दिया जाए, क्योंकि एक बार प्रकाशन के बाद यह गलती अशुद्ध ही वहीं चिपक जाएगी। यानी कि लेखन करते समय हमें यह देखना है उसकी उसमें जितनी भी अशुद्धियां हैं, यानी कि आपका कैसे मात्राओं की गलतियां होती हैं, स्पेलिंग मिस्टेक्स होती हैं, जो कुछ भी है वो सारी तरीके से गलतियां हटा दी जाएं, क्योंकि अगर गलतियां नहीं हटी तो वो चीज़ एज इट इज़ छप जाएगी और एक बार छप गई तो फिर उसे बदला नहीं जा सकता। जबकि अखबारों में वो चीज़ें तो हम दूसरे दिन माफ़ी कहकर सुधार भी सकते हैं, लेकिन पुस्तकों में अगर एक बार वो छप जाए तो फिर बदलना मुश्किल हो जाता है। उसे सुधारने के लिए अखबार या पत्रिका के अगले अंक का इंतजार करना पड़ता है। भाषा सरल होनी चाहिए, सहज तथा बोधगम्य होनी चाहिए, शैली रोचक होनी चाहिए, विचारों में प्रवाहमयता और तारमयता होनी चाहिए। क्योंकि देखिए अखबार जो है वो हर वर्ग का व्यक्ति पढ़ता है, वो कम पढ़ा लिखा व्यक्ति भी पढ़ेगा, जो बहुत ज़्यादा बौद्धिक है वो भी पढ़ेगा, बच्चा भी पढ़ेगा, बूढ़ा भी पढ़ेगा, जवान पढ़ेगा, स्त्री पढ़ेंगी, युवतियाँ पढ़ेंगी, सभी लोग पढ़ते हैं। तो इस कंडीशन में हमें ये ध्यान रखना है, सभी वर्गों को ध्यान में रखकर लेखन करना पड़ता है। इसलिए एक ऐसी भाषा का चयन, ऐसी शैली का चयन होना चाहिए, बातों को इस तरीके से प्रकट करना चाहिए कि हर वर्ग का व्यक्ति उसे आसानी से समझ सके। नेक्स्ट आते हैं, रेडियो श्रव्य माध्यम है, इसमें सब कुछ ध्वनि, स्वर और शब्दों का खेल है। तो देखिए हमने पहला प्रिंट माध्यम पढ़ लिया ना, अब हम आ गए हैं किस पे, रेडियो पे। ध्यान से देखिएगा क्या है। तो रेडियो क्या होता है, श्रव्य माध्यम होता है। तो हमने अभी तक क्या देखा, प्रिंट माध्यम क्या होता है, इसकी विशेषताएं क्या होती हैं, लिखते समय हमें क्या बातें ध्यान रखनी चाहिए। हम्म अब रेडियो पे आ गए, दूसरा जनसंचार का माध्यम। इस सब वजहों से रेडियो को श्रोताओं से संचालित माध्यम माना जाता है, यानी कि जो लोग सुन रहे हैं उन्हीं से संचालित, यानी कि जो उनकी रुचि है उसी हिसाब से कार्यक्रम रेडियो में प्रसारित किए जाते हैं। रेडियो पत्रकारों को अपने श्रोताओं का पूरा ध्यान रखना चाहिए, ठीक है।
रेडियो के जो पत्रकार होते हैं, क्योंकि भाई रेडियो पे भी तो खबरें आती हैं, तो अपने जितने भी श्रोता हैं उनका ध्यान रखना चाहिए। इसकी वजह से अखबार के पाठकों को यह सुविधा उपलब्ध नहीं रहती कि वे पसंद और इच्छा से कभी भी और कहीं भी पढ़ सकें। ठीक है, जैसे अखबार के पाठकों के साथ ये सुविधा उपलब्ध रहती है कि वो अखबार घर में बैठ के पढ़ें, गार्डन में बैठ के पढ़ें, ठीक है, हम कभी भी ले जाएं और कहीं भी फोल्ड कर लें और कहीं से भी शुरू हो जाएं, पढ़ ले जाएं। लेकिन रेडियो के साथ ये नहीं होता। रेडियो हमारे साथ सब जगह जा सकता है, लेकिन पर्टिकुलर उसमें हर एक चीज़ को प्रसारित होने का समय होता है। हुँ? ये सुविधा उसमें नहीं होती। अगर किसी समाचार लेख या फीचर को पढ़ते हुए कोई बात समझ नहीं आई तो पाठक उसे फिर से पढ़ सकता है, पर शब्दकोश में उसका अर्थ भी देख सकता है या पूछ भी सकता है। लेकिन रेडियो के श्रोता को यह सुविधा उपलब्ध नहीं होती। यानी कि जो हम अखबार पढ़ते हैं, हमें कोई शब्द समझ नहीं आए तो हम डिक्शनरी से पूछ लेंगे, कोई बात समझ में नहीं आई तो हम किसी बड़े से पूछ लेंगे, कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन रेडियो में ये चीज़ नहीं होती। अब रेडियो में समाचार चल रहा है, हम आंखें बंद करके सुन रहे हैं, एकदम से कोई बात आई हमें समझ में नहीं आई तो हम उसे रोक नहीं सकते, हम किसी से पूछ नहीं सकते, क्योंकि जब तक हम जाएंगे तब तक पूरी खबर निकल जाएगी। समझ में आए? तो ये एक सुविधा जो है रेडियो के श्रोताओं के पास नहीं होती है। वह अखबार की तरह रेडियो समाचार बुलेटिन को कभी भी और कहीं से भी नहीं सुन सकता है। बात सही है, हम अखबार को कहीं भी उठाकर कहीं से भी शुरू कर सकते हैं, लेकिन रेडियो तो हम कहीं पर हर हम सुन तो सब जगह ले जाके सुन सकते हैं, लेकिन उसका एक पर्टिकुलर टाइम होता है, उसे बुलेटिन के प्रसारण समय का इंतजार करना पड़ता है और फिर शुरू से लेकर अंत तक बारी बारी से एक के बाद एक दूसरा समाचार सुनना पड़ता है। तो ये भाई रेडियो को लेकर जहां ये है कि बहुत सस्ता जनसंचार माध्यम है, वहीं इन सारी चीज़ों को लेकर खामियां भी हैं इसमें कि हम जो है इसे क्या कहते हैं, इसके लिए इंतज़ार करना पड़ता है, इसके लिए अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आए तो रुक नहीं सकते हैं। फिर जब ये शुरू हो जाएगा तो ध्यान लगाकर हमें सारी बातें एक से बाद एक सुननी पड़ती है, क्योंकि ज़रा सा ध्यान हटा, बात हमने ध्यान नहीं दी तो वो चीज़ निकल गई। इस बीच वह इधर उधर नहीं आ जा सकता, ना ही उसके पास किसी गूढ़ शब्द या वाक्यांश के आने पर शब्दकोश का सहारा लेने का समय होता है। यानी कि अगर कोई मुश्किल शब्द आ गया है, कोई भी चीज़ आ गई है, तो उसके लिए हम कोई डिक्शनरी का भी हम खोलकर उस शब्द का अर्थ नहीं समझ सकते हैं। अगर हमें समझ में नहीं आया तो नहीं आया, ये बात हो जाती है। अगर वह शब्दकोश में अर्थ ढूंढने लगेगा तो बुलेटिन आगे निकल जाएगा। अगर हम डिक्शनरी में उस चीज़ का अर्थ ढूंढने लगेंगे तो क्या होगा, वो खबर आगे निकल जाएगी। यही होगा ना। अब है रेडियो समाचार की संरचना। अब रेडियो में जो समाचार लिखा जाता है उसकी संरचना किस तरीके की की जाती है। रेडियो के लिए समाचार लेखन अखबारों से कई मामलों में भिन्न होता है, यानी कि अलग तरीके से लिखते हैं। चूंकि दोनों माध्यमों में प्रकृति अलग अलग होती है। अब कैसे होती है, अखबार पढ़ा जाता है मुद्रित माध्यम में, रेडियो श्रव्य माध्यम है जिसे हम सिर्फ सुन सकते हैं। हम्म इसीलिए समाचार लेखन करते हुए उसका ध्यान जरूर रखना चाहिए कि जब हम समाचार लिख रहे हैं तब रेडियो के लिए अगर वो समाचार लिखा जा रहा है तो उसमें किन-किन बातों का ध्यान रखना है। रेडियो समाचार की संरचना अखबारों और टेलीविजन की तरह उल्टा पिरामिड शैली यानी इन्वर्ट पिरामिड शैली पर आधारित होती है। चाहे आप किसी भी माध्यम के लिए समाचार लिख रहे हों, समाचार लेखन की सबसे प्रचलित, प्रभावी और लोकप्रिय शैली उल्टा पिरामिड शैली ही है। सभी तरह के संचार माध्यमों में सबसे अधिक यानी कि 90% खबरें, स्टोरीज इसी शैली में लिखी जाती हैं। तो मतलब समाचार लेखन के लिए सबसे सशक्त शैली यही मानी जाती है, जिसे हम कहते हैं उल्टा पिरामिड शैली। क्या कहते हैं? उल्टा। अभी इसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे, आपको बताएंगे, क्योंकि ये तो हमारे सिलेबस में ही है। तो ये 90% आप चाहे टीवी के लिए लिखें, अखबार के लिए लिखें, रेडियो के लिए लिखें, किसी के लिए भी अगर आप समाचार लिख रहे हैं तो इसी शैली में लिखा जाता है, जिसे हम उल्टा पिरामिड शैली कहते हैं। उल्टा पिरामिड शैली में अखबार के सबसे महत्वपूर्ण तत्व को सबसे पहले लिखा जाता है। अब उल्टा पिरामिड शैली हमें पता होनी चाहिए ना, जैसे मैंने बताया कि हम आपको आगे बताएंगे। और उसके बाद घटते हुए महत्व क्रम में अन्य तथ्यों और सूचनाओं को लिखा या बताया जाता है। इस शैली में किसी घटना, विचार, समस्या या ब्यौरा का कालानुक्रम की बजाय सबसे महत्वपूर्ण तथ्य या सूचना से शुरू होता है। तात्पर्य यह है कि इस शैली में कहानी की तरह क्लाइमेक्स अंत में नहीं बल्कि खबर के बिल्कुल शुरू में होता है। इसे उल्टा पिरामिड शैली में कोई निष्कर्ष नहीं होता। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ। हम लोगों ने आ, क्या कहते हैं, पिरामिड देखा है आप सभी लोगों ने, है ना? क्या देखा है? पिरामिड देखा है ना? तो पिरामिड में क्या होता है, हम लोगों ने पिरामिड इस तरीके से देखा है। कैसे होता है पिरामिड? इस तरीके से होता है। लेकिन अब पिरामिड में क्या होता है कि जब पहले खबर, हम ये द्वितीय विश्व युद्ध से पहले की बात अगर हम जाएं तो उस समय क्या होता था, घटना जिस कालक्रम में घट रही है उस तरीके से खबरें बताई जाती थी। मान लीजिए कि एक काफिला चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, फिर वो एक जगह रुका, फिर वो खबर बताई जाएगी, फिर उसने वहाँ पे जो काम किया उस तरीके से, उसके बाद फिर अगर उसके साथ कोई घटना घटी तो वो उस तरीके से खबर बनेगी। लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान कालक्रम जो है वो बहुत तेजी से घट रहा था, तो उसे ये एक जो ये ये शैली से जब खबरें बताई जाती थी ना, तो ये बहुत स्लो प्रोसीजर होता था, लोगों को बहुत टाइम देना पड़ता था। फिर <coughs> फिर क्या हुआ, द्वितीय विश्व युद्ध के समय जो है घटनाएं बहुत तेजी से घटी, तो इतना समय नहीं था कि लोगों को विस्तृत जानकारी दे सकें। तो बात ये हुई कि जो घटना घटी वो हम सबसे पहले बता दें, फिर उसके बाद जो घटना का महत्व, जो जैसे जैसे महत्व घटता गया वैसी चीजें बताएं। तो उन्होंने ये कहा कि क्यों नहीं हम इस शैली को ही, जिस शैली में हम बता रहे थे, हम काल के अनुसार बताते थे, खबर जिस तरीके से चल रही है, चल रही है, चल रही है और अंत में जो घटना घटी है हम उसे बताते थे। तो उन्होंने ये कहा कि हम इसी शैली को पलट देते हैं, तो उन्होंने उसे कर दिया इस शैली को उल्टा, यानी कि इसे बना दिया उल्टा पिरामिड शैली और इसे तीन भागों में बांट दिया। ठीक है, तो इन्होंने क्या किया कि जो घटना घटी, जो सबसे महत्वपूर्ण थी, वो सबसे नंबर वन पे रख दी। अब उसके बाद आया कि घट, घटना जो भी घट गई, मान लीजिए जैसे कि एक रेल एक्सीडेंट हो गया या कुछ भी कोई भी घटना घट गई, तो वो सबसे पहले आ गई, वो हो गया। फिर उसके बाद वो घटना कहाँ पर घटी और किन दो गाड़ियों के बीच घटी या किस घटना में घटी, तो वो घटते क्रम में हमने उसे सेकंड नंबर पे बता दिया। ठीक है, ये हो गया। फिर उसके बाद उसमें सबसे नीचे बताया कि इस घटना को घटने के क्या-क्या कारण थे, ये सारी चीजें बताई, या इस घटना को कैसे रोका जा सकता था कि ये घटना ना घटे, तो ये तीसरे क्रम में आ गई। ठीक है, तो ये तीन कुछ चीजें आपको बताई गई, ये चीजें हुई कि ऐसे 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 जो घटनाएं घटती हैं हम इसको बता रहे हैं। तो ये शैली जो सबसे एंड में हम घटना को बताते थे, उन्होंने क्या किया, इस शैली को पलट के सबसे पहले बताने का काम कर दिया। अब इस शैली में जो एक सबसे बड़ी बात है कि जैसे कहानियां होती हैं हम उसमें निष्कर्ष पे पहुंचते हैं, उस तरीके से इसमें हम किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुंचते हैं, इसमें कोई भी निष्कर्ष हम नहीं निकालते हैं, खाली जो घटना जैसे घटी उसी क्रम में। अब इसके भाग को अभी हम आपको आगे बताते हैं। इस शैली में समाचार को तीन भागों में बांटा गया है, जैसा मैंने अभी आपको बताया कि इस शैली में हम समाचार को कितने तीन भागों में बांटते हैं, जिसे इंट्रो, बॉडी और समापन कहा जाता है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि जब हम उल्टा पिरामिड शैली की बात करते हैं तो ये तीन भागों में बंटता है, पहला, दूसरा और तीसरा। इसमें पहला हमारा क्या होता है, इंट्रो। पहला होता है इंट्रो, दूसरा होता है आपका बॉडी और तीसरा होता है आपका समापन। तो ये तीन पार्ट्स होते हैं इसके, जो हम यहां समझेंगे। पहला आपको क्या बताया गया, इंट्रो। समाचार के इंट्रो या लीड को हिंदी का मुखड़ा भी कहते हैं, तो सारे नाम याद रख लीजिएगा। इसे हम इंट्रो कहते हैं, लीड कहते हैं, मुखड़ा भी कहते हैं। इसमें खबर के मूल तत्व को शुरू की दो तीन पंक्तियों में बताया जाता है। यह खबर का सबसे अहम हिस्सा होता है, मतलब जो खबर है उसे हम सबसे पहले दो तीन पंक्तियों में बता देते हैं, जो भी घटना घटी उसे सबसे पहले बता देते हैं। फिर आता है बॉडी। बॉडी में इस भाग में समाचार के विस्तृत ब्यौरे को घटते हुए महत्व क्रम में लिखा जाता है। फिर हमने जैसे घटना बताई कि क्या घट गई, फिर उसके बाद घटनी कहाँ घटी, किसके साथ घटी और क्या घटी, ये क्या घटी तो हमने सबसे पहले बता दिया, किसके साथ घटी, कहाँ घटी और क्यों घटी, ये हमने बता दिया।
फिर आते हैं हम समापन पर। इस शैली में, में अलग से समापन जैसी कोई चीज़ नहीं होती। इसमें प्रासंगिक तथ्य और सूचनाएं दी जाती हैं, यानी कि प्रसंग से संबंधित ही जैसे हम दी जाती है। हमने ये बताया कि रेलगाड़ी दुर्घटना घटी, कहाँ, हमने ये सबसे पहले बता दिया कि दो रेलगाड़ियां आपस में भिड़ गई, ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ थी, ठीक है, ये एक्सप्रेस वो एक्सप्रेस आपस में भिड़ गई, एक ब्रेकिंग न्यूज़ थी। फिर उसके बाद ये तो हमारा क्या था, इंट्रो था। फिर हम घटनाक्रम में आए, जब हम बॉडी में आए तो बॉडी में हमने क्या बताया कि ये घटना कहाँ पर घटी, कौन सी जगह पर घटी, कौन सी क्या कहते हैं इससे क्या कहते हैं आ, किस स्थान पर किस समय पर घटी, ठीक है। फिर उसके बाद जब हम समापन पे आएंगे तो कितने लोग घायल हुए, इस घटना को घटने का क्या कारण था, इसे कैसे रोका जा सकता है। तो मतलब कहानी जहां ब्रेक शुरू हो रही थी वहीं एंड तक हम इसमें क्या आ जाते हैं, इसमें हम विचार क्या कहते हैं आपका विश्लेषणात्मक तौर पर आ जाते हैं। हम पूरी कथा का जो घटना घटी उसका हम विश्लेषण करने पर आ जाते हैं समापन में। आक आ, प्रासंगिक तथ्य और सूचनाएं दी जाती हैं, आंकड़े समाया और जगह कमाना व देते हुए आखिरी सारे चीज़ों को यहाँ पर समाचार में देते हुए समाप्त कर दिया जाता है। रेडियो के लिए समाचार, जैसे कि अभी हम क्या पढ़ रहे थे, रेडियो के लिए समाचार, तो हमने आपको वहाँ पे बीच में उल्टा पिरामिड शैली आई तो हमने वो समझा दिया। अब चूंकि हमने हम किस पे बात कर रहे थे, रेडियो समाचार पे, तो रेडियो समाचार, रेडियो के लिए समाचार लेखन संबंधी बुनियादी बातें, रेडियो के लिए समाचार कॉपी तैयार करते समय कुछ बुनियादी बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। अब वो क्या बातें हैं, साफ सुथरी और टाइप्ड कॉपी होनी चाहिए, क्योंकि जो समाचार पढ़ रहा है वो रीटेक या कट नहीं ले सकता, उसे एक फ्लो में बोलना है, तो इसलिए वो कॉपी एकदम साफ सुथरी होनी चाहिए, टाइप्ड होनी चाहिए, क्योंकि हैंड रिटन अगर होगी तो क्या होगा, कभी किसी की हैंड राइटिंग नहीं समझ में आती, कुछ हो जाता है, तो इसलिए जो भी है पूरी तरीके से टाइप्ड होनी चाहिए और साफ सुथरी होनी चाहिए, ताकि जो है जिसे खबर पढ़नी है वो कहीं तरीके से बच जाए कि कहीं वो फंबलिंग करने लगे या रुक जाए, उसे कोई बात समझ में ना आए, तो इस बातों से बचने के लिए इस तरह की कॉपी होनी चाहिए। रेडियो समाचार कानों के लिए यानी सुनने के लिए होते हैं, इसीलिए उसके लेखन में इसका ध्यान रखना ज़रूरी होता है। लेकिन एक महत्वपूर्ण तत्व नहीं भूलना चाहिए कि सुने जाने से पहले समाचार वाचक या वाचिका उसे पढ़ते हैं। अब हम सुनेंगे तो उससे पहले यानी कि कोई बोलेगा तभी तो हम सुनेंगे ना, तब वह श्रोताओं तक पहुंचता है। इसीलिए समाचार कॉपी ऐसे तैयार की जानी चाहिए कि उसे पढ़ने में वाचक या वाचिका को कोई दिक्कत ना हो, यानी कि जो लोग समाचार पढ़ रहे हैं उन्हें किसी तरह की दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
अगर समाचार कॉपी टाइप्ड और साफ सुथरी नहीं है तो उसे पढ़ने के दौरान वाचक वाचिका के अटकने या गलत पढ़ने का खतरा रहता है। इससे श्रोताओं का ध्यान बढ़ता है या वे भ्रमित हो जाते हैं। इससे बचने के लिए, यानी कि पढ़ते समय अटके नहीं, इधर उधर उनका ध्यान ना जाए, क्योंकि अगर ध्यान जाएगा तो जाहिर सी बात है बात गड़बड़ हो जाएगी। तो इन सभी से बचने के लिए क्या करना चाहिए? पहला, प्रसारण के लिए तैयार की जा रही समाचार कॉपी को कंप्यूटर पर ट्रिपल स्पेस में टाइप किया जाना चाहिए। आप सभी यहाँ पर देखो, जो ये सारी चीज़ें कंप्यूटर से ही टाइप्ड हैं, तो आप यहाँ देख रहे हो कि यहाँ सिंगल स्पेस है। क्या है यहाँ पर? सिंगल स्पेस है। लेकिन इन्होंने क्या बोला, ट्रिपल स्पेस में, यानी कि इससे तीन गुना जो है वो स्पेस होना चाहिए। तो ये हमेशा ध्यान रखना है कि आप जब आप उसमें टाइप करोगे तो वो ट्रिपल स्पेस में होनी चाहिए। कॉपी के दोनों ओर पर्याप्त हाशिया छोड़ा जाना चाहिए, यानी कि इधर भी स्पेस होना चाहिए और इस तरफ भी स्पेस होना चाहिए और बीच में खबरें लिखी जानी चाहिए। ऐसा क्यों होना चाहिए? स्टार्टिंग में कोई प्रिंट मिसप्रिंट हो सकता है या एंड में मिसप्रिंट हो सकता है, इसलिए सारी चीज़ें बीच में मेंशन होती हैं। एक लाइन में अधिकतम 12-13 शब्द ही होने चाहिए। एक लाइन में 12-13 से ज़्यादा शब्द नहीं होने चाहिए। पंक्ति के आखिर में कोई शब्द विभाजित नहीं होना चाहिए। जैसे हम लोग बनाते हैं ना, जैसे यहाँ लिखा तो यहाँ पर डैश लगा दिया और बाकी शब्द दूसरी लाइन में लिख दिया, इस तरीके से आधे विभाजित शब्दों को नहीं लिखना। जैसे हमने यहाँ पर टा लिख दिया, डैश लगा दिया और इप यहाँ नीचे लिख दिया, तो ये नहीं होना चाहिए। पृष्ठ के आखिर में कोई लाइन अधूरी नहीं छोड़नी चाहिए, यानी कि जैसे हम लोग पढ़ते पढ़ते, जैसे मैं भी कोशिश यहाँ करती हूँ कि कोई लाइन अधूरी नहीं हो, यहाँ पर पूरा ख़त्म होना चाहिए, उसके बाद न्यू लाइन हमारी न्यू पेज से शुरू हो। तो ये चीज़, यानी कि जैसे हमने यहाँ पर पढ़ा समाचार कॉपी में ऐसे जटिल और उच्चारण के लिए कठिन शब्द संक्षिप्ताक्षर या एब्रिविएशन, बस यहाँ पे ख़त्म कर दिया, ये लाइन आपकी अगले पेज पे चली गई। तो ये काम नहीं होना चाहिए, पूरी की पूरी लाइन इसी पेज पे रहनी चाहिए। हम्म तो यहाँ एब्रिविएशन या अंक आदि नहीं लिखने चाहिए जिन्हें पढ़ने में जबान लड़खड़ाए। तो कभी भी कोई संक्षिप्ताक्षर या किसी भी चीज़ों को मेंशन नहीं करना चाहिए जिससे हम फंबल कर सकते हैं, ये ध्यान रखिए। अब आते हैं रेडियो समाचार लेखन में अंकों को लिखने के मामले में खास सावधानी रखनी चाहिए। देखिए अंक तो मतलब बहुत ज़्यादा इसमें सावधानी रखी जाती है, क्योंकि पढ़ते समय हमें वह जैसे लिखे हैं उसी तरीके से अंकों को पढ़ना पड़ता है, तो इसीलिए अंक लिखते समय थोड़ी सी सावधानी होनी चाहिए। अब ये सावधानी क्या है, ध्यान दीजिएगा। जैसे दस, एक से दस तक के अंकों को शब्दों में और सौ से लेकर ग्यारह से लेकर निन्यानवे तक अंकों को अंकों में लिखा जाना चाहिए। जैसे कि हम यहाँ पर आपको बता दें, जैसे एक से लेकर दस तक जो है इन्हें हम शब्दों में लिख सकते हैं, यानी कि एक, दो, तीन, इस तरीके से लिख सकते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पर लिखेंगे ग्यारह से लेकर नौ सौ निन्यानबे तक के नंबर, तो हम कैसे लिखेंगे इसे? जैसे हमने लिखा ग्यारह, तो हम यहाँ पर इसे ग्यारह नहीं लिखेंगे, ठीक है, इसे हम ग्यारह नहीं लिखेंगे, इसे हम ग्यारह ही लिखेंगे, तब इसको हम ग्यारह पढ़ेंगे। क्योंकि अगर हम यहाँ पर, इन्होंने क्या देखा, सिंपल देखिए अंकों क्या कहते हैं, ग्यारह से लेकर नौ सौ निन्यानवे तक के अंकों में लिखा जाना चाहिए, यानी कि इसको हम क्या लिखेंगे, जैसे ये रूप है इनको इसी तरीके से लिखेंगे। यानी कि जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर लिखा ये, तो इसे हम क्या पढ़ेंगे, इसे हम एक हज़ार दो सौ पढ़ेंगे या बारह सौ पढ़ेंगे। तो इस तरीके से इसे अंकों में ही लिखना चाहिए, अन्यथा वाचक वाचिका को पढ़ने में बहुत मुश्किल होगी। अखबार में प्रतिशत, ये प्रतिशत का अंक है ना, और ये डॉलर जैसे संकेत चिन्हों का से काम चल जाता है, इन दो चिन्हों से मिल जाता है, यानी कि दो प्रतिशत, पाँच प्रतिशत हम लिख देते हैं। लेकिन रेडियो में यह पूरी तरह वर्जित है, रेडियो में हम इसको पूरी तरह वर्जित मानते हैं। क्यों? अतः इसे प्रतिशत या डॉलर लिखा ना जाना चाहिए। यानी कि जब हम अखबारों में लिखते हैं तो प्रतिशत और डॉलर हम छाप देते हैं, इन प्रतीक चिन्हों को छाप देते हैं, सही चलता है। लेकिन रेडियो में हम क्या करते हैं, जब हम समाचार लिखते हैं तो उसमें हमें प्रतिशत और डॉलर शब्द इस तरीके से लिखना पड़ता है, हमें साइन लगाना नहीं होता है। हुँ? जहां भी संभव और उपयुक्त हो दशमलव को उसके नज़दीकी पूर्णांक में लिखना बेहतर होता है। यानी कि जैसे यहाँ पर लिखा है two eight three seven five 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 zero, तो यहाँ फाइव के बाद हम यहाँ पर दशमलव उसके पास में ही लगाएं। इसी तरह यहाँ पर जैसे यहाँ पर कितना दिया, दो लाख तिरासी हजार पचहत्तर, सॉरी तिरासी लाख, दो करोड़ तिरासी लाख पचहत्तर हजार पचास, ठीक है, सॉरी नहीं गड़बड़ हो रहा है, रुक जाइए मुझसे ही गड़बड़ हो रहा है। यहाँ पर क्या है, अट्ठाईस लाख सैंतीस हजार पाँच सौ पचास, क्या है, अट्ठाईस हजार, अट्ठाईस लाख सैंतीस हजार पाँच सौ पचास रुपए को रेडियो में लगभग अट्ठाईस लाख रुपए लिखना श्रोताओं को समझाने के लिए लिहाज से सही है। यानी कि हम उसे राउंड फिगर में लिखते हैं और शब्दों में लिखते हैं, क्योंकि जैसे यहाँ पर लिखा है, अब मुझे पढ़ने में थोड़ा सा टाइम लगेगा ना, वही होगा, बोलने में आप तुरंत समझ जाओगे अट्ठाईस लाख। अगर हम बोले अट्ठाईस लाख सैंतीस हजार पाँच सौ पचास तो ये समझाने में भी टाइम लगेगा। सिंपल है, उसे राउंड फिगर में बनाओ, बताओ अट्ठाईस लाख रुपए और उसे शब्दों में लिखो। वित्तीय संख्याओं को उसके नज़दीकी पूर्णांक में लिखना चाहिए, यानी कि जैसे ये है वित्तीय है तो इसे हम नज़दीकी पूर्णांक में लिख देंगे, या तो इसे हम अट्ठाईस लाख बोल देंगे या साढ़े अट्ठाईस लाख बोल देंगे, तो नज़दीकी जो पूर्णांक है उसमें हम बता देते हैं।
खेलों के स्कोर को उसी तरह लिखना चाहिए जैसे सचिन तेंदुलकर ने अट्ठानबे रन बनाए तो उसे लगभग 100 रन नहीं लिख सकते, क्योंकि यहाँ पर वो अट्ठानबे रन अट्ठानबे रहेगा और 100 100 रहेगा, उसे हमें पूर्णांक में नहीं देना होता है। मुद्रा स्फीति के आंकड़े नज़दीकी पूर्णांक में नहीं बल्कि दशमलव में ही लिखे जाते हैं, यानी कि शेयर मार्केट के जो भी आपके आंकड़े आएंगे वो हम पूर्णांक में नहीं लिखते हैं, उसे हम क्या करते हैं, उसे हम दशमलव में ही बोलेंगे। अब उसमें हम क्या बोलेंगे, जैसे अट्ठानबे दशमलव चार प्रतिशत ही हम बोलेंगे, पिचानवे प्रतिशत, पिचानवे प्रतिशत, सॉरी, पिचानवे दशमलव छः प्रतिशत ही बोलेंगे। तो मुद्रास्फीति हमेशा जो एक्चुअल फिगर है उसी से बताई जाती है। वैसे रेडियो समाचार में आंकड़ों और संख्याओं का अधिक अत्यधिक इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि श्रोताओं के लिए इसे समझ पाना काफ़ी कठिन हो जाता है, क्योंकि अंकों को समझना हम जो है अभी सुनने के लिए उतने हैबिचुअल नहीं है। रेडियो समाचार कभी भी संख्याओं से नहीं शुरू होना चाहिए, नंबर से शुरू नहीं होना चाहिए। इसी तरह तिथियों को उसी तरह लिखा जाना चाहिए जैसे बोलचाल में इस्तेमाल किया जाता है। 15 अगस्त 1925 ना कि 15 अगस्त 1985। तो यहाँ पर आपको क्या दिया, हमें इस तरीके से शब्दों में लिखना है, ना कि हम इस तरीके से नंबर में इसको लिखेंगे। ठीक है, तो हमको क्या ध्यान रखना है कि इसे हमेशा हम शब्दों में लिखेंगे। डेडलाइन, संदर्भ और संक्षिप्ताक्षरों का प्रयोग। अब डेडलाइन के बारे में बताया गया है और उसके जो संक्षिप्ताक्षर होते हैं उनके संदर्भ में बताया गया है। रेडियो में अखबारों की तरह डेडलाइन अलग से नहीं बल्कि समाचार में ही गुथी होती है, ध्यान रखिएगा। जैसे अखबारों में क्या रहता है कि हम सभी को पता है मोस्टली रात में 12 बजे जो है वो अखबार प्रिंट के लिए चला जाता है, तो हमें आखिरी खबर देने तक का समय क्या होता है, रात में 12 बजे से पहले पहले आपको खबर दे देनी है, नहीं तो उसके बाद अखबार छपने चला गया, तो वो 12 बजे हमारा डेडलाइन होती है। लेकिन रेडियो में क्या होता है, ये डेडलाइन उसी समाचार में ही, रेडियो समाचार में ही गुथी होती है। कैसे होती है देखिए, अखबार दिन में एक बार और वह भी सुबह और कभी शाम छपकर आता है, जबकि रेडियो पर 24 घंटे समाचार चलते रहते हैं। श्रोता के लिए समय फ्रेम हो हमेशा रहेगा, आज होता है, इसीलिए समाचार में आज, आज सुबह, आज दोपहर, आज शाम, आज तड़के आदि का इस्तेमाल किया जाता है। तो समझ में आया, रेडियो में क्या होता है, हर घंटे पे समाचार आते हैं, आप ध्यान दोगे हर एक घंटे पे समाचार आते हैं। तो इस कंडीशन में डेडलाइन जैसी कोई भी चीज़ इसमें होती नहीं कि मान लीजिए अभी कोई चीज़ घटी है तो जो घंटे भर बाद अभी जो न्यूज़ प्रसारित होगी रेडियो पे उसमें वो समाचार आ जाएगा। तो आपको इतना समय है इस खबर देने का, ऐसा कोई डेडलाइन नहीं होती है। और इसके संदर्भ में जब कभी भी हम बोलते हैं तो हमेशा, क्योंकि हर घंटे प्रसारित हो रही है, तो आज सुबह ये घटना घटी, आज दोपहर में ये घटना घटी, आज शाम को ये घटना घटी, या आज रात में ऐसा होगा, ये मीटिंग होगी, इस तरीके की बात हम बोलेंगे। ठीक है, ये समय को लेकर संदर्भ में बात की जाती है।
इसी तरह बैठक कल होगी या कल हुई बैठक में का प्रयोग किया जाता है, यानी कि कोई बात अगर कल हो चुकी है या कल होने वाली है उसे हम इस तरीके से बोलेंगे। इसी तरह अगले सप्ताह, पिछले सप्ताह, इस महीने, अगले महीने, पिछले महीने, इस साल, अगले साल, अगले बुधवार या पिछले शुक्रवार का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर हम वीकली कोई बताते हैं तो वो पिछले बुधवार या पिछले शुक्रवार को ये चीज़ घटी या अगले बुधवार को ये चीज़ घटेगी या अगले साल ये चीज़ घटेगी, पिछले साल घटक घट चुकी है, ये सारी चीज़ें बतानी चाहिए। संक्षिप्ताक्षरों के इस्तेमाल में काफ़ी सावधानी बरतनी चाहिए। बेहतर तो यही होगा कि उनके प्रयोगों से बचा जाए। अगर ज़रूरी हो तो समाचार के शुरू में पहले इसे पूरा दिया जाए, फिर संक्षिप्ताक्षरों में प्रयोग किया जाए। अब ये संक्षिप्ताक्षर क्या होते हैं इनको समझिएगा, ठीक है। किसी भी अक्षर को छोटा कर देना संक्षिप्ताक्षर कहलाता है। जैसे कि हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, डॉक्टर मो डॉक्टर मोहन लाल, ठीक है। यहाँ पर हमने क्या लिखा, मोहन लाल। लेकिन ये जो है ये संक्षिप्ताक्षर है, क्यों? क्योंकि डॉक्टर क्या होता है, डॉक्टर तो इस तरीके से लिखा जाता है। यहाँ पर इस तरीके के संक्षिप्ताक्षर लिखने से हमेशा बचा जाता है, क्योंकि कभी-कभी ये तो ये तो इजी है, इसे तो कोई भी पढ़ लेगा। मान लीजिए हमने यहाँ पर लिख दिया इस तरीके से संक्षिप्ताक्षर लिख दिया तो इसका क्या मतलब है, हमने यहाँ पर इस तरीके से अगर संक्षिप्ताक्षर लिख दिया तो इसका क्या मतलब है। यहाँ पर पुलिस हो सकता है, पुरलिंग हो सकता है, पुलिया हो सकता है, ना जाने कितने शब्द बन सकते हैं इससे। तो इसलिए इन संक्षिप्ताक्षरों को रेडियो में कभी नहीं लिखना चाहिए, <coughs> क्योंकि क्या होता है कि जो उस समाचार को पढ़ने वाला है उसे समझ में नहीं आएगा ये किस के लिए शॉर्ट फॉर्म लिखा गया है। इसलिए इन सारी चीज़ों से बचना चाहिए। अब आ गए हम अपने अगले जो है जनसंचार माध्यम पे। ये जनसंचार माध्यम है टेलीविजन। कौन सा है? टेलीविजन। क्या है चलिए देखते हैं। टेलीविजन में दृश्यों की महत्ता सबसे ज्यादा है। यह कहने की जरूरत नहीं है कि टेलीविजन देखने और सुनने का माध्यम है और इसके लिए समाचार या आलेख स्क्रिप्ट लिखते समय इस बात पर खास ध्यान रखने की जरूरत पड़ती है। तो ध्यान रखिए, आज टीवी से हम सभी प्रचलित हैं। टीवी में हम देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं। तो इस शैली में जब हम समाचार लिखते हैं तो हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ठीक है, वो बातें क्या हैं। पहला है, शब्द पर्दे पर दिखने वाले दृश्य के अनुकूल होने चाहिए। यानी कि जो कोई भी समाचार लिखा जा रहा है तो उसे साथ-साथ पर्दे पर दृश्य भी दिखाया जाएगा। तो हमेशा जो भी समाचार हम पढ़ रहे हैं वो किसके अनुकूल होना चाहिए, जो दृश्य वहां पर दिखाई दे रहा है उसके अनुसार होना चाहिए।
इसमें कम से कम शब्दों में ज़्यादा से ज़्यादा खबर बना बताने की कला का इस्तेमाल होता है। यानी कि हमें दृश्य तो दिख रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ इसमें क्या होता है कि हम बहुत कम शब्दों का इस्तेमाल करें और ज़्यादा बात को बताएं, क्योंकि साथ में दृश्य भी हैं तो काफ़ी लोग क्या होते हैं वो दृश्यों को देखकर ही समाचार समझ जाते हैं, तो हमें इतना ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। टीवी के लिए खबर लिखने की बुनियादी शर्त दृश्य के साथ लेखन है। ये चीज़ जाहिर है कि जो दिखाई दे रहा है लेखन कार्य उसी के साथ होना चाहिए। दृश्य यानी कैमरे के लिए गए शॉट्स जिनके आधार पर खबर बुनी जाती है। अगर शॉट आसमान के हैं तो हम आसमान की ही बात लिखेंगे, समंदर की नहीं। अगर कहीं आग लगी है तो हम उसी का जिक्र करेंगे, पानी का नहीं। तो बेसिकली जो बात दिखाई गई है वही हमें बोलनी होती है। नंबर फोर, लेकिन टीवी में इस खबर की शुरुआत कुछ अलग होती है। दरअसल टेलीविजन पर खबर दो तरह से पेश की जाती है। इसकी शुरुआती हिस्सा जिसमें मुख्य खबर होती है, बगैर दृश्य के न्यूज़ रीडर एक एंकर पढ़ता है। यानी कि कभी-कभी क्या होता है ना, एकदम से कोई खबर आई तो क्या होगा ना, उसके कोई दृश्य तो होते नहीं है, तो जो एक एंकर होता है वही सिर्फ खबर को पढ़ता या बताता है। दूसरा हिस्सा वह होता है जहां पर पर्दे पर एक एंकर की जगह खबर से संबंधित दृश्य दिखाए जाते हैं। फिर क्या होता है, शुरू में तो खबर कौन बता रहा है, एंकर बता रहा है, फिर वो एंकर हट जाता है और फिर वो दृश्य दिखाई देता है जो उस खबर से संबंधित होता है। इसीलिए टेलीविजन पर खबर दो हिस्सों में बटी होती है। अगर खबरों में प्रस्तुतिकरण के तरीकों पर बात करें तो इसके भी कई तकनीकी पहलू हैं। दिल्ली में आग की खबर को टेलीविजन में पेश करने के लिए प्रारंभिक सूचना के बाद हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं। आग की ये ये लपटें सबसे पहले शाम चार बजे दिखी और फिर तेजी से फैल गईं। तो इस तरीके से आप खबरों को लिख सकते हैं। टेलीविजन में मेन क्या है, क्योंकि दृश्य के साथ लिखते हैं इसलिए बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है। अब हम आते हैं टीवी पर, यानी कि टेलीविजन पर खबरों के कई चरण होते हैं, अलग-अलग तरह से खबरें आती हैं। अब ये चरण क्या है देखिए, किसी भी टीवी चैनल पर खबर देने का मूल आधार वही होता है जो प्रिंट या रेडियो पत्रकारिता के क्षेत्र में प्रचलित है, यानी सबसे पहले सूचना देना। यानी कि आप रेडियो पे आओ, अखबार पे आओ, तो उन सभी का काम क्या है, सूचना देना। तो टेलीविजन का काम भी खबरों में सबसे पहले होता है सूचना देना ही। टीवी में भी ये सूचनाएं कई चरणों से होकर दर्शकों के पास पहुंचती हैं। जैसे रेडियो में तो क्या है, सीधे जो है वो खबर पढ़ेगा और हम तक पहुंच जाएगी, प्रिंट माध्यम में लिखी रहती है, हम तक पहुंच जाती है। लेकिन टेलीविज़न में ये कई चरणों से होकर गुजरते हुए हम तक पहुंचती है। ये चरण क्या है देखिए, सबसे पहले है फ्लैश या ब्रेकिंग न्यूज़, फिर आता है ड्राई एंकर, फिर आता है फोन इन, फिर आता है एंकर विजुअल, फिर आता है एंकर बाइट, फिर आता है लाइव और फिर आता है एंकर पैकेज। इन सभी में क्या होता है मैं अभी आपको डिटेल में बताऊंगी, इनिशियली बता देती। कोई घटना कहीं घटी एकदम से तो वो हमारे सामने फ्लैश या ब्रेकिंग न्यूज़ में आ जाती है।
फिर ब्रेकिंग न्यूज़ में हमने उसको दिखा दिया, लेकिन उनके पास उस समय कोई दृश्य नहीं होते, तो सिर्फ संवाददाता सामने आकर आपको एंकर जो है वो बताता है, तो उसे हम बोलते हैं ड्राई एंकर। फिर घटना जहां घटी है वहां पर इनका एक पत्रकार है जो फोन के जरिए सिर्फ इनसे जुड़ता है, जहां पर हमें सिर्फ ऑडियो सुनाई देता है, तो वो होता है फोन इन। फिर आता है एंकर विजुअल, जो घटना स्थल से वो फोटो लेकर भेजता है वो हमें टीवी पे दिखाई जाती हैं, वो होती है एंकर विजुअल। फिर खबर जहां पर घटित हुई है वहां के प्रत्यक्षदर्शियों से जो बात करी जाती है वो बात हमें दिखाई और सुनाई जाती है टीवी पे, जिसे घटना स्थल पर जो प्रस्तुत एंकर है वो भेजता है, तो उसे हम बोलते हैं एंकर बाइट। फिर आते हैं लाइव, फिर सीधा प्रसारण जुड़ जाता है और उसके बाद आता है एंकर पैकेज, क्योंकि लाइव के दौरान हम सब कुछ देखते हैं, एंकर को भी देखते हैं, दृश्य जो घटना घटी वो देखते हैं, आसपास के लोगों को से बात भी करते हैं और ये सब कुछ आ जाता है। उसके अंदर एंकर पैकेज में हम लोग ग्राफिक के थ्रू भी बहुत सारी चीज़ों को देखते और समझते हैं। जैसे कहीं एक्सीडेंट हुआ है तो दो ट्रेनें आपस में भिड़ी भिड़ी, तो आप लोग कभी कभी देखते हो न्यूज़ में उसका पूरा ग्राफिक बनाकर एनिमेट करके भी आपको दिखाया जाता है, तो वो एंकर पैकेज के अंदर वो एनिमेशन भी आ जाता है। तो चलिए अब इन्हीं को हम डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले आता है फ्लैश या ब्रेकिंग न्यूज़। सबसे पहले कोई बड़ी खबर फ्लैश या ब्रेकिंग न्यूज़ के रूप में तत्काल दर्शकों तक पहुंचाई जाती है। इसमें कम से कम शब्दों में महज सूचना दी जाती है। देखिए हम लोग कभी-कभी क्या है, न्यूज़ देख रहे होते हैं, एकदम से जो भी न्यूज़ चल रही है वो सब हटा दी जाती है और सामने आता है breaking news, breaking news, breaking news, और फिर जो न्यूज़ होती है वो हमें सिर्फ शब्दों में लिखकर दिखा दी जाती है। ठीक है, तो वो होता है आपका फ्लैश या ब्रेकिंग न्यूज़। इसे बहुत कम शब्दों में उस घटना को बताया जाता है। फिर आते हैं ड्राई एंकर। इसमें एंकर खबर के बारे में दर्शकों को सीधे-सीधे बताता है कि कहाँ, क्या, कब और कैसे हुआ है। जो भी घटना घटी है, जो भी एंकर है वो आपके सामने आएगा और वो सारी खबर को बताता है। जब तक खबर के दृश्य नहीं आते तब तक एंकर दर्शकों को रिपोर्टर से मिली जानकारी के आधार पर सूचनाएं पहुंचाता है। तो जब तक जो घटना घटी है उसके दृश्य अगर टेलीविजन के जो न्यूज़ एंकर है उस तक नहीं आता है तो वो खुद खड़ा होकर जो भी खबरें उसे प्राप्त हो रही हैं उस आधार पर वो सारी खबरें आपको बताता रहता है। फिर आते हैं फोन इन। इसके बाद खबर का विस्तार होता है और एंकर रिपोर्टर से फोन पर बात करके सूचनाएं दर्शकों तक पहुंचाता है। इसमें रिपोर्टर घटना वाली जगह पर मौजूद होता है और वहां से उसे जितनी ज़्यादा ज़्यादा जानकारियां मिलती हैं वह दर्शकों को बताता है। आप लोगों ने कभी-कभी ऐसा देखा होगा ना, हमें विजुअल्स नहीं दिखाई जाते हैं, हमें सिर्फ बातें सुनाई जा रही होती हैं फ़ोन पर। तो क्या होता है, एक रिपोर्टर जो है घटना स्थल पर होता है और एंकर जो होता है वो कहाँ होता है, स्टूडियो में होता है। तो घटना स्थल पे जो जो बातें वो वहाँ से देख रहा है वो फ़ोन पे वो सारी चीज़ें किसको, एंकर को बता रहा है और एंकर वो वॉइस हमें सुना रहा होता है सारा। तो इसको बोलते हैं फ़ोन इन। हम डायरेक्ट रिपोर्टर की बातों को सुनते हैं।
फिर आते हैं एंकर विजुअल पे। जब घटना के दृश्य या विजुअल मिल जाते हैं तब उन दृश्यों के आधार पर खबर लिखी जाती है जो एंकर पढ़ता है। इस खबर की शुरुआत भी प्रारंभिक सूचना से होती है और बाद में कुछ वाक्यों पर प्राप्त दृश्य दिखाए जाते हैं। तो एंकर विजुअल में क्या होता है कि इनके पास अब तक दृश्य आ चुके होते हैं, पूरी खबर लिखी जा चुकी होती है और तब पूरी खबर पढ़कर प्रारंभ से लेकर अंत तक और कुछ दृश्यों के साथ वो खबर दिखाई जाती है। फिर आते हैं एंकर बाइट। बाइट यानी कथन। टेलीविजन पत्रकारिता में बाइट का काफी महत्व है। टेलीविजन में किसी भी खबर को पुष्ट करने के लिए इससे संबंधित बाइट दिखाई जाती है। कहीं पर कोई घटना घटी है तो ये एक्चुअल है, इसके लिए वहां प्रत्यक्षदर्शियों की से जो बातें करी जाती हैं वो बाइट कहलाती है। किसी घटना की सूचना देने और उसके दृश्य दिखाने के साथ ही उस घटना के बारे में प्रत्यक्षदर्शियों का या संबंधित व्यक्तियों का कथन दिखा और सुनाकर खबर को प्रामाणिकता दी प्रदान करी जाती है। यानी कि ये खबर सच है, ये वहां पर प्रत्यक्षदर्शियों द्वारा जो कुछ भी देखा गया है वो हमें बताया जाता है। फिर आते हैं हम लाइव पर। किस पे आ गए? लाइव पे। लाइव यानी किसी खबर का घटना स्थल से सीधा प्रसारण। सभी टीवी चैनल कोशिश करते हैं कि किसी बड़ी घटना के दृश्य तत्काल दर्शकों तक सीधे पहुंचाए जा सकें। इसके लिए मौके पर मौजूद रिपोर्टर और कैमरामैन ओवी वैन के जरिए घटना के बारे में सीधे दर्शकों को दिखाते और बताते हैं। तो लाइव प्रसारण से तो आप लोग सभी को ही वाकिफ हैं। हमारा क्या कहते हैं, क्रिकेट मैच लाइव टेलीकास्ट होता है, किसी भी तरह का फुटबॉल, बैडमिंटन, कोई भी, बहुत आजकल तो सीधे प्रसारण बहुत तरीके से होते हैं, आप लोगों ने भी देखा। तो ये सारा क्या होता है, ये जो न्यूज़ रिपोर्टर है ये ओवी वैन के ज़रिए वहाँ पर जाते हैं। उस वैन में आपकी सारी सुविधाएं होती हैं और वहाँ से वो डायरेक्ट प्रदर्शन जो है वो प्रसारित किया जाता है। फिर आते हैं एंकर पैकेज। अब एंकर पैकेज क्या होता है? एंकर पैकेज किसी भी खबर को संपूर्णता के साथ पेश करने का जरिया है। इसमें संबंधित घटना के दृश्य, उससे जुड़े हुए लोगों की बाइट, ग्राफिक के जरिए जारी जरूरी सूचनाएं आदि होती हैं। टेलीविजन लेखन इन तमाम रूपों को ध्यान में रखकर किया जाता है। जहां जैसी जरूरत होती है वहां वैसे वाक्यों का इस्तेमाल होता है। शब्द का काम दृश्यों को, को आगे ले जाना है ताकि वह दूसरे दृश्यों से जुड़ सकें, उसमें निहित अर्थ को सामने लाएं ताकि खबर के सारे आश्रय खुल सके। तो एंकर पैकेज में सारी खबरें होती हैं आपके, जहां पर एंकर होगा वहीं उसके दृश्य भी होंगे, एंकर बाइट भी होगी, ग्राफिक्स भी होंगे, सब कुछ होंगे। तो टेलीविज़न के लिए जब भी समाचार लेखन या कोई भी कार्य किया जाता है तो उसका कार्य होता है एक दृश्य से जुड़े शब्दों को के माध्यम से उस खबर को समझाना और एक दृश्य के साथ दूसरे शब्दों को, दूसरे दृश्य को जोड़ने का काम भी शब्दों के माध्यम से किया जाता है। जैसे मान लीजिए किसी एक्सीडेंट की अगर खबर प्रसारित हो रही है तो उसे उसकी फ़ोटो अलग-अलग एंगल से ली जाती है, कोई सामने से है, कोई इधर से है, कोई इधर से है, कोई ऊपर से है।
तो अब ये चीज़ बतानी पड़ती है कि सामने से ये दोनों ट्रेनें जुड़ी, टकराई, तो देखिए एक इंजन इधर पड़ा है, एक इंजन इधर पड़ा है। फिर उसके बाद दिखाएंगे इधर से, देखिए बोगी एक के ऊपर एक चढ़ गई। फिर ऊपर से आएंगे तो पूरी ट्रेन आपको इधर से इधर से और बीच में भिड़ी हुई सब कुछ दिखाई देगी। तो ये एंकर का काम होता है कि वो ऐसे दृश्यों दृश्यों को आपस में जोड़ने के लिए ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करे ताकि दर्शक इन सारे दृश्यों को एक साथ कनेक्ट करके देख पाएँ। अब इसके बाद हम आ गए रेडियो और टेलीविज़न समाचार की भाषा शैली, यानी कि इन दोनों में ही किस तरह की भाषा शैली का इस्तेमाल किया जाता है। रेडियो और टीवी आम आदमी के माध्यम है। हम सभी नॉर्मल, आजकल हर घर में रेडियो और आपके क्या कहते हैं टेलीविज़न मिलते ही मिलते हैं। भारत जैसे विकासशील देश में उनके श्रोताओं और दर्शकों के पढ़े लिखे लोगों में से निरक्षर तक और मध्यम वर्ग से लेकर किसान मजदूर तक सभी आते हैं। मतलब अनपढ़ लोग भी हैं, साक्षर लोग भी हैं, मजदूर लोग भी हैं, किसान भी हैं, सारे लोग ही हैं जिनके पास आज टीवी और रेडियो दोनों ही मौजूद हैं। इन सभी लोगों की सूचना की ज़रूरतें पूरी करना ही रेडियो और टेलीविज़न का उद्देश्य है। जाहिर है कि लोगों तक पहुंचने का माध्यम भाषा है और इसीलिए भाषा ऐसी होनी चाहिए कि वह सभी की समझ में आसानी से आ सके, लेकिन साथ ही भाषा के स्तर और इसकी गरिमा के साथ कोई समझौता नहीं करना चाहिए। तो जाहिर सी बात है कि टेलीविज़न और रेडियो जब आम जनता की पहुंच तक है, जिसमें सभी वर्ग के लोग शामिल हो रहे हैं, हर दर्जे के लोग शामिल हो रहे हैं, हर उम्र के लोग शामिल हो रहे हैं, तो उसमें भाषा भी इस तरह की इस्तेमाल करनी है जिससे हर व्यक्ति बात को समझ सके। क्योंकि इसमें पढ़ा लिखा भी है, अनपढ़ भी है, बूढ़ा, जवान, स्त्री, पुरुष जो हैं सभी तरह के लोग आ रहे हैं। तो यह जाहिर सी बात है कि भाषा ऐसी हो कि ताकि सभी इन बातों को समझ पाए। लेकिन भाषा की गरिमा और उसके स्तर को नहीं गिराना, कि ऐसा नहीं हो कि लोअर वर्ग के जो लोग हैं तो हम उनको उसी तरीके से बात करें। भाषा में एक सहजता, सरलता होनी चाहिए कि जो हम सभी वर्ग लोगों को सामान्य तरीके से सूचित कर सकें। रेडियो और टेलीविज़न के समाचारों में बोलचाल की सरल भाषा का प्रयोग करना चाहिए, यानी कि एकदम सरल भाषा का। इसके लिए क्या करते हैं, वाक्य छोटे हों, सीधे हों और स्पष्ट लिखे हों, क्योंकि यहाँ पर जाहिर सी बात है हमारी बात अगर हमको समझानी है तो अगर हम बड़े बड़े लंबे लंबे वाक्य रखेंगे तो हमारी बात सामने वाले तक को समझ नहीं आएगी। तो वाक्य छोटे होने चाहिए, शब्द एकदम सरल लेने चाहिए, सहज तरीके से होने चाहिए। जब भी कोई खबर लिखनी हो तो पहले उसकी प्रमुख बातों को ठीक से समझ लेना चाहिए, यानी कि जब अगर आप कोई भी व्यक्ति का समाचार लिखने जा रहा है तो पहले वो घटना आपको समझनी, जब हमको ही नहीं समझ में आएगी तो हम लिखेंगे कैसे, ठीक है ना। तो हमें लिखने से पहले हमें समझ में, जैसे हमें भी, हम आपको अगर पढ़ा रहे हैं तो ये सारी चीज़ें पहले मेरी समझ में आनी चाहिए ना, तभी तो मैं आपको पढ़ा पाऊंगी। हम्म वही चीज़ यहाँ पर लागू होती है कि जब समाचार आप ठीक से समझ जाएंगे तब आप ज़्यादा अच्छे से लिख पाएंगे।
हम कितनी सरल, संप्रेक्षणीय और प्रभावी भाषा लिख रहे हैं यह जांचने के लिए एक बेहतर तरीका यह है कि हम समाचार लिखने के बाद उसे बोल बोल कर पढ़ें। मतलब हमने कितनी सरल भाषा में लिखा है, संप्रेक्षणीय यानी कि मेरी बात आपकी समझ में कितनी आ रही है, और दूसरा प्रभावी शब्द लिखे हैं कि नहीं। इसके लिए अच्छा है कि जब आप लिख लो तो खुद बोल कर पढ़ो। तो ये तरीका आप पर भी लागू होता है। आप ये सोचो कि हम क्वेश्चन अच्छा, आंसर अच्छा लिख सके, तो उसके लिए एक बार आप लिख के देखो और खुद बोल बोल के पढ़ो। भाषा प्रभावमयी होनी चाहिए, यानी एक दूसरे से कनेक्टेड चीजें बोलनी चाहिए। अब इनको लिखते समय, भाषा शैली को लिखते समय हमें क्या सावधानियां रखनी है, ठीक है, किस तरह की सावधानियों का इस्तेमाल करना है। रेडियो और टीवी समाचार में भाषा और शैली के स्तर पर काफ़ी सावधानी बरतनी चाहिए। हम कभी हमेशा ध्यान रखना, ऐसी भाषा, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करना है जिससे किसी को किसी तरह की कोई आहत ना करे, किसी भी वर्ग को, किसी भी व्यक्ति को, किसी को भी कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। ये मेन ध्यान रखना पड़ता है। ऐसे कई शब्द हैं जिनका अखबारों में धड़ल्ले से इस्तेमाल होता है, लेकिन रेडियो और टेलीविजन में उनका प्रयोग से बचा जाता है। जैसे निम्नलिखित, उपर्युक्त, अधोहस्ताक्षरित या क्रमांक आदि शब्दों का प्रयोग इन माध्यमों में बिल्कुल मना है। अब ये सारे जो चीज़ें लिखी गई, जो शब्द लिखे गए, ये लिखित माध्यम में यानी कि मुद्रित माध्यम में जब हम लिखित करते हैं तब, लेकिन अगर मौखिक माध्यम है तो उनमें हम ये सारी चीज़ें नहीं लिख सकते। तो टीवी और रेडियो में इस तरह के शब्द लिखना गलत है, ये बिल्कुल भी पाबंदी होती है। इसी तरह द्वारा आ, इसी तरह द्वारा शब्द के इस्तेमाल से भी बचने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि इसका प्रयोग कई बार बहुत भ्रामक अर्थ देने लगता है। जैसे पुलिस द्वारा चोरी करते हुए दो व्यक्तियों को पकड़ लिया गया। अब इसकी बजाय अगर पुलिस ने दो व्यक्तियों को चोरी करते हुए पकड़ लिया, ज्यादा स्पष्ट है, बात सही है। पुलिस द्वारा चोरी करते हुए, अब हम यहाँ बोल रहे हैं पुलिस द्वारा चोरी, पुलिस ने चोरी करी, पहले में तो यही समझ में आया ना, तो इसलिए द्वारा शब्द से हमें बचना चाहिए। तथा, एवं, अथवा, व, किंतु, परंतु, यथा आदि शब्दों के प्रयोग से बचना चाहिए और उनकी जगह और या लेकिन आदि शब्दों का इस्तेमाल करना चाहिए। साफ सुथरी और सरल भाषा लिखने के लिए गैर जरूरी विशेषणों, सामासिक और तत्सम शब्दों और अतिरंजित उपमाओं आदि से बचना चाहिए। इनसे भाषा कई बार बोझिल हो जाती है। यानी कि हम ये सोचें कि भाषा जो है हम दूसरों को ज़्यादा अच्छा दिखाने में तो हम बहुत सारे विशेषणों का इस्तेमाल कर देते हैं, कभी-कभी बहुत सारे समासिक शब्द हैं, तत्सम शब्द हैं, मतलब ये क्या करते हैं, ये भाषा को मुश्किल बना देते हैं, अलंकारिक तो कर देते हैं लेकिन दूसरे को समझने में इसको टाइम लग जाता है। इसलिए हमें इन सारी चीज़ों को, जिसमें अलंकार हैं, समास हैं, मुहावरे हैं, लोकोक्तियाँ हैं और वाक्यांश हैं, इन सभी को लिखने से हमें बचना चाहिए।
मुहावरों के इस्तेमाल से भाषा आकर्षक और प्रभावी बनती है, इसलिए उनका प्रयोग होना चाहिए। मैंने क्या बोला कि बहुत कम होना चाहिए, ज़्यादा नहीं, लेकिन मुहावरों का इस्तेमाल स्वाभाविक रूप से और जहां ज़रूरी हो वहीं होना चाहिए, अन्यथा वे भाषा के स्वाभाविक प्रभाव को बाधित करते हैं। तो समझ में आया, अगर ज़रूरी है तो करो, अगर ज़रूरी नहीं है तो करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। नहीं तो क्या होगा ना, भाषा बहुत ही ज़्यादा आपके ऊपर प्रेशर में आ जाएगी, आपको प्रेशर देने लगेगी। नंबर फाइव है, वाक्य छोटे छोटे हों, एक वाक्य में एक ही बात कहनी चाहिए। बहुत ज़्यादा मतलब एक वाक्य में हम कई चीज़ों के मतलब को समझाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, छोटे छोटे वाक्यों का इस्तेमाल करना चाहिए। वाक्यों में तारतम्यता ऐसा ऐसा हो कि कुछ टूटता सा या छूटता सा ना लगे। ऐसा ना हो कि हमने वाक्य को बोला और ऐसा लगे कि नहीं, बात को पूरी बात तरीके से व्यक्त नहीं किया गया, कुछ अभी अधूरापन रह गया, कुछ रह गया, तो इन सारी चीज़ों से हमें बचना चाहिए। शब्द प्रचलित हों और उनका उच्चारण सहजता से किया जा सके, यानी कि ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करो जो आम जनता के बीच प्रचलित हो, लोग उन शब्दों से जानते हों। क्रय विक्रय की जगह खरीदारी होना चाहिए, बिक्री स्थानांतरण की जगह तबादला होना चाहिए, पंक्ति की जगह कतार होना चाहिए, टीवी में सहज माने जाते हैं। तो जाहिर सी बात है, हम लोग ये नहीं बोलेंगे क्रय विक्रय करने हम बाजार गए, हम ये बोलेंगे खरीदारी करने बाजार गए। तो आम बोलचाल की भाषा जैसे शब्दों का इस्तेमाल करना चाहिए। पत्रकारिता वाली जो भाषा अगर हमने इस्तेमाल कर दी तो क्या होगा, पत्राचार वाली माध्यम में अगर हमने भाषा इस्तेमाल कर दी तो क्या होगा, आधी बात लोगों के समझ में नहीं आएगी। अब हम आ गए अपने नेक्स्ट जनसंचार के माध्यम पे। अब जो सबसे ज्यादा आज के समय में प्रचलित है वो है इंटरनेट। हम अब उस पर आ चुके हैं, तो चलिए देखते हैं इंटरनेट क्या है। इंटरनेट को इंटरनेट पत्रकारिता, ऑनलाइन पत्रकारिता, साइबर पत्रकारिता या वेब पत्रकारिता जैसे विभिन्न नामों से जाना जाता है। नई पीढ़ी के लिए अब यह एक आदत सी बनती जा रही। बात सही है, हमसे थोड़ी देर के लिए हमारा मोबाइल अगर इधर उधर हो जाए तो हम ढूंढने लगते हैं, अरे भाई क्या है, क्यों? क्योंकि हम आजकल इंटरनेट के जरिए इतना ज़्यादा अपने आप को कनेक्टेड फील करने लगे हैं कि हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है। जो लोग इंटरनेट के अभ्यस्त हैं या जिन्हें चौबीसों घंटे इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध है, उन्हें अब कागज पर छपे हुए अखबार उतने ताजे और मनभावन नहीं लगते। उन्हें हर घंटे दो घंटे में खुद को अपडेट करने की लत लगती रहती है। अब क्या होता है, अखबार में 24 घंटे में एक बार जो है वो खबर आ रही है, हम्म रेडियो में हम कह रहे हैं हर घंटे पर खबर आ रही है, टेलीविजन में क्या होता है, हमें एक जगह बंद कर बैठना पड़ता है। लेकिन इंटरनेट क्या है कि हम हर पल अपने आप को अपडेट कर सकते हैं, हर एक सेकंड्स में अपने आप को अपडेट कर सकते हैं कहां पर क्या चीजें घट रही हैं। भारत में कंप्यूटर साक्षरता की दर बहुत तेजी से बढ़ रही है, यानी कि लोगों के अंदर कंप्यूटर की जानकारी बहुत तेजी से अपने अंदर वो लोग सीख रहे हैं आजकल भारत के अंदर।
पर्सनल कंप्यूटर इस्तेमाल करने वालों की संख्या में भी लगातार इजाफा हो रहा है, जिनका अपना खुद का कंप्यूटर है। हर साल करीबन 50 से 55 फीसदी की रफ्तार से इंटरनेट कनेक्शनों की संख्या बढ़ रही है। इसकी वजह यह है कि इंटरनेट पर आप एक ही झटके में झुमरी तलैया से लेकर होनोलुलु तक की खबरें पढ़ सकते हैं। झुमरी तलैया यानी एक छोटी सी जगह, होनोलुलु इतना दूर, यानी कि हम एक ही जगह, एक ही पर बहुत सारी खबरें, ज्ञान, जानकारी सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। दुनिया भर की चर्चाओं, परिचर्चाओं में शरीक हो सकते हैं और अखबारों की पुरानी फाइलें खंगाल सकते हैं। मगर आज से अगर हम 25 साल पहले का कोई अखबार खोजना चाहें तो हमें इंटरनेट पर आसानी से अवेलेबल मिल जाएगा। तो इसलिए लोग इंटरनेट से ज़्यादा जुड़ना चाहते हैं। अब इंटरनेट एक टूल ही नहीं है, टूल नहीं और भी बहुत कुछ है। क्या है देखिए, सिर्फ एक टूल यानी औजार है जिसे आप सूचना, मनोरंजन, ज्ञान और व्यक्तिगत तथा सार्वजनिक संवादों के आदान प्रदान के लिए इस्तेमाल करते हैं। बात सही है, हम इंटरनेट हम, हमें हमारा मनोरंजन भी हो रहा है, हमारा ज्ञान भी प्राप्त हो रहा है, हम एक दूसरे से बात भी कर रहे हैं, व्यक्तिगत जानकारियां भी शेयर कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। हम्म? लेकिन इंटरनेट जहां सूचनाओं के आदान प्रदान का बेहतरीन औजार है, वहीं वह अश्लील, दुष्प्रचार और गंदगी फैलाने का भी जरिया है। इंटरनेट पर पत्रकारिता के दो रूप हैं, तो ध्यान रखिएगा, जहां हमें इतने सारे फायदे हैं तो वहीं हमें इससे बहुत सारे नुकसान भी हैं। तो इनका इस्तेमाल हमें बहुत सावधानी से करना है, ख़ासतौर से बच्चों के हाथ में अगर ये है तो उन्हें ये समझ नहीं होती कि क्या गलत है क्या सही है, तो उन पर थोड़ा निगाह रखते हुए सारे काम करने चाहिए। पहला तो इंटरनेट का एक माध्यम या औजार के तौर पर इस्तेमाल है, यानी अखबारों के संप्रेक्षण के लिए इंटरनेट का उपयोग, यानी कि हम इसे सिर्फ एक जरिया मानकर इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा है रिपोर्टर अपनी खबर को एक जगह से दूसरी जगह तक ईमेल के जरिए भेजने और समाचारों के संकलन, खबरों के सत्यापन तथा पुष्टिकरण में भी इसका इस्तेमाल करता है। तो पहला तरीका तो हमने इसे इस्तेमाल के लिए किया, यानी कि खबरों को हम इंटरनेट के जरिए सभी तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं। दूसरा ये हो रहा है कि भाई जो एक रिपोर्टर एक जगह से अपनी खबर को दूसरी जगह तक भेजने के लिए ईमेल करता है, ठीक है, फिर वो इस चीज़ को प्रमाणिकता भी देता है कि नहीं ये खबर सही है कि नहीं, ये पता करने के लिए भी वो इंटरनेट का इस्तेमाल करता है। तो मतलब बेसिकली इंटरनेट को में पत्रकारिता में हम दो तरीके से इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, खबरों को लोगों तक पहुंचाने और खबरों को जो है वो पूरी तरीके से पुष्ट करने के लिए। इंटरनेट पत्रकारिता, इंटरनेट पर अखबारों का प्रकाशन या खबरों का आदान प्रदान ही वास्तव में इंटरनेट पत्रकारिता है। क्या है? पर अखबारों का प्रकाशन, अब आजकल ऐसी बहुत सारी वेबसाइट है, आप देख लो, लगभग मुझे लग रहा है बहुत सभी आ गई हैं जो अब इंटरनेट पे भी अपने, अगर उनके अखबार प्रिंट में छप भी रहे हैं तो अब उनके जो न्यूज़पेपर हैं वो हमें इंटरनेट पे भी अवेलेबल मिलते हैं। इंटरनेट पर किसी भी रूप में खबरों, लेखों, चर्चा परिचर्चाओं, बहसों, फीचर, झलकियों डायरियों के जरिए अपने समय की धड़कनों को महसूस करने और दर्ज करने का काम करते हैं, तो वही इंटरनेट पत्रकारिता है। तो इंटरनेट पत्रकारिता मतलब अभी तक हम खबरें जहां रेडियो से, टेलीविजन से और अखबारों से पढ़ रहे थे, अब ये सारी चीज़ों का मिला जुला रूप हमें इंटरनेट पर अवेलेबल मिलता है। आज तमाम प्रमुख अखबार पूरे के पूरे इंटरनेट पर उपलब्ध हैं। जैसा मैंने अभी आपको बताया, कई प्रकाशन समूहों ने, कई बार निजी कंपनियों ने खुद को इंटरनेट पर पत्रकारिता से जोड़ लिया है। चूंकि यह एक अलग माध्यम है, इसलिए इस पर पत्रकारिता का तरीका भी थोड़ा अलग होता है। अब ये बाकी माध्यमों से थोड़ा सा अलग है, तो जब इसमें हम पत्रकारिता करते हैं तो इसमें पत्रकारिता कुछ अलग तरीके से होती है। कैसे होती है? इंटरनेट पत्रकारिता का सबसे पहला इतिहास हम देखेंगे, यानी कि ये कहाँ से शुरू हुआ, कब भारत आया, क्या हुआ, ये सारी चीज़ें। विश्व स्तर पर इंटरनेट पत्रकारिता का स्वरूप और विकास का पहला दौर 1982 से 1992 तक था। तो याद रखिएगा, ये विश्व स्तर की मैं बात कर रही हूँ, अभी भारत के स्तर पे मैं नहीं आई हूँ, ठीक है। विश्व स्तर पर इंटरनेट पत्रकारिता कब से शुरू हुई? 1982 से लेकर वो 1992 तक चली, ये पहला दौर था। जबकि चला उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2001 तक, तो ये दूसरा दौर था। तीसरे दौर को इंटरनेट पत्रकारिता 2002 से अब तक की है। तो समझ में आया, पहला दौर 1982 से उन्नीस सौ बानवे तक था, दूसरा दौर उन्नीस सौ तिरानवे से 2001 तक था, तीसरा दौर 2002 से शुरू हुआ जो अब तक चल रहा है। पहले चरण में इंटरनेट खुद प्रयोग के धरातल पे था, इसलिए बड़े प्रकाशन समूह यह देख रहे थे कि कैसे अखबारों की सुपर इंफॉर्मेशन हाईवे पर दर्ज हो। तब फ्लो एलोफ्लोरा यानी अमेरिका ऑनलाइन जैसी कुछ चर्चित कंपनियां सामने आई, लेकिन कुल मिलाकर प्रयोगों का दौर था। तो पहला दौर क्या था? कुल मिलाकर प्रयोगों का दौर था कि सभी बड़ी कंपनियां देख रही थी कि ये किस तरीके से कार्य करेगा। सच्चे अर्थों में इंटरनेट पत्रकारिता की शुरुआत उन्नीस सौ तिरासी से 2002 के बीच हुई। यानी कि पहला दौर तो हमने क्या देखा कि वो प्रयोग के के स्तर पे था, लेकिन फिर उसके बाद वो धीरे-धीरे आगे बढ़ा। तो सही मायने में उन्नीस सौ तिरासी से इंटरनेट सही तरीके से वर्क करना शुरू किया। इस दौर में तकनीक स्तर पर इंटरनेट का जबरदस्त विकास हुआ। नई वेब भाषाएं, अच्छा यहाँ पर एक चीज़, ये उन्नीस सौ तिरानबे है, ये तिरासी नहीं है, तिरानबे है, क्योंकि दूसरा दौर वहीं नाइनटीन नाइन्टी थ्री से शुरू हुआ था, है ना। तो ये तिरासी नहीं है, यहाँ पर होगा तिरानबे, ओके, के बीच हुआ। जबरदस्त विकास हुआ दूसरे दौर में। नई वेब भाषाएं एच टी एम एल यानी hypertext markup language I, internet email आया, इंटरनेट एक्सप्लोरर और नेट स्केप नाम के ब्राउजर, वह औजार जिसके जरिए विश्वव्यापी जाल के गोते लगाए जा सकते हैं, आए।
इन्होंने इंटरनेट को और भी सुविधा संपन्न और तेज रफ्तार बना दिया। ये हम सेकंड दौर की बात कर रहे हैं, ध्यान रखना। इस दौर में लगभग सभी बड़े अखबार, टेलीविजन समूह विश्वजाल में आए। New York Times, Washington Post, CNN, BBC सहित तमाम बड़े घरानों ने अपने प्रकाशन प्रसारणों के इंटरनेट संस्करण निकाले। दुनिया भर में इस बीच इंटरनेट का काफी विस्तार हुआ। न्यू मीडिया के नाम से डॉट कॉम कंपनियों का उफान आया, पर उतनी ही तेजी से इनका के साथ इनका बुलबुला फूटा भी। मतलब इतने सारे जब एक्सपेक्ट दिखे तो बहुत सारी डॉट कॉम कंपनीज भी उभल कर सामने आई। जब इतनी सारी आई तो भाई कितना आप कर सकते हो, तो जितनी तेजी से वो उभरी थी उतनी तेजी से वो डाउन भी हो गई। 1996 से लेकर 2002 के बीच अकेले अमेरिका में ही 5 लाख लोगों को डॉट कॉम नौकरियों से हाथ धोना पड़ा। तो ये दौर आपका रहा जब वो आर्थिक मंदी आई थी, उस दौरान उस समय ये फ्लो चार्ट बहुत डाउन हुआ था। विश्व सामग्री और पर्याप्त आर्थिक आधार के अभाव में ज़्यादातर डॉट कॉम कंपनियां बंद हो गई। लेकिन यह भी सही है कि बड़े प्रकाशन समूहों ने इस दौर में भी खुद को किसी तरह जमाए रखा। चूंकि जनसंचार के क्षेत्र में सक्रिय लोग यह जानते हैं और चाहें चाहे जो हो, सूचनाओं के आदान प्रदान के माध्यम के तौर पर इंटरनेट का कोई जवाब नहीं। बात सही है, हम सूचनाएं एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना हो, खुद नॉलेज लेना हो, इन सभी के लिए इंटरनेट बेस्ट है आज के समय में। इसके अलावा हम किसी चीज़ से इतनी तेज़ी से जानकारियां प्राप्त नहीं कर सकते हैं, इसीलिए इसकी प्रासंगिकता हमेशा बने रहेगी। इसीलिए कहा जा रहा है कि इंटरनेट पत्रकारिता का 2002 से शुरू हुआ तीसरा दौर सच्चे अर्थों में टिकाऊ हो सकता है। यानी कि जो तीसरा दौर शुरू हुआ वो वाकई में टिकाऊ है, मतलब कि ये काफी लंबे समय तक चलेगा, ऐसा लगता है। अभी तो हमने विश्व स्तर पर इंटरनेट पत्रकारिता के इतिहास को देखा, अब हम आ जाते हैं भारतीय स्तर पर, यानी कि भारत में इंटरनेट पत्रकारिता कब से शुरू हुई और कौन से दौर में है। ठीक है, भारत में इंटरनेट पत्रकारिता का अभी दूसरा दौर चल रहा है, यानी कि जहां विश्व में हम तीसरे दौर में हैं, भारत में अभी हम दूसरे दौर में हैं। भारत के लिए पहला दौर उन्नीस सौ तिरानवे से शुरू हुआ माना जाता है, जबकि दूसरा दौर 2003 से शुरू हुआ। पहले दौर में हमारे यहाँ भी प्रयोग हुए, डॉट कॉम का तूफान आया और बुलबुलों की तरह फूट भी गया। अंततः वही टिके रह पाए जो मीडिया उद्योग में पहले से टिके हुए थे। तो नई नई कंपनीज जो आई वो ज़्यादा देर तक अपने आप को स्टेबल नहीं रख पाई और वो उतनी ही जल्दी भी वापस चली गई।
आज पत्रकारिता की दृष्टि में Times of India, Hindustan Times, Indian Express, Hindu, Tribune, Statesman, Pioneer, N NDTV, IBN, Zee News, Aaj Tak और आउटलुक की साइटें ही बेहतर हैं। हमें अगर आज न्यूज़ देखनी हो तो हम इन साइट्स पर जाना ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें ज़्यादा प्रामाणिकता के साथ और सच्ची खबरें देखने को मिलती हैं। वैसे तो बहुत सारे और भी चैनल्स हैं, लेकिन जहाँ पर फेक न्यूज़ भी उतनी ही तेज़ी से प्रसारित होती हैं, इसलिए उन चैनल्स में नहीं जाकर जो वाकई में पत्रकारिता के क्षेत्र में स्टेब्लिश चैनल हैं, अगर आप वहां पर जाते हो तो आपको ज़्यादा प्रामाणिकता के साथ खबरें देखने को मिलती। इंडिया टुडे जैसी कुछ साइटें भुगतान के बाद ही देखी जा सकती है, तो कुछ जहां फ्री अवेलेबल हैं तो कहीं वहां पर पेड चैनल्स भी अवेलेबल हैं, जहां पर आप कुछ पेमेंट करोगे तो आप उनकी खबरें पढ़ और देख सकते हैं। जो साइटें नियमित अपडेट होती हैं उनमें हिंदू, वो टाइम्स ऑफ इंडिया है, आउटलुक है, इंडियन एक्सप्रेस है, एनडीटीवी, आज तक, जी न्यूज़ प्रमुख है। लेकिन भारत में सच्चे अर्थों में यदि कोई वेब पत्रकारिता कर रहा है तो वो है रेडिफ डॉट कॉम। ठीक है, सही विशुद्ध पत्रकारिता जिसे बोलते हैं, किसी तरह का बनावट नहीं, कुछ नहीं, बिल्कुल जो चीज़ है वो पूरी प्योरिटी के साथ दिखा रहा है, तो वो है Rediff dot com, India Infoline और सीफी जैसी कुछ साइटें। रेडिफ को भारत की पहली साइट कहा जा सकता है जो कुछ गंभीरता के साथ इंटरनेट पत्रकारिता कर रही है। वेबसाइट पर विशुद्ध पत्रकारिता शुरू करने का श्रेय तहलका डॉट कॉम को जाता है। ये एक ऐसा वेबसाइट थी जिसने बहुत ही ज़्यादा घोटालों को और गलत चीज़ों को हमारे सामने उजागर किया था, इसलिए इसको तहलका बोला गया क्योंकि इसके आते ही तहलका भी मच गया था। हिंदी नेट संसार, ठीक है, पत्रकारिता जो कोई भी हुई यहाँ पर फॉन्ट इंग्लिश रहा, लेकिन हिंदी में नेट का जो संसार रहा वो अभी भी थोड़ा मुश्किल दौर से ही गुजर रहा है। देखते हैं क्या है। हिंदी में नेट पत्रकारिता वेब दुनिया के साथ शुरू हुई। तो एक कंपनी है वेब दुनिया जिसने हिंदी में जो है पत्रकारिता शुरू करी, वो भी इंटरनेट पे। इंदौर की नई दुनिया समूह से शुरू हुआ यह पोर्टल हिंदी का संपूर्ण पोर्टल है। इसके साथ ही हिंदी के अखबारों ने भी विश्व जाल में अपनी उपस्थिति दर्ज करानी शुरू कर दी। तो सबसे पहले वेब दुनिया ने शुरू करी, जो इंदौर की नई दुनिया का समूह से ही शुरू हुआ था। और जब उसने हिंदी में ये इंटरनेट पत्रकारिता शुरू कर दी तो हिंदी के जो और भी कंपनियां थी, जो न्यूज़ अखबार कंपनियां थी, उन्होंने भी इंटरनेट पे धीरे-धीरे आना शुरू कर दिया। आप अखबारों का विश्वजाल उपस्थित दर्ज करानी शुरू कर दी, जिनमें है जागरण, अमर उजाला, नई दुनिया, हिंदुस्तान, भास्कर, राजस्थान पत्रकारिता, नवभारत टाइम्स, प्रभात खबर व राष्ट्रीय सहारा। वेब संस्करण शुरू हुए। प्रभा साक्षी नाम से शुरू हुआ अखबार प्रिंट रूप में ना होकर सिर्फ इंटरनेट पर उपलब्ध है। यानी कि ये जितने हैं इनके प्रिंट माध्यम तो उपलब्ध होते हैं, लेकिन प्रभा साक्षी एक ये ऐसा अखबार है जो सिर्फ इंटरनेट पर अवेलेबल है, जो प्रिंट माध्यम में नहीं प्रकाशित होता है।
आज पत्रकारिता के लिहाज से हिंदी की सर्वश्रेष्ठ साइट बीबीसी की है। यही एक साइट है जो इंटरनेट के मानदंडों के हिसाब से चल रही है। वेब दुनिया से शुरू में काफ़ी आशाएं जगाई थी, लेकिन धीरे धीरे स्टाफ और साइट्स की अपडेटिंग में कटौती की जाने लगी। पत्रकारिता की वह ताजगी जाती रही जो शुरू में नजर आती थी, जिससे हिंदी वेब जगत का एक अच्छा पहलू यह भी है कि इसमें कई साहित्यिक पत्रिकाएं चल रही हैं। साहित्य से रिलेटेड कई पत्रिकाएं जो हैं हमको देखने को और पढ़ने को इस साइट्स पे मिलती हैं। अनुभूति, अभिव्यक्ति, हिंदी नेस्ट, सराय आदि अच्छा काम कर रहे हैं। कुल मिलाकर हिंदी की वेब पत्रकारिता अभी भी अपने शैशव काल में है, यानी कि अभी वो छोटा ही है, यानी कि इसमें अभी और बहुत सारी सुधार की ज़रूरतें हैं, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा मुश्किल जो आती है वो आती है फॉन्ट की। इंग्लिश फॉन्ट तो हमारे टाइपराइटर्स में ऑलरेडी मौजूद रहते हैं, यानी कि जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो हमारे कीबोर्ड्स में जितने भी रहते हैं ये सब इंग्लिश के कीवर्ड्स रहते हैं, लेकिन हिंदी टाइपिंग में अभी भी जैसे बहुत सारा तो टाइपिंग जो है वो अवेलेबल करा दी गई है, लेकिन अभी भी बहुत सारे फॉन्ट हैं जो अवेलेबल नहीं हैं, तो बहुत दिक्कत आती है इससे। सबसे बड़ी समस्या हिंदी के फॉन्ट की है। अब देखिए यहाँ पर फॉन्ट में हम अगर आप देखें, आप टाइप करो तो हिंदी में अगर अब जैसे ये भी हमने इंटरनेट के थ्रू ही अगर टाइप किया है तो हमने जैसे बोला आता है, अब फॉन्ट में यहाँ फॉन्ट आया ना, फॉन्ट में होना चाहिए तो क्या होगा, ये इस तरीके से नहीं लिखा जाएगा। फॉन्ट में क्या होगा, सिर्फ ऊपर जो है वो चंद्र होगा, बिंदी नहीं होनी चाहिए। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स जो हैं हमें हिंदी टाइपराइटिंग की तरह के साथ में फेस करनी पड़ती हैं। अभी भी हमारे पास कई एक कीबोर्ड, कोई एक कीबोर्ड नहीं है। डायनेमिक फॉन्ट की अनुपलब्धता के कारण हिंदी की ज़्यादातर साइटें खुलती ही नहीं हैं। इसके लिए कीबोर्ड का मानकीकरण करना चाहिए। तो मैंने जैसे बोला कि फॉन्ट को लेकर सबसे ज़्यादा इशू है हिंदी ये पत्रकारिता में, क्योंकि इसमें फॉन्ट अभी भी वो वो अवेलेबल नहीं है जो हमें चाहिए। अब हम आ गए किस पे, पत्रकारीय लेखन पर। अभी तक हम यहाँ पर क्या पढ़ रहे थे, इंटरनेट। अब पत्रकारीय लेखन में जब हम पत्रकारीय क्षेत्र में उतरते हैं तो बहुत विभिन्न तरीके के लेखन कार्य किए जाते हैं, याद रखिएगा, अलग अलग तरीके के। कभी विशेष रिपोर्टिंग करनी है, विशेष लेखन लिखना है, कभी स्तंभ लेखन लिखना है, कभी आपका क्या कहते हैं रिपोर्ट तैयार करनी है, कभी आलेख लिखना है, कभी संपादकीय लिखना है। तो बहुत तरह तरह के लेखन कार्य किए जाते हैं। तो अब हम पढ़ने चाह रहे हैं इसी तरह के पत्रकारीय लेखनों को। हम्म अखबार पाठकों को सूचना देने, उन्हें जागरूक और शिक्षित बनाने तथा उनका मनोरंजन करने का दायित्व निभाते हैं। अखबार में ये सारी चीजें होती हैं। लोकतांत्रिक समाजों में वे एक पहरेदार, शिक्षक और जनमत निर्माता के तौर पर बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो इसीलिए पत्रकारिता को समा जो है वो समाज का चौथा स्तंभ भी कहा जाता है। अपने पाठकों के लिए वे बाहरी दुनिया में खुलने वाली ऐसी खिड़की है जिनके जरिए असंख्य पाठक हर रोज सुबह देश, दुनिया और अपने आस पड़ोस की घटनाओं, समस्याओं, मुद्दों तथा विचारों से अवगत होते हैं। वाकई जब हम अखबार लेते हैं तो ऐसे हम बहुत सारे मुद्दों से परिचित भी होते हैं कि ये ये सारी चीज़ें घट रही हैं, कैसे घट रही हैं, क्या हो रही हैं, हम इन सारी चीज़ों को समझ और जान पाते हैं। अखबार या अन्य समाचार माध्यमों में काम करने वाले पत्रकार अपने पाठकों, दर्शकों और श्रोताओं तक सूचना पहुंचाने के लिए लेखन के विभिन्न रूपों का इस्तेमाल करते हैं। इसे ही पत्रकारीय लेखन कहते हैं। अब हमारा मनोरंजन करना है तो लेखन अलग तरीके से होगा, हमें ज्ञान प्रदान करना है तो हमारा अलग तरीके से होगा, हमें सूचना प्रदान करनी है तो अलग तरीके से लेखन होगा। तो मतलब अब हमारी इन सभी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए अलग-अलग तरीके से लेखन कार्य किया जाता है और इसी को हम बोलते हैं पत्रकारीय लेखन। अब पत्रकारीय लेखन करने के लिए जो पत्रकार होते हैं, पहले अभी हम पत्रकारीय लेखन पे भी आएंगे, जो पत्रकार होते हैं वो तीन तरीके के होते हैं। कितने? तीन तरीके के। पहला है पूर्णकालिक लेखक, सॉरी पूर्णकालिक पत्रकार, दूसरा होता है अंशकालिक पत्रकार और तीसरा होता है फ्रीलांसर यानी कि स्वतंत्र पत्रकार। तो क्या-क्या होते हैं देखिए, इस पे प्रश्न आता है, इवन टिप्पणी भी लिखने को आ सकती है, तो ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आते हैं पूर्णकालिक पत्रकार पे। इस श्रेणी के पत्रकार किसी समाचार संगठन में कर्मचारी होते हैं। इन्हें वेतन, भत्ते एवं अन्य सुविधाएं प्राप्त होती हैं। काम करने वाले नियमित होते हैं, यानी कि आपको डेली सुबह इतने बजे ऑफिस पहुंचना है, महीने के जितने भी दिन हैं, संडे को छोड़ के या छुट्टियों को छोड़ के सारे दिन काम करना है और इतने बजे आपको छुट्टी आना, तो मतलब डेली आपको वहां जाना है, काम करना है। इसे हम नियमित वेतन भोगी पत्रकार कहते हैं। दूसरे आते हैं अंशकालिक। ये क्या होते हैं? इस श्रेणी के पत्रकार किसी समाचार संगठन के लिए एक निश्चित मानदेय पर एक निश्चित समय अवधि के लिए कार्य करते हैं। अब बहुत सारे ऐसे पत्रकार होते हैं जो पत्रकार तो हैं मगर किसी कंपनी या न्यूज़पेपर के साथ बंधे नहीं हैं। तो फिर क्या होता है, इन लोगों को कोई कंपनी फ्री में हायर करती है। जैसे मान लीजिए हमारा जो मेन हेड ऑफिस है अखबार का वो है दिल्ली में। अब घटना घटी कहाँ पर, मान लीजिए झुमरी तलैया में। अब झुमरी तलैया में क्या है, हमारा कोई भी ऑफिस नहीं है, वहाँ हमारा कोई पत्रकार नहीं है, तो वहाँ का जो लोकल पत्रकार होगा उसे हमारी कंपनी हायर करेगी और कहेगी इतना पैसा हम तुम्हें दे रहे हैं और वहाँ जो ये घटना घटी है उसे सारा कवर करके तुम हमें दो। तो वो एक निश्चित मानदेय पर किसी निश्चित समय अवधि के लिए काम करता है, ठीक है। उसे मोना, बोला गया कि एक हफ्ते के लिए तुम्हें इस घटना से एकत्रित जितनी खबरें मुझे हमें देनी है और इसके लिए हम तुम्हें इतना पैसा देंगे। तो ये होते हैं अंशकालिक पत्रकार। फिर आते हैं फ्रीलांसर पत्रकार। इस श्रेणी के पत्रकारों का संबंध किसी विशेष समाचार पत्र से नहीं होता, बल्कि वे भुगतान के आधार पर अलग-अलग समाचार पत्रों के लिए लिखते हैं। अब क्या होता है, एक पत्रकार है जिसका वो बहुत सारी खबरें जगह-जगह एकत्र भी करता है, लेखन कार्य भी अच्छा कर लेता है। तो फिर क्या होता है, उसने बहुत सारी खबरें इकट्ठा करी, लेखन कार्य किया। अब जो है वो एक ही साथ ये सारी चीजें अलग-अलग अखबारों को दे सकता है। बस उसने ये खबर वहां पे दी, उसके लिए पैसा लिया, यहाँ पर दी, उसके लिए पैसा लिया, यहाँ पर दिया, इसके लिए। तो इसको हम बोलते हैं फ्रीलांसर। अब आते हैं साहित्यिक और पत्रकारीय लेखन में अंतर। तो पत्रकारीय लेखन हम कर रहे हैं, तो साहित्यिक लेखन और पत्रकारीय लेखन में क्या अंतर? सबसे पहले आप समझिए साहित्यिक लेखन यानी कि जो हमारी लिटरेचर की बुक्स जो है ना, ये जो हमारी बुक है, आरोह है, वितान है, अंतरा है, अंतराल है, ये हमारी साहित्य रिलेटेड। अब साहित्य में आप बड़े-बड़े लेखकों के द्वारा लिखी गई जो किताबें हैं, जैसे गोदान है, रंगभूमि है और क्या कहते हैं प्रबल है, ये बहुत सारी ऐसी साहित्यिक पत्रिकाएं हैं जो है साहित्यिक लेखन होता है। पत्रकारीय लेखन यानी कि जो हम समाचारों के लिए जो लेखन करते हैं, तो इन दोनों में अंतर क्या है? हम्म? पत्रकारीय लेखन का संबंध तथा दायरा समसामयिक और वास्तविक घटनाओं, समस्याओं तथा मुद्दों से होता है। यह साहित्यिक और सृजनात्मक लेखन कविता अलग से अलग हैं कि इनका रिश्ता तथ्यों से होता है, ना कि कल्पना से। कहानी, उपन्यास आदि ये इस मायने में है। अब यहाँ पर इसका तात्पर्य क्या है, देखिए, पत्रकारीय लेखन जब भी किया जाता है समसामयिक किया जाता है। मान लीजिए कि हम आज लेखन कर रहे हैं तो आज जो घटना घटी है, अगर कल कुछ हुई है या कल होने वाली है तो हम उस बारे में ही लिखेंगे। तथ्यों पर आधारित रहेगी, जो घटनाएं हुई हैं उन पर आधारित रहेगी। लेकिन साहित्यिक जो घटनाएं, जो साहित्यिक लेखन किया जाता है, जिनमें कविताएं हैं, कहानी है, उपन्यास है, ये सारी चीज़ें आती हैं, ये ज़्यादातर काल्पनिक क्षेत्र से संबंधित होती हैं, यानी कि हमारे कल्पना से आधारित होती हैं। तो ये किसी भी समय पर लिखी जा सकती हैं। मान लीजिए आज हम बैठकर लिख रहे हैं तो हम किसी राजा महाराजा की कहानी भी लिख सकते हैं, या हम भविष्य में होने वाली किसी घटना के बारे में भी कोई लेख लिख सकते हैं, तो वो आपका साहित्यिक हो जाता है। लेकिन समसामयिक हमेशा जिस समय में हम हैं उसके आसपास की ही घटना होती है। पत्रकारीय लेखन साहित्यिक और सृजनात्मक लेखन से इस मायने में भी अलग है कि यह अनिवार्य रूप से तत्कालिक और अपने पाठकों की रुचियों एवं ज़रूरतों को ध्यान में रखकर किया जाने वाला लेखन है, जबकि साहित्यिक और सृजनात्मक लेखन में लेखक को काफ़ी छूट होती है। पत्रकारीय लेखन में और क्या कहते हैं और साहित्यिक लेखन में एक और सबसे बड़ा अंतर यह है कि पत्रकारीय लेखन हमेशा पाठकों के रुचि के अनुसार लिखा गया लेख होता है। हमको जो चीज़ें पसंद है, हमारी जो रुचियां हैं, उसके हिसाब से ये लेखन किया जाता है। लेकिन साहित्यिक लेखन जो है वो लेखक की रुचि पर आधारित होता है, वो किस बारे में लिखना चाहता है वो उसी बारे में लिखता है।
अब है पत्रकारीय लेखन के स्मरणीय तथ्य। अब क्या तथ्य हैं जो स्मरणीय हमें याद करने वाले हैं। पहला आते हैं, पत्रकारीय लेखन करने वाले विशाल जन समुदाय के लिए लिखते हैं। किसके लिए? बहुत सारे। अब जाहिर सी बात है वो लिखेंगे तो न्यूज़पेपर ऐसा तो नहीं है कि चार पांच लोगों के पास जरा, वो पूरे सिटी में डिस्ट्रीब्यूट होगा। और कभी-कभी कुछ वो क्या होता है, वो इंटरनेट पे है तो बहुत विश्व के लिए हो जाता है, तो बहुत बड़े जनसमूह के लिए लिखा जाता है, जिसमें पाठक का दायरा और ज्ञान का स्तर विस्तृत होता है। इसके पाठक मजदूर से विद्वान तक होते हैं, यानी कि इसको पढ़ने वाला एक मजदूर भी हो सकता है और एक बहुत बड़ा विद्वान भी होता है। अतः उसकी लेखन शैली और भाषा में क्या बात होनी चाहिए? सरल होना चाहिए, सहज होना चाहिए और रोचक होना चाहिए। अलंकारिक और संस्कृत निष्ठ होने के बजाय आम बोलचाल भाषा होनी चाहिए, यानी उसे बहुत ज़्यादा सजाने की और संस्कृति शब्दों को लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो ऐसे जो लोग हैं उनको समझ में नहीं आएगा। तो इस कंडीशन में हमेशा हमें आम बोलचाल की भाषा का इस्तेमाल करना चाहिए। शब्द सरल और आसानी से समझ में आने होने वाले चाहिए, वाक्य छोटे और सहज होने चाहिए। तो पत्रकारीय लेखन करते समय हमें इन सारी बातों को ध्यान में रखना चाहिए। समाचार लेखन की शैली। अब जब हम जैसे पत्रकारीय लेखन है तो पत्रकारीय लेखन में आपका समाचार लेखन भी आ ही जाता है, भाई वो भी तो पेपर में ही छपता है, तो उसकी शैली कैसी होनी चाहिए। अखबारों में प्रकाशित अधिकांश समाचार एक खास शैली में लिखे जाते हैं। इन समाचारों में किसी भी घटना, समस्या या विचार के सबसे महत्वपूर्ण तथ्य, सूचना या जानकारी को सबसे पहले पैराग्राफ में लिखा जाता है। उसके बाद के पैराग्राफ में उससे कम महत्वपूर्ण सूचना या तथ्य की जानकारी दी जाती है। यह प्रक्रिया तब तक जारी रहती है जब तक समाचार खत्म नहीं होता। तो मतलब जो सबसे इंपॉर्टेंट खबर है वो हम सबसे पहले देते हैं, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम। तो ये कभी-कभी आप कुछ खबरों को देखते हैं वो कई दिनों तक चलती रहती, पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन तक वो अखबार में आती रहती। कारण क्या है, वो जिस सीक्वेंस से घट रही है उस सीक्वेंस से वो खबरें चलती रहती हैं। तो ये प्रक्रिया काफी लंबी भी चल सकती है या एक दिन में भी खत्म हो सकती है। तो इसको हम बोलते हैं उल्टा पिरामिड शैली, जिसे अभी हमने थोड़ी देर पहले आपको समझाया भी था, वो किसी हम बोलते हैं इन्वर्ट पिरामिड शैली। ठीक है, समाचार लेखन की एक विशेष शैली है जिसे उल्टा पिरामिड शैली या invert pyramid style T style कहा जाता है। ठीक है, या टी एस स्टाइल कहते हैं, के नाम से जाना जाता है। यह समाचार लेखन की सबसे लोकप्रिय, उपयोगी और बुनियादी शैली। तो सिर्फ अखबार में ही नहीं, टेलीविजन में, इंटरनेट में, रेडियो में, आ, सब जगह इसी शैली का इस्तेमाल किया जाता है।
यह समाचार लेखन की सबसे लोकप्रिय, उपयोगी और बुनियादी शैली है। यह शैली कहानी तथा कथा लेखन की शैली के ठीक उल्टी है। यानी जैसे हम कहानी लिखते हैं, कहानी में जो चीज़ जैसे हुई उसी आकार में, लेकिन यहाँ पर जो घटना एंड में होने वाली है उसे हम सबसे पहले प्रस्तुत कर देते हैं। इसमें क्लाइमेक्स बिल्कुल आखिर में आता है। किसमें? जब हम कोई कथा वथा लिखते हैं ना, कहानी लिखते हैं, तो क्लाइमेक्स क्या होता है, वो एकदम एंड में आता है। लेकिन इसमें क्या होता है, क्लाइमेक्स सबसे पहले रहता है। इसे उल्टा पिरामिड शैली इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें सबसे महत्वपूर्ण तथ्य या सूचना या क्लाइमेक्स पिरामिड के सबसे निचले उल्टा पिरामिड पिरामिड में हिस्से में नहीं होती, बल्कि इस शैली के लिए पिरामिड को उल्टा कर दिया गया है। इसलिए क्योंकि जो शैली सबसे नीचे आती थी कथा में, कहानी में, उसे क्या किया उन्होंने, उन्होंने ये सोचा कि हम इसको ऊपर लाने की बजाय इस पूरी शैली को ही पलट देते हैं। तो हम सबसे पहले जब कहानी हमारी शुरू होती है तो उसमें इतना कोई इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं दी रहती, फिर धीरे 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 कहानी में इंपॉर्टेंस बढ़ती है और चरमोत्कर्ष बढ़ता है और फाइनल क्लाइमेक्स होता है। तो उन्होंने बोला कि हम क्लाइमेक्स को ऊपर भी अगर ले आते हैं तो क्या होगा, उसके बाद सीधे कम महत्वपूर्ण की चीज़ आ जाएगी। तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, पूरा पूरा पिरामिड ही हम उल्टा कर देते हैं ताकि खबरें घटते हुए क्रम में चलेंगी। हालांकि इस शैली का प्रयोग 19वीं सदी के मध्य में ही शुरू हुआ था, लेकिन इसका विकास अमेरिका में गृहयुद्ध के दौरान हुआ। उस समय संवाददाताओं को अपनी खबरें टेलीग्राफ संदेशों में ज्यों यूं महंगी, अनियमित और दुर्लभ थी। कई बार तकनीकी कारणों से सेवा ठप हो हो किसी घटना की खबर कहानी की तरह विस्तार से लिखने की बजाय संक्षेप में पिरामिड शैली का विकास हुआ। धीरे धीरे लेखन और संपादन की सुविधा के ए मानक यानी कि स्टैंडर्ड शैली बन गई। तो अब क्या हुआ, 19वीं सदी के मध्य में जब अमेरिका में आपका मध्य में जब ये द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था तो उस दौरान घटनाएं बहुत तेजी से घट रही थी और जो शैली उस समय डेवलप थी उस तरीके से खबरें जो हैं वो बहुत जल्दी जल्दी प्रसारित नहीं हो पा रही थी। इतनी जितनी जल्दी जल्दी खबरें आ रही थी उस शैली में लिखने में खबरों को भी बहुत टाइम लग रहा था और इतनी जल्दी वो लोगों तक पहुंच भी नहीं पा रही थी। तब इस शैली को डेवलप किया गया ताकि जितने सीक्वेंस से घटनाएं जितनी जल्दी जिस क्रम में घट रही हैं उतनी जल्दी जल्दी खबरें लिखी जा सकें और लोगों तक पहुंचाई जा सके। तब ये शैली उस समय डेवलप की गई और उसके कई मानक भी डिसाइड कर दिए गए थे। समाचार लेखन और छह ककार। उल्टा पिरामिड शैली में या समाचार लेखन में आपके छह ककार होना बहुत जरूरी है। यानी यानी कि ये छह ककार होते हैं, नॉट प्रकार, ध्यान रखना। ककार इन्हें क्यों बोलते हैं ये भी हम बताते हैं अभी। किसी समाचार को लिखते समय जिन छह सवालों का जवाब देने की कोशिश की जाती है वे ही छह ककार कहलाते हैं। वो क्या है? घटना क्या हुई, किसके साथ हुई, कब हुई, कहाँ हुई, कैसे हुई, क्यों हुई।
तो आप इसमें देख रहे हैं कि जो है ये सभी छह होते हैं, तो यहाँ पर इनको छह ककार बोला जाता है, यानी कि क्या, किसके, कब, कहाँ, कैसे, क्यों, सब में का का लगा है, इसलिए इनको छह ककार बोला जाता है। समझ में आया? तो किसी भी खबर में उल्टा पिरामिड शैली में जो लिखा जाता है उनमें इन छह का हमें जो है विस्तार सारी चीजें बतानी पड़ती है, तभी वो जाकर समाचार बनता है। ये क्या, किसके या कौन, कब, कहाँ, कैसे और क्यों ओ को ही छह ककार कहते हैं। तो इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, छह ककार कहा जाता है। समाचार के मुखड़े यानी इंट्रो, यानी कि पहले पैराग्राफ की शुरुआती दो तीन पंक्तियों में आमतौर पर तीन या चार ककारों का आधार बनाकर लिखी जाती है। यानी कि खबर क्या हुई, कब हुई, कहाँ हुई, कैसे हुई। तो इस तरीके के कुछ जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं ये आपके समाचार लेखन में उल्टा पिरामिड शैली के इंट्रो में दे दिया जाता है। ये चार ककार है, क्या, कौन, कब और कहाँ। इसके बाद समाचार की बॉडी में और समापन के पहले बाकी दो ककारों जैसे कैसे और क्यों का जवाब दिया जाता है। इस तरह छह ककारों के आधार पर समाचार तैयार होता है। इनमें से पहले चार ककार क्या, कौन, कब और कहाँ सूचनात्मक है, यानी कि ये हमें सूचना प्रदान करने का काम करते हैं कि खबर क्या है, कौन है इस खबर के पीछे, कब हुई है और कहाँ हुई है। ये क्या है, ये सूचना दे रहे हैं और, और तथ्यों पर आधारित होते हैं, यानी कि जो सबूत इकट्ठा हुए हैं उनके आधार पर ये सारी सूचना दी जाती है। जबकि बाकी दो ककार कैसे और क्यों ये विवरणात्मक होते हैं, यानी कि ये सचना सचना जो घटना घटी है उसका विवरण प्रस्तुत करते हैं, यानी कि घटना कैसे घटी और क्यों हुई इसका विवरण प्रस्तुत किया जाता है इन दो ककारों के माध्यम से। ये व्याख्यात्मक होते हैं, विश्लेषणात्मक होते हैं, पहलू पर जोर दिया जाता है, यानी कि इन दो के माध्यम से पूरी व्याख्या करी जाती है और खबर का पूरा विश्लेषण करके हमारे सामने प्रस्तुत किया जाता है। अब हम आ गए पत्रकारीय लेखन के। अभी तो हम यहाँ पर क्या पढ़ रहे थे, समाचार लेखन, उल्टा पिरामिड शैली हमने देख ली, पूरा हो गया। अब हम आ जाते हैं दूसरा पत्रकारीय लेखन हमारा अभी तक हमने पढ़ा। हम्म अब हम आ गए फीचर लेखन पे। फीचर ये भी अखबार पे छपता है, ये किस तरीके से लिखा जाता है। समकालीन घटना या किसी भी क्षेत्र विशेष की विशिष्ट जानकारी के सचित्र एवं मोहक विवरण को फीचर कहा जाता है। तो समझ में आया, कोई भी घटना समकालीन उसी समय आसपास में घटित हुई हो, किसी भी क्षेत्र विशेष में विशिष्ट जानकारी के लिए हम उसे लिखें, उसे पिक्चर यानी कि चित्र, सचित्र है और मोहक यानी कि थोड़ा मनोरंजक तरीके से लिखा जाता है, तो वो फीचर कहलाता है। फीचर का मेन उद्देश्य मनोरंजन के साथ हमें जानकारी देना, सूचना देना, ये कार्य होता है। ठीक है, हमें हमारे हमको अवेयर करना, वो भी इंटरेस्टिंग वे से, ये काम फीचर का होता है।
इसमें तथ्यों को मनोरंजक ढंग से प्रस्तुत किया जाता है। इसके संवादों में गहराई होती है। यह सुव्यवस्थित, सृजनात्मक और व आर्धिना है जिसके जिनके उद्देश्य पाठकों को रचना ने व उन के उनकी जितनी उत्सुकता होती है कि मुख्य रूप से मनोरंजन करना होता है। तो सिंपल क्या है, ये सुव्यवस्थित होते हैं, एक व्यवस्था से होते हैं, सृजनात्मक होते हैं, लेखक की खुद अपनी बुद्धि के सृजन के माध्यम से होते हैं। इसका मेन काम जो होता है, इसकी मेन जो रचना होती है, ये पाठकों के अंदर इंटरेस्ट इंटरेस्टिंग वे से उन्हें सारी जानकारी प्रदान करना होता है। फीचर में विस्तार की अपेक्षा नहीं होती है, यानी कि हम इसको अननेसेसरी जो है वो एनलार्ज नहीं कर सकते हैं। इनकी अपनी एक अलग शैली होती है। एक विषय पर लिखा गया फीचर प्रस्तुति विविधता के कारण अलग अंदाज प्रस्तुत करता है। इसमें भूत, वर्तमान तथा भविष्य का समावेश हो सकता है। इसमें मतलब तीनों ही काल लिखे जा सकते हैं, कोई पास्ट की खबर हो सकती है या अभी की खबर हो सकती है या आने वाली किसी बात पर हम कोई अपना मत प्रस्तुत कर सकते हैं। एक विषय पर लिखा गया फीचर व्यवस्था के कारण अलग अलग होता है। इसमें तथ्य, कथन व कल्पना का उपयोग किया जाता है, यानी कि क्या चीज़ें एक्चुअल में हुई हैं, जो कही सुनी बातें हैं या इमेजिनेशन, सारी चीज़ें इसमें हम सम्मिलित कर सकते हैं। फीचर में आंकड़े, फोटो, कार्टून, चार्ट, नक्शे आदि का उपयोग उसे रोचक बना देता है। अगर हम ये सारी चीज़ें इस्तेमाल कर दे तो वो और ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती। भाई भाषा शैली तो इंटरेस्टिंग है ही, लेकिन इन सब चीज़ों को हम अगर ऐड कर दें तो वो और ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती है। फीचर व समाचार में अंतर, अब इन दोनों में अंतर क्या होता है, ठीक है। फीचर में लेखक के पास अपनी राय या दृष्टिकोण व भावनाएं जाहिर करने का अवसर होता है, जबकि समाचार लेखन में वस्तुनिष्ठता और तथ्यों की शुद्धता पर जोर दिया जाता है। फीचर लेखन में क्या चीज़ कैसे प्रस्तुत करनी है ये लेखक की मर्जी होती है, उसे कोई बाध्य नहीं कर सकता। लेकिन समाचार लेखन सम तुरंत समसामयिक घटी घटित घटनाओं पर होती है, तथ्यों पर आधारित होती है। उसे हम लेखक जो भी समाचार को लिख रहा है वो अपनी मर्जी के हिसाब से कोई फेरबदल नहीं कर सकता है। फीचर लेखन में उल्टा पिरामिड शैली का प्रयोग नहीं होता, इसकी शैली कथ्यात्मक होती है। तो फीचर लेखन किस तरीके से लिखा जाता है, जैसे कोई कथा लिखी जाती है उस तरीके से, जबकि समाचार लेखन उल्टा पिरामिड शैली की शैली से लिखा जाता है। फीचर लेखन की भाषा सरल, रूपात्मक और आकर्षक होती है। इसमें हमारे पास छूट होती है कि इसमें हम तरह तरह के शब्दों का, अलंकारिक शब्दों का, बढ़िया शब्दों का इस्तेमाल कर सकें, इस चीज़ की छूट होती है। परंतु समाचार की भाषा सपाट बयानी होती है, यानी कि इसमें हम किसी तरह की अलंकार अलंकारिता, बनावटी कोई भी चीज़ इस्तेमाल नहीं कर सकते। जो बात जैसी है हमें उसी तरीके से प्रस्तुत करनी पड़ती है।
फीचर में शब्दों की अधिकतम सीमा नहीं होती, यानी कि इसमें मैक्सिमम आप, मतलब आपको इतना लिखना है, ये बाउंडेशन नहीं होती। वो लेखन, लेखक के ऊपर है कि वो कितना लंबा फीचर लिख सकता है। कभी वो पचास शब्दों का भी लिख सकता है, सौ शब्दों का लिख सकता है, ढाई सौ का लिख सकता है, पाँच सौ का लिख सकता है, हज़ार शब्दों का लिख सकता है, वो उसकी अपनी मर्जी पर डिपेंड होती है, इसकी कोई सीमा नहीं होती है। ये आमतौर से 200 से लेकर 250 शब्दों तक के हो सकते हैं। कितने? 200 से लेकर 250। मैंने कहा ये लेखक की मर्जी पर होता है कि वो कितने शब्दों का फीचर करना चाहता है। जबकि समाचार पर शब्द सीमा लागू होती है, यानी कि समाचारों पर शब्दों का बाउंडेशन होता है कि नहीं, इतने सीमा तक ही आपको समाचार लेखन करना है, क्योंकि भाई संपादक इसके लिए बाउंड करता है। हुँ? फीचर का विषय कुछ भी हो सकता है, समाचार का नहीं। फीचर का विषय हम कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन समाचार जो घटना घटी है उसी की समाचार बनता है। अब आगे बढ़ जाते हैं, फीचर के प्रकार। अब किस पे आ गए हम? फीचर के प्रकार पे। फीचर कितने प्रकार के हो सकते हैं? समाचार फीचर हो सकता है, घटनापरक फीचर हो सकता है, व्यक्तिपरक फीचर हो सकता है, लोकाभिव्यक्ति फीचर हो सकता है, सांस्कृतिक फीचर, साहित्यिक फीचर, विश्लेषण फीचर और विज्ञान फीचर। तो करीबन आठ तरह के फीचर जो है इस तरीके के क्षेत्र में लिखे जा सकते हैं। अब फीचर लेखन संबंधी मुख्य बातें, कुछ बातों को जान लें जो फीचर से संबंधित है। फीचर को सजीव बनाने के लिए उस विषय से जुड़े लोगों की मौजूदगी जरूरी होती है। ठीक है, जब फीचर को हम अगर सजीव बनाना चाहते हैं कि हाँ ये एक्चुअल में घटी घटना है, तो उससे जुड़े लोगों की मौजूदगी हमें फीचर में दिखानी पड़ती है। तो ये हम कैसे दिखा सकते हैं? उन लोगों से साक्षात कर करके उनसे कुछ बातें हम जान सकते हैं और उसे हम फीचर में शामिल कर सकते हैं। फीचर के कथ्य को पात्रों के माध्यम से बताना चाहिए, यानी कि फीचर में हम क्या चीज़ बताना चाह रहे हैं तो उस फीचर में जो भी पात्र हैं उनके संवादों के माध्यम से आप वो सारा कथ्य बता सकते हैं। अंदाज ऐसा हो कि पाठक यह महसूस करे कि वे घटनाओं में खुद देख और सुन रहा है। तो लिखने का तरीका ऐसा होना चाहिए कि जैसे पाठक है वो खुद उस फीचर के अंदर मौजूद है, उसे ये चीज़ का एहसास होना चाहिए। फीचर मनोरंजक व सूचनात्मक होना चाहिए, यानी कि इंटरेस्टिंग तो होना चाहिए लेकिन साथ ही साथ सूचना प्रदान करने वाला भी होना चाहिए। फीचर शोध रिपोर्ट नहीं है, यानी कि हमने कोई खोजबीन करी है, कोई चीज़ जानी है, उसके बारे में कोई रिपोर्ट नहीं होती है। फीचर जो होता है किसी एक घटना की हम बहुत सारी पहलुओं से समझ लेते हैं, फिर उसको हम लेखक अपनी मर्जी के हिसाब से बनाकर प्रस्तुत करता है, मगर वो इंटरेस्टिंग वे होता है, ये ध्यान रखिएगा।
इसे किसी बैठक या सभा के कार्रवाई विवरण की तरह नहीं लिखा जाना चाहिए, जिसे हम मिनट्स बोलते हैं उसकी तरह ये प्रस्तुत नहीं किया जाता है। फीचर का कोई ना कोई उद्देश्य होना चाहिए, किस उद्देश्य से ये प्रस्तुत किया गया है वो होना चाहिए। उस उद्देश्य के इर्द गिर्द सभी प्रासंगिक सूचनाएं, तथ्य और विचार गुथे होने चाहिए। तो यानी कि जो उद्देश्य है उसी के आसपास सारी चीजें उस फीचर में मौजूद रहनी चाहिए। फीचर तथ्यों, सूचनाओं और विचारों पर आधारित कथ्यात्मक विवरण और विश्लेषण है। फीचर लेखन का कोई निश्चित ढांचा या फॉर्मूला नहीं होता है। इसे कहीं से भी अर्थात प्रारंभ, मध्य और अंत से शुरू तक किया जा सकता है। कोई इसका मेथड नहीं है, वो लेखक की मर्जी पर डिपेंड होता है। फीचर का हर पैराग्राफ अपने पहले के पैराग्राफ के सहज तरीके से जुड़ा होना चाहिए तथा उसमें प्रारंभ से अंत तक प्रवाह व गति होनी चाहिए। ना हो कि चीजें बीच में ब्रेक होती दिखाई पड़े, एक फ्लो के अंदर सारी चीजें लिखी होनी चाहिए। पैराग्राफ छोटे होने चाहिए तथा एक पैराग्राफ में एक पहलू पर ही फोकस करना चाहिए। बहुत ज़रूरी है, अगर एक ही हम पैराग्राफ में बहुत सारी चीज़ों को अगर हम फोकस करते चले जाएंगे तब परेशानी आएगी। तो कोशिश करिए एक में हम एक पैराग्राफ में एक ही बात कहें। तो इस तरीके से हमारा फीचर खत्म हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। रिपोर्ट। रिपोर्ट समाचार पत्र, रेडियो, टेलीविजन की एक विशेष विधा है। याद रखिए कि रिपोर्ट हम सिर्फ समाचार पत्र में नहीं पढ़ते हैं, ये आपका रेडियो में भी टेलीकास्ट होता है, टेलीविज़न पे भी दिखाई जाती है। तो इसकी ये एक अलग तरह की विधा रहती है जो तीनों पर ही चलती है। इसके माध्यम से किसी घटना, समारोह या आंखों देखे किसी अन्य कार्यक्रम की रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है। चूँकि दूरदर्शन दृश्य एवं श्रव्य दोनों ही उद्देश्य पूरा करने वाला माध्यम है, अतः इसके लिए आंखों देखी घटना की रिपोर्ट तैयार की जाती है। यानी कि आप अब देखिए, जो जैसा माध्यम है उसको लिए, जैसे आ, समाचार है वो मुद्रित माध्यम है तो उसको हम सिर्फ पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर हम ये कहें कि आपका क्या कहते हैं टीवी के लिए है तो वो दृश्य और श्रव्य दोनों माध्यम है। रेडियो पे आ जाए तो वो सिर्फ श्रव्य माध्यम है। तो यहाँ पर रिपोर्ट तीनों माध्यम के लिए हो रही है, लेकिन तीनों में क्या है अलग अलग तरीके से होगा, क्योंकि तीनों को, एक को पढ़ा जाता है, एक को सुना जाता है, एक को सुना और पढ़ा दोनों जाता है। तो उस कंडीशन में लिखने के तरीकों में फ़र्क आएगा। जबकि रेडियो के लिए केवल सुनने योग्य रिपोर्ट तैयार करने का काम चल चल जाता है। कभी संचालक द्वारा दी जा रही कार्यवाही का विवरण देखकर ही उसे रिपोर्ट का आधार बनाकर रिपोर्ट तैयार कर ली जाती है। तो टीवी में क्या करता है कि हमें दृश्य देने हैं और साथ में उसी, मतलब हमने ऐसा देखा, हमने ऐसा सुना, इन जैसे शब्दों का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, रेडियो में सुना जैसे और आपके समाचार में पढ़ा जैसे शब्दों का इस्तेमाल होता है।
अब आते हैं रिपोर्ट की विशेषताएं क्या रहती हैं। रिपोर्ट की पहली मुख्य विशेषता उसकी संक्षिप्तता होती है। देखिए, रिपोर्ट किसी चीज़ को एनालाइज करके सिर्फ उसके कंक्लूजन को पेश करना, मतलब जो चीज़ें जैसी घटित हैं उसको हम शॉर्ट में देते हैं और कंक्लूजन पे पहुंच जाते हैं। तो इसलिए ये बहुत संक्षिप्त होनी चाहिए, ये नहीं कि घटना जितनी लंबी उतनी लंबी हम तैयार करें। रिपोर्ट का मतलब ये है कि हम किसी भी चीज़ को संक्षिप्त में देख कर पढ़ रहे हैं। संक्षिप्त रिपोर्ट को ही लोग पढ़ पाते हैं, ज़्यादा विस्तृत रिपोर्ट पढ़ी नहीं जाती, अतः उसे तैयार करना उद्देश्यहीन हो जाता है। रिपोर्ट की दूसरी मुख्य विशेषता उसकी निष्पक्षता है, यानी कि वो किसी भी पक्ष में नहीं रहती, वो दोनों ही पक्षों की बात करेगी और दोनों ही पक्ष की जहां अच्छी अच्छाई बताएगी, बुराई बताएगी, वो किसी भी एक पक्ष की तरफ वो झुकती नहीं है। रिपोर्ट को प्रभावशाली बनाने के लिए निष्पक्ष रिपोर्ट तैयार करनी चाहिए। रिपोर्ट की तीसरी मुख्य विशेषता उसकी सत्यता है, यानी कि उसके अंदर जो कुछ है वो सब कुछ सच होना चाहिए, जैसे घटना में घटित हुआ है वैसा ही। इस तथ्य से रहित रिपोर्ट अप्रासंगिक और निर्दोष हो जाती है, यानी कि अगर कोई रिपोर्ट सत्यता पर आधारित नहीं है तो ऐसी रिपोर्ट को कोई पढ़ना या देखना नहीं चाहता है। असत्य रिपोर्ट पर ना कोई विश्वास करता है, ना कोई पढ़ना पसंद करता है। रिपोर्ट की अगली विशेषता उसकी पूर्णता है, यानी कि उसमें सब कुछ चीज़ें आ जाएं, जो भी जिस भी चीज़ पे हम रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं वो सब कुछ उसके अंदर आ जाए। आधी अधूरी रिपोर्ट से रिपोर्टर को का ना उद्देश्य पूरा होता है और ना वह पाठकों की समझ में आती है। रिपोर्ट की अगली विशेषता उसका संतुलित होना है, यानी कि संतुलन, बैलेंस, बैलेंस जिसको बोलते हैं, अर्थात इसे सभी पक्षों को समान महत्व देते हुए तैयार करना चाहिए। हम जब भी रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं तो हमें ऐसा नहीं है कि हम एक पक्ष के बारे में तो बहुत कुछ बता रहे हैं मगर दूसरे पक्ष के बारे में हम कोई चीज़ बता नहीं रहे हैं, तो ये गलत है। हम जितना एक पक्ष के बारे में बता रहे हैं उतना ही हमें दूसरे पक्ष के बारे में भी बताना है, तो यही आपका क्या कहलाता है, बैलेंस। तो ये रही आपकी रिपोर्ट की विशेषताएं। अब हम आ जाते हैं विशेष रिपोर्ट के प्रकार पे। किस पे आते हैं? विशेष रिपोर्ट के प्रकार पे। विशेष रिपोर्ट कई प्रकार की होती है। यहाँ पर है खोजी यानी कि investigative report, in depth report, विश्लेषणात्मक रिपोर्ट, विवरणात्मक रिपोर्ट। अब इनको ध्यान से देखिएगा, इन पे आप पर लघुत्तरीय प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं, इन पर टिप्पणियां भी आ सकती हैं, इनको आपको दोनों को कंपेयर यानी कि अंतर भी पूछा जा सकता है। तो इन जो आपकी चार रिपोर्ट्स दी गई हैं, चारों तरह की रिपोर्ट्स को अच्छे से देखिएगा। सबसे पहले खोजी या इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट है। इस प्रकार की रिपोर्ट में रिपोर्टर मौलिक शोध और छानबीन के जरिए ऐसी सूचनाएं या तथ्य सामने लाता है जो सार्वजनिक तौर पर पहले से उपलब्ध नहीं थी। खोजी रिपोर्ट का इस्तेमाल आमतौर पर भ्रष्टाचार, अनियमितताओं और गड़बड़ियों को उजागर करने के लिए किया जाता है। जैसे कि नाम से ही पता है कि कोई चीज़ ऐसी जो जनता के सामने उजागर नहीं है और हमसे छिपाई जा रही है, कारण क्या है? क्योंकि उसमें कुछ गलत है। तो ऐसी चीज़ों को, ऐसे मुद्दों को रिपोर्टर जो है खोजता है, बीनता है, सारी चीज़ों के बारे में पता करता है, उस पर एक रिपोर्ट तैयार करता है और पब्लिश करा देता है। तो मोस्टली जो ये है, ये ऐसी चीज़ें होती हैं जिनके बारे में पब्लिक को कुछ भी अंदाज़ा नहीं होता है कि इस तरह का कोई भी घोटाला या भ्रष्टाचार किया गया है। अब ये रिपोर्ट्स के लिए पत्रकार को मेहनत भी बहुत करनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि ये जाहिर सी बात है, अगर भ्रष्टाचार हो रहा है या घोटाला हो रहा है तो ये क्या चीज़ें हैं, इन बड़ी बड़ी पार्टियों द्वारा किया जाता है और इनको हाइड करके रखा जाता है। तो इस कंडीशन में ये क्या होती है, ये रिपोर्ट्स किस पे मोस्टली बनती है, भ्रष्टाचार है, कोई अनियमितता है, यानी कि कुछ गलत किया गया है, कुछ गड़बड़ियाँ की गई हैं, कुछ हेरफेर किया गया है, तो उन पर ही ये रिपोर्ट तैयार की जाती है। तो इसे खोजी रिपोर्ट कहते हैं। फिर आते हैं इन डेप्थ रिपोर्ट। इस प्रकार की रिपोर्ट में सार्वजनिक तौर पर उपलब्ध तथ्यों, सूचनाओं और आंकड़ों की गहरी छानबीन की जाती है और उसके आधार पर किसी घटना, समस्या या मुद्दे से जुड़े महत्वपूर्ण पहलुओं को सामने लाया जाता है। अब क्या है, कोई ऐसा मुद्दा है जो सभी के सामने सार्वजनिक है, हम सभी उसको देख रहे हैं, हम वो देख रहे हैं जो हमें दिखाया जा रहा है, लेकिन पत्रकार लोग इस चीज़ पर यकीन नहीं करते। जो दिखाया जा रहा है सरकार द्वारा या किसी भी कंपनी के द्वारा, वो उनके अंदर घुसते हैं। अब उसके अंदर घुसने के बाद किसी पहलू में उन्हें गड़बड़ी दिखी, कुछ गलत दिखा, तब पत्रकार उसके बारे में पूरी चीज़ समझता है, जो लिखता है, रिपोर्ट तैयार करता है और जनता के सामने उसे उजागर कर देता है। खोजी रिपोर्ट में हमसे कोई चीज़ छिपाई गई होती है, उसे पत्रकार निकाल के लेके आता है। लेकिन इन डेप्थ रिपोर्ट में हमारे पास क्या रहता है, वो मुद्दा हमारे सामने रहता है, लेकिन उसमें भी कई ऐसी हेर फेर होती है जो हमसे हाइड करता है सरकार, तो वो चीज़ निकाल के लाता है। तो इन डेप्थ रिपोर्ट का मतलब होता है जो रिपोर्ट हमारे सामने प्रस्तुत की गई है, जो चीज़ बताई जा रही है, उसकी गहराई में जाकर, उसके तल में जाकर सारी चीज़ों को खोज कर लाना। हम्म? फिर आते हैं विश्लेषणात्मक रिपोर्ट। किसी तरह की रिपोर्ट, इस तरह की रिपोर्ट में पत्रकार किसी विशेष विषय पर विशेषज्ञता हासिल करता है और आंकड़ों को एकत्रित करके लोगों को उन घटनाओं की पहचान कराता है जो स्पष्ट नहीं है। विश्लेषणात्मक रिपोर्ट वो रिपोर्ट होती हैं जिस पे पत्रकार को विशेष महारत हासिल होती है। अब यहाँ पर जो आप किसी भी सब्जेक्ट को लेकर कोई ने किसी पत, कोई ऐसा पत्रकार है जिसने उस सब्जेक्ट से रिलेटेड अच्छी खासी पढ़ाई लिखाई करी है, डिग्री हासिल करी हुई है, तो वो उस विषय को लेकर क्या होता है, अच्छी महारत रखता है। तो उस विषय पर वो अब उसने विशेषज्ञता प्राप्त कर ली है, उसने तो अब उस विषय पर वो कोई भी रिपोर्ट उस मुद्दे से भारत में कोई भी रिपोर्ट तैयार करके हमारे सामने प्रस्तुत करता है। ठीक है, वही चीज़ दी उन्होंने, विशेष विषय पर विशेषज्ञता हासिल करता है। ये कौन हासिल करता है? रिपोर्टर हासिल करता है और आंकड़ों को एकत्रित करता है। विशेषज्ञता हासिल कर ली, अब उस विषय में भारत पे जो कोई भी चीज़ें हैं उन पर वो आंकड़े एकत्र करेगा और वो हमारे सामने उन सारे तथ्यों को रखेगा। अब ये ज़रूरी नहीं है कि ये गलत आंकड़े हों, हो सकता है वो आंकड़े बहुत अच्छे हों और जो हमारे सामने उजागर नहीं किए गए हों, क्योंकि इस विषय पर किसी ने विशेषज्ञता ली ही नहीं है। अब चूंकि उसने विशेषज्ञता ली है तो वो सारी चीज़ें हमारे सामने उजागर कर देगा। अब आते हैं यहाँ पर विवरणात्मक रिपोर्ट। ये क्या है देखिए, इस तरह की रिपोर्ट में किसी घटना या समस्या के विस्तृत और बारीक विवरण को प्रस्तुत करने की कोशिश की जाती है। विभिन्न प्रकार के विशेष रिपोर्टरों को समाचार लेखन की उल्टा पिरामिड शैली में ही लिखा जाता है, लेकिन कई बार ऐसे रिपोर्टरों को फीचर शैली में भी लिखा जाता है। तो विवरणात्मक रिपोर्ट होता है कि यहाँ पर किसी विषय या किसी मुद्दे का पूरा विवरण प्रस्तुत करना, ठीक है, उसको कहते हैं विवरणात्मक रिपोर्ट। तो मोस्टली ये विवरणात्मक रिपोर्ट जो है वो समाचार लेखन की तरह उल्टा पिरामिड शैली में लिखी जाती है, लेकिन कभी-कभी कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं जिनको हम फीचर शैली में भी लिख सकते हैं। चूँकि ऐसी रिपोर्ट सामान्य समाचारों की तुलना में बड़ी और विस्तृत होती है, क्योंकि जब रिपोर्ट है तो जाहिर सी बात है जो हम समाचार लिख रहे हैं वो तो छोटे होते हैं, तो इसलिए उन्हें उल्टा पिरामिड शैली में लिखना आसान होता है। लेकिन जब हम रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं तो रिपोर्ट तो समाचार से बहुत बड़ी होती है, तो उसको समाचार शैली के अंदर बांधना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, इसीलिए उसे फीचर शैली में भी लिख दिया जाता है। इसीलिए पाठकों की रुचि बनाए रखने के लिए कई बार उल्टा पिरामिड शैली और फीचर दोनों शैलियों को मिलाकर इस्तेमाल करते हैं। यानी कि इस तरह की रिपोर्ट शुरू कैसे होंगी आपकी उल्टा पिरामिड शैली से, लेकिन वो दूसरे ही पैराग्राफ से फीचर शैली के अंतर्गत आ जाती है। रिपोर्ट बहुत विस्तृत और बड़ी हो तो श्रृंखलाबद्ध करके कई दिनों तक किस्तों में छापा भी जा सकता है। कभी-कभी कोई रिपोर्ट्स ऐसी होती है, कोई मुद्दे ऐसे होते हैं कि एक बार में उसको नहीं तैयार किया जाता, तब इनकी सीरीज शुरू कर दी जाती है। यानी कि आप इसका फर्स्ट पार्ट आज देखेंगे, सेकंड कल, थर्ड फोर्थ, तो इस तरीके से वो कई दिनों तक प्रकाशित होती है। विशेष रिपोर्ट की भाषा सरल, सहज, आम बोलचाल की होनी चाहिए, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ पर चार तरह की रिपोर्ट जी थी वो हम बता दी। अब रिपोर्ट लेखन की विशेषताएं, रिपोर्ट लेखन की विशेषताएं क्या होती हैं? रिपोर्ट लेखन की भाषा सरल और सहज होनी चाहिए, उसमें संक्षिप्तता का गुण भी होना चाहिए, जैसा कि अभी हमने पढ़ा था। किसी एक विषय पर विचार प्रधान एवं गद्य प्रधान अभिव्यक्ति को, ओ अच्छा यहाँ पर अब ये तो मैंने आपको, सॉरी एकदम से मैं आ गई फ्लो में, मैंने ध्यान नहीं दिया। विशेष रिपोर्ट, ये रिपोर्ट की विशेषताएं तो हमने आपको पहले ही क्लियर कर दी थी, आपने यहाँ देखी थी।
ये रिपोर्ट की विशेषताएं थी जिनमें संक्षिप्तता, उसके बाद दूसरी विशेषता उसकी निष्पक्षता थी, तीसरी विशेषता उसकी सत्यता थी और उसके बाद उसकी चौथी विशेषता पूर्णता थी, फिर उसके बाद उसकी विशेषता थी संतुलित होना। तो ये पांच विशेषताएं थी जिन्हें मैंने आपको पहले क्लियर कर दिया। तो रिपोर्ट हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम आ चुके हैं आलेख पे। आलेख क्या होता है, ठीक है, याद रखिए ये सारी चीज़ें पहले एग्जाम में लिखने के लिए भी आती थी, यानी कि आपको एक टॉपिक दे दिया उस पर आलेख लिखिए, एक टॉपिक दे दिया उस पर रिपोर्ट तैयार करिए, एक टॉपिक दे दिया उस पर फीचर लिखिए। लेकिन अब इस तरीके के क्वेश्चंस नहीं आते हैं, अब इन्हीं टॉपिक्स पे आपके क्वेश्चन बन गए हैं, ठीक है। तो वो कुछ इस तरीके से पूछा जाता है, आलेख किसे कहते हैं, इसकी क्या विशेषताएं होती हैं, कितने तरह के आलेख लिखे जाते हैं, या रिपोर्ट कितने तरीके तैयार की जा सकती है, तो इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसीलिए इनकी जो मैं आपको ये समझा रही हूँ ये सारी चीज़ें डिटेल में समझ लीजिए ताकि आप इनको आसानी से लिख सकें। हुँ? अब हम आ गए आलेख पे। किसी एक विषय पर विचार प्रधान एवं गद्य प्रधान अभिव्यक्ति को आलेख कहा जाता है। विचार प्रधान, जहां पर लेखक के विचारों की प्रधानता होती है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर क्या चीज़ घटी उससे मतलब नहीं है, उस जिस टॉपिक पे लेखक लिख रहा है उसके विचारों की महत्ता होती है और ये गद्य विधा में लिखी जाती है। आलेख वस्तुतः एक प्रकार के लेख होते हैं जो अधिकतर संपादकीय पृष्ठ पर ही प्रकाशित होते हैं। तो संपादकीय पृष्ठ से आप सभी अच्छी तरह वाकिफ हैं, जहां पर आप आ, क्या कहते हैं, संपादक के नाम पत्र वगैरह प्रस्तुत किए जाते हैं, तो उसी पेज पे स्तंभ, आलेख सभी प्रकाशित होते हैं। इसका संपादकीय से कोई संबंध नहीं है। ये लेख किसी भी क्षेत्र से संबंधित हो सकते हैं, जैसे खेल, समाज, राजनीति, अर्थ, फिल्म। इसमें सूचनाओं का होना अनिवार्य है। तो आलेख वस्तुतः क्या होता है, इसकी लिखने की कोई विशेष शैली नहीं होती है कि ये कथ्यात्मक तौर पे लिखा जाएगा या विवरणात्मक तौर पर लिखा जाएगा। इसके लिखने की शैली जो है वो लेखक के ऊपर डिपेंड होती है कि वो अपने विचारों को किस तरीके से बांधना ज़्यादा पसंद करता है। और ये आलेख के मुद्दे बहुत ज़्यादा हैं, कुछ मेन मुद्दे हैं जो यहाँ हमने दे दिए हैं, खेल, समाज, राजनीति, अर्थ, फिल्म आदि पे। लेकिन ये सारे जब लिखे जाएंगे तो उसमें जब भी हम आलेख तैयार करते हैं तो जनता को उसकी सूचनाएं देना हमारा परम कर्तव्य हो जाता है। आलेख के मुख्य अंग, जब आलेख हम तैयार करते हैं तो इसके अंग कौन-कौन से होते हैं। आलेख का मुख्य अंग है भूमिका, विषय का प्रतिपादन, तुलनात्मक चर्चा व निष्कर्ष। तो ये चार पार्ट रहते हैं जिन पार्ट में हम आलेख तैयार करते हैं। तो सबसे पहले आती है हमारी भूमिका। सर्वप्रथम शीर्षक के अनुकूल भूमिका लिखी जाती है। ये बहुत लंबी ना होकर संक्षेप में होनी चाहिए। देखिए आजकल का समय ऐसा है कि लोग ज़्यादा पढ़ना नहीं चाहते, समय नहीं है या इतनी एकाग्रता की कमी हो चुकी है, लोगों के अंदर धीरज कम हो चुका है।
तो जो भी हम लिखित कार्य, चाहे रिपोर्ट हो, फीचर हो, आलेख हो, इन्हें हमें बहुत ज़्यादा विस्तृत नहीं लिखना चाहिए। तो जब इनको विस्तृत नहीं लिखेंगे तो इनके अंग भी स्वतः ही छोटे हो जाते हैं। तो भूमिका क्या बताई उन्होंने कि संक्षेप में होनी चाहिए। विषय के प्रतिपादन में विषय का वर्गीकरण आकार, रूप और क्षेत्र से हो। अब जिस भी विषय पर हम वो आलेख तैयार कर रहे हैं उसको हम कई पार्टों में बांट देंगे, कैसा है उसका आकार, रूप और क्षेत्र के बारे में। कोई भी विषय है, अब हमने पहले भूमिका लिखी, भूमिका के बाद हम क्या आ गए, विषय पर आ गए, विषय के प्रतिपादन पे। जिस विषय पर लिख रहे हैं उस विषय को हमें पूरी तरीके से जनता के सामने रखना है। अब जाहिर सी बात है उस विषय का वर्गीकरण आप ही कर सकते हैं कि हम कितने भागों में बांटकर विषय एक को हम यहाँ पर क्लियर कर सकते हैं। तो जो भी विषय है उसको हम अगर एक या दो पार्ट में बांट लें तो फिर एक एक पैराग्राफ में उसको लिखना आसान हो जाता है। इसमें विषय का क्रमिक विकास किया जाता है। विषय में तारतम्यता और क्रमबद्धता आवश्यक होती है। यानी कि जब आप लिख रहे हैं तो विषय में हमने जाहिर सी बात है, मान लीजिए कोई एक विषय है उसमें चार चीज़ें, जैसे हमने खेल पे लिखा, खेल पे अगर हमने आलेख तैयार किया, क्रिकेट पे लिया, तो क्रिकेट का प्रारंभ होता है, पहले पहले एक टीम खेलती है, शुरू में अच्छा खेलती है, उस जो पहली टीम खेल रही है तो उसमें एक टीम क्या मतलब पहला जो हाफ होता है तो दो टीम है, मान लीजिए इंडिया ऑस्ट्रेलिया है, तो इंडिया ऑस्ट्रेलिया अगर टीम खेल रही है तो पहले इंडिया बैटिंग कर रही है और ऑस्ट्रेलिया बॉलिंग कर रही है। तो पहले भाग को यानी कि जो हमारा विषय का प्रतिपादन हुआ तो उसे हमने दो पार्ट में बांटा, first half and second half. अब फर्स्ट हाफ को भी दो पार्ट में बांट देंगे, जिसमें हम इंडिया की क्रिकेट की बैटिंग के बारे में बात करेंगे, दूसरी तरफ ही हम ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग के बारे में बात करेंगे। उसी तरह सेकेंड हाफ को भी हम इसी तरीके से बांट देंगे। सेकेंड हाफ में हम ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करेगी और इंडिया बॉलिंग करेगी, वो दो पार्ट में बट जाएगा। फिर उसके बाद उसी विषय का जब हम आपको क्या कहते हैं वर्गीकरण कर रहे हैं तो उसमें एक चीज़ और आएगी कंक्लूजन्स पे, यानी कि एंड में जीता कौन और उसके क्या कारण रहे, ये सारी चीज़ें समझ में आया। तो कोई भी विषय है, आप जिस भी विषय पर लिख रहे हो उसका वर्गीकरण आप उसी हिसाब से करो तो लिखना आसान हो जाता है। अब इसमें अब इन्होंने क्या चीज़ बोली, तारतम्यता होनी चाहिए, यानी कि एक फ्लो होना चाहिए और जिस क्रम से वो घटना घट रही है उस क्रम को ही फॉलो करना चाहिए। तुलनात्मक चर्चा में विषय वस्तु का तुलनात्मक विश्लेषण किया जाता है, यानी कि आप अगर मान लीजिए हम कोई आलेख ऐसा तैयार कर रहे हैं जिसमें हम कंपेयर कर रहे हैं तो हमेशा ध्यान रखना कि उसके लिखने का तरीका अलग हो जाएगा। एक लेख रहता है, आलेख जो है सिंपल अगर लेख है तो हम उसको आपको बता रहे हैं कैसा है, और अगर हम तुलनात्मक कर रहे हैं तो कंपेयर करते समय वो सिर्फ दो पार्ट में बटेगा उसका विषय। अंत में विषय का निष्कर्ष प्रस्तुत किया जाता है। तो ये रह गए आपके आलेख के मुख्य अंग। अब हम आ जाते हैं आलेख रचना के संबंध में प्रमुख बातें, यानी कि जब हमें आलेख लिखना है तो उसके संबंध में हमें क्या-क्या बातें याद रखनी होंगी। लेख लिखने से पूर्व विषय का चिंतन मनन करके विषय वस्तु का विश्लेषण करना चाहिए, यानी कि जब आप आलेख तैयार करने जा रहे हो तो उससे पहले आप विषय के बारे में अच्छे से सोच लो, समझ लो, जान लो, सारी चीज़ें एकत्र कर लो, फिर उसे लिखना शुरू करो। विषय वस्तु से संबंधित आंकड़ों व उदाहरणों का उपयुक्त संग्रह होना चाहिए। जब अंदर आप विषय का विस्तार करेंगे तो वहाँ पर आप बहुत सारी चीज़ों को लिखेंगे तो उनके आंकड़े आपके पास इकट्ठा होने चाहिए, क्योंकि तभी वो आलेख सही तरीके से सत्यता पर टिकेगा। लेख में श्रृंखलाबद्धता होनी चाहिए। जिस तरीके जिस भी आलेख पे लिख रहे हो उसमें हर एक चीज़ श्रृंखला से आनी चाहिए। ये नहीं कि पहले क्रिकेट टीम मैच जीत गई भारत, उसके बाद आप लिख रहे हो कि भारत ने बैटिंग करी फिर ऑस्ट्रेलिया ने बैटिंग करी, नहीं। पहले अगर भारत बैटिंग कर रहा है तो भारत बैटिंग करेगा, ऑस्ट्रेलिया बॉलिंग करेगा, फिर भारत जो है बॉलिंग करेगा और ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करेगी, उसके बाद जिस भी टीम को जीतना है वो जीतेगा। तो वो एक श्रृंखला होनी चाहिए, क्रमबद्धता होनी चाहिए, उसी हिसाब से लिखेंगे। लेख की भाषा सरल, बोधगम्य व रोचक होनी चाहिए। वाक्य बहुत बड़े नहीं होने चाहिए। एक परिच्छेद में एक ही भाव व्यक्त हो, यानी कि जब हम आलेख तैयार करें तो वो कई पैराग्राफ में बटा रहता है। तो परिच्छेद मतलब पैराग्राफ, तो जाहिर सी बात है एक पैराग्राफ में आप एक ही बात को व्यक्त करने की कोशिश करिए। ऐसा नहीं है कि आप कई सारी बातों को एक ही पैराग्राफ में भरने की कोशिश कर रहे हैं। लेख की प्रस्तावना व समापन को रोचकता होनी चाहिए, यानी कि जब आप उसका स्टार्टिंग यानी भूमिका लिख रहे हो और उसकी एंडिंग कर रहे हो तो वो इंटरेस्टिंग होना चाहिए, तभी पढ़ने वाला व्यक्ति उस पूरे आलेख को पढ़ने में इंटरेस्ट लेगा। विरोधाभास, दोहरापन, असंतुलन, तथ्यों और असंदिग्धता आदि से बचना चाहिए। आलेख लिखते समय अगर हमारे ही विचारों में विरोधाभास है, हमें ही नहीं समझ कि ये सही है या यही गलत है, तो ये चीज़ हमारे लेखन में साफ तौर से परिलक्षित हो जाएगी। इसलिए हमेशा अपने आप को क्लियर करते हुए तब आलेख में चलिए। हमें दोहरापन नहीं दिखाना, असंतुलन नहीं, असंतुलन नहीं रखना है, आलेख को कोई ऐसे मोड़ पर नहीं छोड़ना है जिससे वो हमें अधूरा लगे। हुँ? अब हम आ गए विचारपरक लेखन पे, ठीक है। अब ये हमारे देखिए पत्रकारीय लेखन सारे चल रहे हैं तो बहुत ध्यान से देखिएगा। अब हम आए विचारपरक लेखन पे। अखबारों में समाचार और फीचर के अलावा विचारपरक सामग्री का भी प्रकाशन होता है। कई अखबारों की पहचान उनके वैचारिक रुझान से होती है। इस तरह के अखबारों में प्रकाशित होने वाले विचारपरक लेख लेखन से उस अखबार की छवि बनती है। अखबारों में संपादकीय पृष्ठ पर प्रकाशित होने वाले संपादकीय अग्रलेख, लेख, टिप्पणियां इसी विचारपरक पत्रकारीय लेखन की श्रेणी में आता है। तो यानी कि कभी-कभी क्या होता है, कोई लेखक या कोई ऐसा एक कॉलम है जो एक लेखक को अलॉट कर दिया जाता है संपाद-, संपाद-, सॉरी, संपादकीय लेखन पृष्ठ पे, कि यहाँ पर आपको डेली अपने विचार प्रस्तुत करने हैं। तो कभी-कभी उनका आलेख जनता द्वारा जो है वो बहुत पसंद किया जाता है। वहाँ पर लेखक को पूरी तरीके से स्वतंत्रता होती है, वो किस टॉपिक पे लिखना चाहता है, किस तरह से लिखना चाहता है, वो अपने विचारों को व्यक्त करता है। तो संपादकीय लेखन किसी एक लेखक के विचारों पे, और कभी-कभी क्या होता है, कोई-कोई अखबार जो है वो अपने उसी पत्रकारीय विचारपरक लेखन के कारण ही बहुत फेमस भी हो जाता है। तो इसमें हमने जैसे बताया कि इसमें कुछ भी हो सकता है, अग्रलेख, लेख, टिप्पणियाँ कोई भी हैं जो विचारपरीय पत्रकारीय लेखन के अंतर्गत आ जाएंगी। इसके अलावा विभिन्न विषयों के विशेषज्ञों व वरिष्ठ पत्रकारों के स्तंभ यानी कॉलम भी विचारपरक लेखन के तहत आते हैं। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि स्तंभ लेखन भी होता है। तो उसी स्तंभ का तात्पर्य क्या होता है, एक पिलर यानी कि खंबा जिसको हम बोलते हैं, उसे संस्कृत में स्तंभ बोला जाता है। तो यहाँ पर स्तंभ का तात्पर्य है कि एक पर्टिकुलर कॉलम एक लेखक को अलॉट कर दिया गया है कि डेली आपका एक कुछ ना कुछ इस पेपर में छपना है। तो वो पर्टिकुलर एक स्तंभ है, यानी कि वो एक जगह खड़ा हुआ है, टिका हुआ है, इस जगह से वो कहीं नहीं हिलेगा और इसमें उसी लेखक के ही जो है लेख या विचार जाएंगे। हम्म, तो वो क्या कहलाता है आपका स्तंभ। उस पर्टिकुलर कॉलम के लिए लिखना ही स्तंभ लेखन कहलाता है। कुछ अखबारों के संपादकीय पृष्ठ के सामने ऑप एड पृष्ठ भी विचार परक लेखन, टिप्पणियों और स्तंभ प्रकाशित करते हैं। तो कभी-कभी क्या हमने जैसे बताया कि संपादकीय पृष्ठ में ये सारी चीज़ें, स्तंभ लेखन, विचारपरक लेखन, आपके आलेख, फीचर, रिपोर्ट्स, ये सारी छपती हैं। लेकिन संपादकीय लेखन में जो संपादकीय पृष्ठ होता है कभी-कभी उसमें इतनी जगह नहीं होती है। तो इस कारण से क्या होता है, संपादकीय पृष्ठ के सामने वाला एक पृष्ठ होता है जिसको हम बोलते हैं ऑप एड पृष्ठ। तो उस पे भी आपके संपादकीय लेखन आ सकते हैं, स्तंभ आ सकते हैं, आलेख आ सकते हैं, विचारपरक लेखन आ सकते हैं, वो भी उस पर छापे जा सकते हैं। तो मोस्टली अखबारों में उसमें ही छापे जाते हैं। अब आ गए स्तंभ लेखन। अभी मैंने हमने बात करी ना स्तंभ लेखन पे, तो वही चीज़ें आ गई। स्तंभ लेखन भी विचार परक लेखन का एक प्रमुख रूप है। तो विचार परक लेखन का ही एक रूप होता है। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जैसे विचार परक लेखन जो है वो पर्टिकुलर एक लेखक द्वारा ही उसकी प्रस्तुतिकरण होती है, तो स्तंभ लेखन भी एक पृष्ठ पर एक परमानेंट कॉलम होता है जो एक लेखक को अलॉट कर दिया जाता है कि इसमें आपको लिखना है। कुछ महत्वपूर्ण लेखक अपने खास वैचारिक रुझान के लिए जाने जाते हैं। उनकी अपनी एक लेखन शैली भी विकसित हो जाती है। ऐसे लेखकों को लोकप्रियता को देखकर अखबार उन्हें नियमित स्तंभ लिखने का जिम्मा दे देते हैं। स्तंभ का विषय चुनना और उसमें अपने विचार व्यक्त करना करने की स्तंभ लेखक को पूरी छूट होती है। यानी कि आप उसमें किस विषय में लिखना चाहते हैं, किस तरीके से लिखना चाहते हैं, कौन सी शैली में लिखना चाहते हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो लेखक के ऊपर छोड़ दी जाती हैं।
स्तंभ के लेखक के विचार अभिव्यक्त होते हैं। यही कारण है कि स्तंभ अपने लेखकों के नाम पर जाने और पसंद किए जाते हैं। तो मोस्टली क्या होता है, स्तंभ किसके नाम से जाने जाते हैं, उन लेखकों के नाम से जाने जाते हैं। कुछ स्तंभ इतने लोकप्रिय होते हैं कि अखबार उनके कारण भी पहचाने जाते हैं। जो मैंने अभी आपको बोला ना, कभी-कभी स्तंभ इतने फेमस हो जाते हैं कि वो स्तंभ के नाम से ही लेखक अखबार पहचाने जाने लगते हैं। अब आ गए हम साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू। ये भी एक पत्रकारीय लेखन का स्वरूप है। हमें सभी को पता है कि जितना भी लेखन है उन सब का रॉ मटेरियल हमें साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू से ही प्राप्त होता है। चाहे कोई समाचार हो, चाहे कुछ भी हो, इन सब का रॉ मटेरियल हमें साक्षात्कार से ही मिलता है। समाचार माध्यमों में साक्षात्कार का बहुत महत्व है, यानी कि इंटरव्यू का। पत्रकार एक तरह से साक्षात्कार के जरिए ही समाचार फीचर, विशेष रिपोर्ट और अन्य कई तरह के पत्रकारीय लेखन के लिए कच्चा माल इकट्ठा करता है। तो हमने बताया ना, रॉ मटेरियल जो यानी कि कच्चा माल हमें साक्षात्कार से ही प्राप्त होता है। पत्रकारीय साक्षात्कार और सामान्य बातचीतों में यह फर्क होता है कि साक्षात्कार में एक पत्रकार किसी अन्य व्यक्ति से तथ्य, उसकी राय और भावनाएं जानने के लिए सवाल पूछता है। मतलब जैसे हम मान लीजिए पत्रकार है तो हम किसी से हम उसकी राय, उसका जीवन शैली, ये सारी जानने के लिए उससे हम क्या करते हैं, साक्षात्कार करते हैं। साक्षात्कार का एक स्पष्ट मकसद और ढांचा होता है। एक सफल साक्षात्कार के लिए उसके पास ना सिर्फ ज्ञान होना चाहिए बल्कि आप में संवेदनशीलता, कूटनीति, धैर्य और साहस जैसे गुण भी होने चाहिए। मान लीजिए अगर हम इंटरव्यू ले रहे हैं तो हमारे अंदर जब वो व्यक्ति अपने जीवन के बारे में, अपने अनुभवों के बारे में अपनी राय बता रहा है, तो हमारे अंदर इतनी संवेदनशीलता होनी चाहिए कि मैं उसको समझ सकूं, उसकी प्रॉब्लम्स को, उसके तकलीफ़ को, उसकी भावनाओं को संवेदन समझ सकूं। तो इतनी संवेदनशीलता मेरे अंदर होनी चाहिए। कूटनीति होनी चाहिए। कूटनीति का मतलब अगर उसने कोई भी हमको जवाब दिया है, ऐसा जवाब जिसमें हम पलटकर जवाब फिर से सवाल एक हम पूछ सकें। हम्म धैर्य होना चाहिए, यानी कि सामने वाला जाहिर सी बात है अब जब आप अपने बारे में बताएगा तो आराम से बताएगा, तो इतना पेशेंस हमारे अंदर होना चाहिए सुनने के लिए और वेट करने के लिए। साहस जैसे गुण होने चाहिए। अब साहस क्यों होना चाहिए? कभी-कभी किसी की लाइफ में कुछ ऐसा घटित हो जाता है कि अगर हमारे अंदर हिम्मत नहीं है तो शायद उसे हम सुन भी ना पाएँ। हम्म? तो वो साहस भी होना चाहिए। कभी-कभी बहुत बड़े लोगों का इंटरव्यू लेने के लिए भी हमें बहुत जद्दोजहद करनी पड़ती है, तो उतना साहस हमारे अंदर होना चाहिए।
सफल और अच्छा साक्षात्कार कैसे लिखें, यानी कि एक अच्छा इंटरव्यू किस तरीके से लिखा जा सकता है। एक अच्छे और सफल साक्षात्कार के लिए निम्नलिखित बातें आवश्यक हैं। जिस विषय पर और जिस व्यक्ति के साथ साक्षात्कार करने आप जा रहे हैं उसके बारे में आपके पास पर्याप्त जानकारी होनी चाहिए। यानी कि ऐसा नहीं है कि हम सीधे उठे और उस व्यक्ति से जाकर हमने इंटरव्यू लेना शुरू कर दिया। अब हम जिससे भी इंटरव्यू लेने जा रहे हैं पहले हम उसे उसकी सारी जानकारी हमें प्राप्त कर लेनी है कि वो किस कार्य क्षेत्र में है, कैसा है, क्या है, उसका अपना लाइफ कैसी है। हो सकता है कुछ ऐसा हमें पता चल जाए अगर हम जानकारी लेते जिस पे हम उससे सवाल पूछ सकते हैं। तो इसलिए उसकी हमें पूरी जानकारी एकत्र करके ही उससे इंटरव्यू लेने के लिए जाना चाहिए। आप साक्षात्कार से क्या निष्कर्ष निकालना चाहते हैं इसके बारे में स्पष्ट रहना बहुत ज़रूरी है। जब हम इंटरव्यू ले लेंगे तो हमें उसे किस नतीजे पर पहुंचाना है ये पॉइंट हमारे मुंह में, मतलब हमारे दिमाग में एकदम क्लियर होना चाहिए। आपके वे सवाल पूछने चाहिए जो किसी अखबार के एक आम पाठक के मन में हो सकते हैं। यानी कि हमें हमेशा उन सवालों को पूछना चाहिए जो एक पाठक जान, जिसके जवाब जानने के लिए एक पाठक बहुत इच्छुक हो कि आखिर जैसे मान लीजिए हम किसी अगर सेलिब्रिटी से किसी से हम इंटरव्यू ले रहे हैं तो उसकी अपनी पर्सनल लाइफ में क्या चीज़ें चल रही हैं, उसका फैमिली लाइफ कैसी है, इन सारी चीज़ों के बारे में एक पाठक जानने के लिए बहुत उत्सुक रहता है। तो हमें ऐसे सवाल पहले तैयार कर लेने चाहिए जिन्हें एक पाठक जानना चाहता है। हुँ? साक्षात्कार को अगर रिकॉर्ड करना संभव हो तो बेहतर है। साक्षात्कार के दौरान आप नोट्स लेते रहें, लेकिन अगर ऐसा संभव ना हो तो साक्षात्कार को लिखते समय आप दो में से भी एक तरीका अपना सकते हैं। इन्होंने क्या बताया कि अगर पॉसिबल हो तो आप साक्षात्कार को रिकॉर्ड कर सकते हो, रिकॉर्ड नहीं करो तो इसे एक नोट्स वे में भी लिख सकते हो क्योंकि क्वेश्चन आपके पास पहले से ही तैयार है। या तो आप दोनों तरीके ले सकते हो या आप अगर जो भी पॉसिबल हो वो तरीका अपना सकते हैं। एक आप साक्षात्कार को सवाल और फिर जवाब के रूप में लिख सकते हैं या फिर एक आलेख के रूप में भी लिख सकते हैं। यानी कि दो तरीके से लिखा जा सकता है, question then answer, question then answer. जैसे आप क्वेश्चन पूछ रहे हो पहले क्वेश्चन लिखो फिर आंसर लिखो। दूसरा है क्या है, उसे आप सिर्फ एक पैराग्राफ में लिखते जाओ, बाद में आप उसे फेयर करके क्वेश्चन आंसर्स में तब्दील कर सकते हैं। तो ये दो तरीके हम इंटरव्यू लेने के कर सकते हैं। अब आ गए हम संपादकीय पर। संपादकीय एक पृष्ठ होता है, उसी में उस समाचार में काम करने वाले संपादक और सह संपादकों के भी कुछ विचार प्रस्तुत किए जाते हैं, जिसे हम संपादकीय कहते हैं। क्या है देखिए, संपादकीय का समाचार पत्र के लिए बहुत महत्व होता है क्योंकि इसे उस पत, उस समाचार की आवाज़ भी, समाचार पत्र की आवाज़ भी कहा जाता है। संपादकीय को किसी समाचार पत्र की आवाज़ माना जाता है। यह एक निश्चित पृष्ठ पर छपता है, यानी कि ये सिर्फ संपादकीय पृष्ठ पर ही छपेगा, ध्यान रखिए। यह अंश समाचार पत्र को पठनीय और अविश्वसनीय बनाता है, यानी कि जिसे कोई भुला ना सके। संपादकीय से ही समाचार पत्र की अच्छाइयाँ एवं बुराइयाँ आ का निर्धारण होता है, यानी कि बेसिकली उसकी गुणवत्ता, वो पेपर किस तरीके का है, क्या थॉट रखता है, ये गुणवत्ता पाठकों के सामने निकल कर आती है। समाचार पत्र के लिए इसकी महत्ता सर्वोपरि है। विशेष लेखन से एक ओर समाचार पत्र में विविधता आती है तो दूसरी ओर उसका कलेवर व्यापक होता है। वास्तव में पाठक अपनी व्यापक रुचियों के कारण साहित्य, विज्ञान, खेल, सिनेमा आदि विविध क्षेत्रों से जुड़ी खबरें पढ़ना चाहता है। इसीलिए समाचार पत्रों में विशेष लेखन के माध्यम से निरंतर और विशेष जानकारी देना आवश्यक होता है। तो यहाँ पर दो चीज़ें हमने बताई, एक संपादकीय बताया और दूसरा एक विशेष लेखन बताया जो कि समाचार पत्र में छपता है। विशेष लेखन का अर्थ है किसी खास विषय पर सामान्य लेखन से हट कर किया गया लेखन। तो समझ में आया विशेष लेखन का तात्पर्य क्या होता है, सामान्य विषय से हटकर लिखा गया। अब इसमें जाहिर सी बात है जो विषय एक इनिशियल होता है, जैसे कोई घटना घटी, सपोज कोई भी घटना घट रही है या कोई भी चीज़ हो रही है, तो तुरंत क्या है ना, उस पर जो एक रिपोर्टिंग का कार्य होता है वो क्या करता है, बीट रिपोर्टर उस पर तुरंत ही अपनी रिपोर्टिंग दे देगा। लेकिन जब विशेष रिपोर्ट तैयार करते हैं तो इसे जो है वो विशेष संवाददाता ही तैयार करता है, क्योंकि उसे उस मटेरियल के बारे में, उस विषय के बारे में पूरी जानकारी होती है। जब वो पूरी जानकारी एकत्र कर लेता है तब वो उस विशेष रिपोर्ट को लिखता है। तो ये सामान्य लेखन से हटकर किया गया लेखन होता है। अधिकांश समाचारों और पत्रिकाओं के अलावा टीवी और रेडियो चैनलों में विशेष लेखन के लिए अलग डेस्क होता है। ठीक है, अलग से एक डेस्क बनाया जाता है जहां पर सिर्फ विशेष लेखन का कार्य किया जाता है और उस विशेष डेस्क पर काम करने वाले पत्रकारों का समूह भी अलग होता है। जैसे समाचार पत्रों और अन्य माध्यमों में बिजनेस यानी कि कारोबार और व्यापार का अलग डेस्क है, यानी कि इसमें मोस्टली क्या है, बीट के अकॉर्डिंग अलग अलग डेस्क होती है। इसी तरह खेल और खबरों के और फीचर के लिए खेल डेस्क अलग होता है। इन डेस्कों का काम करने वाले उपसंपादकों और संवाददाताओं की अपेक्षा की जाती है कि संबंधित विषय या क्षेत्र से उनकी विशेषज्ञता हो। तो सिंपल है, मान लीजिए कि एक जो है राजनीति संबंधी डेस्क है, एक खेल संबंधी डेस्क है, एक क्राइम संबंधी डेस्क है, एक आपका फिल्म जगत से संबंधित डेस्क है। तो इन सभी डेस्कों पर अलग अलग काम करेंगे, जिनमें आपके रिपोर्टर भी रहेंगे, संवाददाता भी रहेंगे, विशेष संवाददाता भी रहेंगे। सब अपने अपने क्षेत्रों में, यानी कि उनसे उम्मीद की जाती है इस क्षेत्र में उन्हें थोड़ी महारत हासिल हो, ताकि वो जहां एक सामान्य रिपोर्ट लिखने के लिए सिर्फ रिपोर्टर काम करे, वहीं विशेष संवाददाता उस पर विशेष प्रकार की रिपोर्ट भी तैयार करने के लिए सक्षम हो। तो हर क्षेत्र में हर तरह के रिपोर्टर्स का होना ज़रूरी होता है।
अब हम आ जाते हैं कहाँ पर, खबरें भी कई तरह की होती हैं, राजनीतिक, आर्थिक, अपराध, खेल, फिल्म, कृषि, कानून, विज्ञान या किसी भी और विषय से जुड़ी हुई। संवाददाताओं के बीच काम विभाजन आमतौर पर उनकी दिलचस्पी और ज्ञान को ध्यान में रखते हुए किया जाता है। मीडिया की भाषा में इसे बीट कहते हैं। यानी कि मान लीजिए मैं एक पत्रकार हूँ और अगर मैं पत्रकारिता के क्षेत्र में जाती हूँ तो मेरा इंटरेस्ट किस क्षेत्र में है, मेरी नॉलेज किस क्षेत्र में है, मुझे वही क्षेत्र दिया जाएगा रिपोर्टिंग के लिए और वो कहलाती है मेरी बीट। यानी कि रिपोर्टर या संवाददाता की रुचि के अनुसार उसे कार्य क्षेत्र प्रदान करना ही उसकी बीट कहलाता है। एक संवाददाता की बीट अगर अपराध है तो इसका अर्थ यह है कि उसका कार्य क्षेत्र उस अपने शहर या क्षेत्र में घटने वाली आपराधिक घटनाओं की रिपोर्टिंग करना है। अखबार की ओर से वह इसकी रिपोर्टिंग के लिए जिम्मेदार और जवाबदेह भी होता है। अगर वो रिपोर्टिंग कर रहा है तो इसमें कुछ भी अगर होता है तो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उसी व्यक्ति के लिए होगी जो व्यक्ति बीट रिपोर्टिंग का काम कर रहा है। अब आते हैं बीट रिपोर्टिंग के लिए तैयारी। अब जब ये बीट रिपोर्टिंग करी जा रही है तो उसके लिए तैयारियां क्या करनी पड़ती हैं। तो बीट रिपोर्टिंग यानी कि उस जो उस क्षेत्र में कार्य कर रहा है उसे क्या-क्या तैयारियां करनी पड़ेंगी। बीट रिपोर्टिंग के लिए एक पत्रकार को काफ़ी तैयारी करनी पड़ती है। उदाहरण के तौर पर जो पत्रकार राजनीति में दिलचस्पी रखते हैं या किसी खास राजनीतिक पार्टी को कवर करते हैं। अब क्या होता है ना, मान लीजिए अगर राजनीति की डेस्क पे कोई रिपोर्टर है तो वो एक रिपोर्टर थोड़ी ना होगा, उस पर उस क्षेत्र में काम करने वाले कम से कम चार पांच रिपोर्टर होंगे। तो कोई एक पार्टी कवर करेगा, कोई दूसरी पार्टी करेगा, कोई तीसरी पार्टी करेगा, जो कोई चौथी पार्टी करेगा। तो इस तरीके से वो ए, एक ही बीट पे काम कर रहे हैं, लेकिन उस बीट पे भी उन्होंने अपनी अलग अलग पार्टीज अपने अपने क्षेत्र को डिवाइड कर रखा है। उसमें समय, अब यहाँ पर क्या है, राजनीतिक पार्टी को कवर करते हैं, उन्हें पता होना चाहिए कि उस पार्टी का इतिहास क्या रहा। मान लीजिए मैं अगर बीट रिपोर्टिंग कर रही हूँ और मैं एक खास पार्टी को कवर कर रही हूँ तो मुझे ये पता होना चाहिए कि उस पार्टी का पास्ट क्या रहा है, उसकी हिस्ट्री क्या है, उसने समय समय पर क्या हुआ है, आज क्या चल रहा है, पार्टी के सिद्धांत या नीतियाँ क्या हैं, उसके पदाधिकारी कौन हैं और उसकी पृष्ठभूमि क्या है, बाकी पार्टियों से उस पार्टी के रिश्ते कैसे हैं और उसमें आपस में क्या फ़र्क है, उसके अधि अधिवेशनों में क्या क्या होता है, उस पार्टी की कमियां और खूबियां क्या हैं, आदि आदि। यानी कि सिर्फ ये नहीं है कि पार्टी ने जो निश्चय निर्णय लिए वही आप प्रकाशित कर दो, आपको पास्ट से लेकर प्रेजेंट से लेकर फ्यूचर तक और उनके अंदर घट रही सारी बातों की खबर आपको होनी चाहिए। तो एक बीट रिपोर्टिंग के लिए आपको इतनी सारी तैयारियाँ करनी पड़ती हैं।
पत्रकार को उस पार्टी के भीतर गहराई तक अपने संपर्क भी बनाने चाहिए। ये नहीं कि हम सिर्फ खबर कर रहे हैं, जब हम उस पार्टी को कवर कर रहे हैं तो उस पार्टी में जो बहुत ही दिग्गज लोग हैं उनसे हमें अपने जान पहचान भी बनानी पड़ती है। ता क्यों बनानी पड़ती है? क्योंकि अंदर अगर कोई ऐसा निर्णय हो रहा है या कुछ घट रहा है तो उन व्यक्तियों द्वारा हम उन सारी चीज़ों का पता कर सकते हैं। और खबर हासिल करने के नए नए स्रोत विकसित करने चाहिए। यानी कि उस पार्टी के अंदर, भाई पार्टी आके खुद आपको थोड़ी ना बताएगी हम ये करने वाले, आपको खबर अंदर से निकालनी पड़ेगी। इसलिए वहाँ उसके अंदर आपको बहुत सारे विश्वसनीय संबंध बनाने पड़ते हैं ताकि आप खबर वहाँ से निकाल सकें। किसी भी स्रोत या सूत्र पर आंख मूंद कर भरोसा नहीं करना चाहिए। किसी ने आपको अगर खबर दे दी है, आप उस पर आंख बंद करके कर लो काम, ये आपको नहीं करना है। आपको क्या करना है, जो खबर मिली है पहले उसको परखना है, जांचना है, फिर उसे अखबार में छपवाना है। जानकारी की पुष्टि कई अन्य स्रोतों के जरिए भी करनी चाहिए, तभी वह उस बारे में विशेषज्ञता हासिल कर सकता है और उसकी रिपोर्ट या खबर विश्वसनीय मानी जाती है। तो मतलब जब आपकी आपको जो खबर मिली है पहले आप उसे जब पुष्ट कर लोगे और फिर अखबार में छापोगे तब आपको एक विश्वसनीय रिपोर्टर समझा जाएगा, क्योंकि आपने जो खबर निकाली वो एक्चुअल में सही थी। अब है बीट रिपोर्टिंग और विशेषीकृत रिपोर्टिंग में अंतर। हमने दोनों तरह की रिपोर्टिंग देख ली, बीट रिपोर्टिंग और विशेषीकृत रिपोर्टिंग, ठीक है। अब इसमें अंतर को समझिए। अभी हमने विशेष रिपोर्ट लेखिंग देखी थी, अब बीट रिपोर्टिंग भी देख ली। अब इसमें अंतर ध्यान दीजिएगा क्योंकि ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो मोस्टली आता है, किसी ना किसी रूप में आएगा, तो वो उसको आप देखिएगा। बीट रिपोर्टिंग और विशेषीकृत रिपोर्टिंग के बीच सबसे महत्वपूर्ण अंतर यह है कि अपनी बीट की रिपोर्टिंग के लिए संवाददाता में उस क्षेत्र के बारे में जानकारी और दिलचस्पी का होना पर्याप्त है। यानी कि अगर मुझे सिर्फ जानकारी होनी चाहिए और मुझे इंटरेस्ट होना चाहिए। मान लीजिए मुझे क्राइम में है, तो क्राइम कितने कितने तरीके से लोग करते हैं इसके बारे में मैंने जब बहुत प्यारे से पढ़ा होगा, एक क्रिमिनल क्या कर सकता है ये हमें पता होगा, और मेरा इंटरेस्ट भी होना चाहिए, दो चीज़ें। इसके अलावा एक बीट रिपोर्टर को आमतौर पर अपनी बीट से जुड़ी सामान्य खबरें ही लिखनी पड़ती हैं। यानी कि उस जगह पर इस व्यक्ति ने मर्डर कर दिया, फिर उस मर्डर, वो मर्डर हुआ, ये सारी चीज़ें हुई, इस वक्त हुआ, इतने लोग उसके घर में थे, ये एक सामान्य रिपोर्ट तैयार करनी होती है। बीट रिपोर्टर में सिर्फ इतना ही करना होता है। लेकिन विशेषीकृत रिपोर्टिंग का तात्पर्य यह है कि आप सामान्य खबरों से आगे बढ़कर उस विशेष क्षेत्र या विशेष विषय से जुड़ी घटनाओं, मुद्दों, समस्याओं और बारीकी से विश्लेषण करें और पाठकों के लिए उसका अर्थ स्पष्ट करने की कोशिश करें। तो बीट रिपोर्टिंग का तात्पर्य, आप लोगों ने एक बहुत रिसेंटली कहाँ का केस है मुझे याद नहीं आ रहा है ठीक से, लेकिन एक घर के बहुत सारे लोगों ने सुसाइड कर लिया था। आई थिंक 10 से 11 मेंबर्स थे, उन्होंने सुसाइड कर लिया।
तो अब इस खबर को जिसने छापा, वो मतलब जिस न्यूज़ पेपर ने छापा, उसकी बीट थी क्राइम, ठीक है। तो वो वहाँ पहुँचा, उसने सारी चीज़ें देखी कि इस तरीके से सबने सुसाइड किया हुआ है, घर के ग्यारह के ग्यारह मेंबर मर चुके हैं, इतने लड़के हैं, इतनी लड़कियाँ हैं, इतने बच्चे हैं, इतने बूढ़े हैं, हमने लिखकर वो एक रिपोर्ट तैयार कर दी कि इतना एक कितने कैसे हैंग हुआ है, सब कुछ करके एक रिपोर्ट तैयार करी और उसे छपवा दिया। तो वो एक सामान्य रिपोर्टिंग थी। लेकिन विशेषीकृत रिपोर्टिंग में क्या होगा, अब वो व्यक्ति वहाँ जाएगा, जब क्राइम हुआ तो उस पर तो सारी एनालाइज होकर वो सारी रिपोर्ट छप गई। अब वो उसके पीछे जाता है, उसके पीछे वो जाएगा कि आखिर इन लोगों ने ये कार्य किया क्यों, कौन सा ऐसा मेंबर था जिन्होंने इन लोगों को फोर्स किया कि तुम ऐसा काम करो। फिर उसके पीछे जाएगा क्योंकि कोई साधु महात्मा है उन्होंने इनको भड़काया, या कोई अंधविश्वास था, या कोई रिचुअल था, इसके थ्रू इन लोगों ने ये काम किया, कोई या ढोंगी था, कोई तांत्रिक था, इस तरीके से पता करेगा। फिर उस तांत्रिक के पास जाएगा, उसके बारे में पता करेगा कि उसने ऐसा क्यों करवाया, या परिवार का कोई मेंबर ने इनको फोर्स किया तो वो परिवार के मेंबर ने ऐसा क्यों किया, उसके पीछे उसका क्या मकसद था। तो ये सारी चीज़ों की जानकारी एकत्र करके और उस पर रिपोर्ट करना विशेषीकृत रिपोर्टिंग कहलाएगा। तो मतलब एक इनिशियल, यानी कहते हैं ना जैसे पानी है, पानी की सतह की जान, एक सतह की होती है, एक गहराई में पानी होता है। तो जो सतह की जानकारी देगा वो आपका क्या कहलाएगा, बीट रिपोर्टिंग। लेकिन जो गहराई तक जाएगा और सारे चीज़ों को खोज कर लाएगा वो कहलाता है विशेषीकृत रिपोर्टिंग। हम्म और पाठकों को समझाता भी है, उसके लिखने का तरीका ऐसा रहेगा कि वो पहले तो पूरी जानकारी देगा और फिर आपको ये चीज़ समझाएगा भी कि ये घटी कैसे। विशेष लेखन के अंतर्गत रिपोर्टिंग के अलावा उस विषय या क्षेत्र क्षेत्र विशेष पर फीचर, टिप्पणी, साक्षात्कार, लेख, समीक्षा और स्तंभ लेखन भी आता है। तो विशेष रिपोर्टिंग के अंदर ये नहीं होता जो घटना घटी वो, विशेष रिपोर्टर स्तंभ भी लिख सकता है, वो फीचर भी लिख सकता है, टिप्पणी भी लिख सकता है, साक्षात्कार भी ले सकता है, लेख भी दे सकता है, समीक्षा भी कर सकता है, वो ये सारे कार्य कर सकता है। इस तरह का विशेष लेखन समाचार पत्र या पत्रिका में काम करने वाले पत्रकार से लेकर फ्रीलांसर यानी स्वतंत्र पत्रकार या लेखक तक सभी कर सकते हैं। तो विशेष रिपोर्टिंग का काम सिर्फ उस अखबार में काम करने वाले रिपोर्टर्स नहीं करते, ये फ्रीलांसर कर सकते हैं, ये कार्य कोई लेखक भी कर सकता है। शर्त यह है कि विशेष लेखन के इच्छुक पत्रकार या स्वतंत्र लेखक को उस विषय में निपुण होना चाहिए। यानी कि आ, सिर्फ शर्त यही है कि उसे पूरी विशेषज्ञता हासिल होनी चाहिए, पूरी जानकारी होनी चाहिए उस विषय में। मतलब यह है कि किसी भी क्षेत्र पर विशेष लेखन करने के लिए ज़रूरी है कि उस क्षेत्र के बारे में आपको ज़्यादा से ज़्यादा पता हो, उसकी ताज़ी से ताज़ी सूचना आपके पास हो, आप उसके बारे में लगातार पढ़ते हों, जानकारियां और तथ्य इकट्ठा करते हों और उस क्षेत्र से जुड़े लोगों से लगातार मिलते हों।
इस तरह अखबारों और पत्र पत्रिकाओं में किसी खास विषय पर लेख या स्तंभ लिखने वाले कई बार पेशेवर पत्रकार ना होकर उस विषय के जानकार या विशेषज्ञ भी होते हैं। आप लोग देखेंगे ना, कभी-कभी आप खेल विषय पे देखिए, मशहूर क्रिकेट क्रिकेटर्स के भी लेख आते हैं, जिसमें सुनील गावस्कर हैं, कपिल देव हैं, इन सब के लेख भी आते हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि ये पत्रकार ही हों, उन सब के क्षेत्रों के अपने के विशेषज्ञ हो सकते हैं या उन क्षेत्रों में काम करने वाले बहुत से लोग भी हैं जो राइटर्स हैं, वो भी अपने लेख लिख सकते हैं। जैसे मंदिरा बेदी को के भी कई लेख हैं जो उन्होंने खेल संबंध में लिखे हैं। जैसे रक्षा, विज्ञान, विदेश नीति, कृषि या ऐसे किसी क्षेत्र में कई वर्षों से काम कर रहा कोई प्रोफेशनल इसके बारे में बेहतर तरीके से लिख सकता है। जैसे मैंने अभी, आप जैसे रक्षा विशेषज्ञ हैं तो किसी ने रक्षा विशेषज्ञ के पद पर कार्य किया होगा तो वो अंदर की सारी जानकारियाँ रखता है, सारे विषयों के बारे में जानता है, तो वो उस बारे में अच्छी आपको जानकारी दे सकता है, समीक्षा दे सकता है, एनालाइज कर सकता है सारी चीज़ों को, क्योंकि उसके पास इस क्षेत्र का वर्षों का अनुभव होता है। वह इसकी बारीकियां समझता है और उसके पास विश्लेषण करने की क्षमता भी होती है। हो सकता है उसके लिखने की शैली सामान्य पत्रकारों के ई तरह ना हो, लेकिन जानकारी और अंतर्दृष्टि में अंतर्दृष्टि में के मामले में उसका लेखन पाठकों के लिए लाभदायक होगा। मतलब लेखन शैली हो सकता है फ़र्क हो, लेकिन जो वो इन्फॉर्मेशन देगा, जो वो नॉलेज हमें प्रोवाइड करेगा, वो बेस्ट होगी। उदाहरण के तौर पर हम खेलों में हर्षा भोसले, जय जसदेव सिंह और नरोत्तम पुरी का नाम ले सकते हैं। ये पिछले 40 सालों से हॉकी से लेकर क्रिकेट तक और ओलंपिक से लेकर एशियाई खेलों तक की कमेंट्री करते हैं। तो इन लोगों ने इस क्षेत्र में कार्यरत रहे हैं, इसलिए इस क्षेत्र के बारे में वो अच्छी जानकारी रखते हैं, इसलिए ये इस क्षेत्र के विशेषज्ञ हो गए। अगर ये इस पे लेख लिखेंगे, बताएंगे, तो ये आपका क्या कहलाएगा, विशेष रिपोर्टिंग। अब आते हैं विशेष लेखन की भाषा शैली। अब ये जो विशेष लेखन की हमने बात तो कर ली, इसकी भाषा शैली किस तरीके की होनी चाहिए। जैसे हमने बताया कि उस क्षेत्र के लोग उसमें काम करते हैं तो वो जो प्रोफेशनल लेखक होते हैं उनसे अलग होती, क्योंकि उनकी शैली कोई ऐसी डेवलप नहीं होती। तो अब आपको यही बताया जाएगा कि ये जो विशेष लेखन होता है इसकी भाषा शैली किस तरीके की होनी चाहिए। विशेष लेखन का संबंध जिन विषयों और क्षेत्रों से है उनमें से अधिकांश क्षेत्र तकनीकी रूप से जटिल हैं और उनसे जुड़ी घटनाओं और मुद्दों को समझना आम पाठकों के लिए कठिन हो जाता है। जाहिर सी बात है, मान लीजिए अगर हम रक्षा क्षेत्र में हैं या व्यापार क्षेत्र में बात करें, शेयर मार्केट के क्षेत्र में बात करें, तो उसकी जो तकनीकी नॉलेज होती है वो शायद हमको इतनी नहीं है। हमको सतही नॉलेज है मगर डीपली सारी चीज़ें हमको नहीं पता होती। अगर हमारे सामने ऐसे ही प्रस्तुत कर दिया जाए तो शायद हम समझ ही ना पाएँ कि ये बोल क्या रहा है, समझा क्या रहा है, है ना। तो अब इस कंडीशन में जो लेखक है उसके ऊपर बहुत जिम्मेदारी हो जाती है कि वो सारी तकनीकी जानकारी पाठकों को ऐसे बताए ताकि पाठक हर एक चीज़ के बारे में समझ सके।
इसीलिए इन क्षेत्रों में विशेष लेखन की ज़रूरत पड़ती है। यानी कि जब हम तकनीकी अंदर सारी चीज़ें जानते ही नहीं है तब इसकी विशेष, क्योंकि विशेषज्ञता जिनको पता है वो ही इस बारे में बता सकते हैं, जिससे पाठकों को समझने में मुश्किल ना हो। विशेष लेखन की भाषा और शैली कई मामलों में सामान्य लेखन से अलग होती है। उनके बीच सबसे एक बुनियादी फर्क यह होता है कि हर क्षेत्र विशेष की अपनी विशेष तकनीकी शब्दावली होती है। बात सही है। अब जैसे हमने आपको पहले भी पढ़ते समय हम लोगों ने ये पढ़ा है, जैसे तेजड़िए है, ये सारी चीज़ें जो इन्फॉर्मेशन होती है ना, अब जैसे तेजड़िया है, उतार है, चढ़ाव है, गिरावट है, ये सब कहाँ आती है? ये व्यापार क्षेत्र में आती है। हम्म ओवर विकेट है, बाउंसर है, वाइड बॉल है, ये सब किसका है? ये क्रिकेट का कुछ तकनीकी भाषा होती है जो उस विषय पर लिखते हुए आपके लेखन में आती है। जैसे कारोबार पर विशेष लेखन करते हुए आपको उससे इस्तेमाल होने वाली शब्दावली से परिचित होना चाहिए। दूसरे, अगर आप उस शब्दावली से परिचित हैं तो आपके सामने चुनौती यह होती है कि आप अपने पाठकों को भी उस शब्दावली से इस तरह परिचित कराना चाहिए ताकि उन्हें भी आपकी रिपोर्ट समझने में कोई दिक्कत नहीं हो। देखिए, अगर मान लीजिए मुझे विशेषज्ञता हासिल है और मैं उस क्षेत्र में लिख रही हूँ, तो मेरे लिए सबसे बड़ी जिम्मेदारी हो जाती है कि मैं तकनीकी जितने भी शब्द हैं उनकी जानकारी रखती हूँ, उनका मतलब जानती हूँ, सब कुछ जानती हूँ। लेकिन मेरे पास चुनौती है कि अब मैं आपको वो सारी शब्दावली बताऊँ और इस तरीके से बताऊं कि आपको सारी चीज़ें समझ में आए ताकि आप मेरी लिखी हुई रिपोर्ट को समझ भी सके, है ना। तो विशेष लेखन में एक विशेष लेखक के ऊपर ये सबसे बड़ी चुनौती होती है। उदाहरणता, अब इन्होंने उदाहरण के तौर पे आपको समझाया है। सोने में भारी उछाल, चांदी लुढ़की या अवाक आवक बढ़ने से लाल मिर्च की कड़वाहट घटी, या शेयर मार्केट में पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़े, सेंसेक्स आसमान पर आदि के अलावा खेलों में भी भारत ने पाकिस्तान को चार विकेट से पीटा, चैंपियन कप में मलेशिया ने जर्मनी के आगे घुटने टेके आदि शीर्षक सहज ही ध्यान खींचते हैं। अगर हम किसी भी उसमें ये हेडिंग दे दें तो ये हमारा ध्यान अपने आप खींच लेंगे, क्योंकि ये शीर्षक है ही ऐसे। विशेष लेखन को की कोई निश्चित शैली नहीं होती, यानी कि कैसे लिखना है ये नहीं होती। लेकिन अगर हम अपने बीट से जुड़ा कोई समाचार लिख रहे हैं तो उसकी शैली उल्टा पिरामिड शैली में होगी। लेकिन अगर आप समाचार फीचर लिख रहे हैं तो उसकी शैली कथ्यात्मक हो सकती है, क्योंकि भाई समाचार तो ऑलरेडी उल्टा पिरामिड शैली में ही लिखा गया है। अब उसकी रिपोर्ट अगर हम तैयार करेंगे उल्टा पिरामिड शैली में तो दोनों चीज़ें तो सेम हो जाएंगी। तो समाचार लेखन जो है वो कथ्यात्मक शैली में लिख सकते हैं।
इसी तरह अगर आप लेख या टिप्पणी लिख रहे हैं तो इसकी शुरुआत भी फीचर की तरह हो सकती है, जैसे हम किसी केस स्टडी की शुरुआत कर सकते हैं। उसे किसी खबर से जोड़कर यानी कि न्यूज़ पैक के ज़रिए भी शुरू किया जा सकता है। इससे पुराने संदर्भों को आज के संदर्भ में जोड़कर पेश करने की भी संभावना होती है। कभी-कभी क्या होता है कि जैसे कोई खबर है उससे जुड़ी ही जुड़ी दूसरी खबर भी आ जाती है, तो इसे हम कहते हैं न्यूज़ पैक। ठीक है, कोई खबर आई और उससे जुड़ी जुड़ी हमने दूसरी बता दी। जैसे मान लीजिए एक क्रिकेट मैच चल रहा है, उससे जुड़ी हमने दूसरी खबर बता दी कि जल्द ही जो है वो वर्ल्ड कप शुरू होने वाला है, तो एक खबर से रिलेटेड हमने दूसरी चीज़ बता दी। तो यहाँ पर उन्होंने क्या बताया कि इसकी कोई अपनी एक विशेष शैली नहीं होती है। हाँ, बीट रिपोर्टिंग जब कर रहे हैं तो हम उसे उल्टा पिरामिड शैली में लिख सकते हैं, लेकिन अगर समाचार पे हम कोई रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं तो वो कथ्यात्मक लिखी जा सकती है। किसी भी तरह की जो अगर हम विशेष रिपोर्टिंग करते हैं तो ये शुरू फीचर शैली से हो सकता है, क्योंकि लोगों के अंदर उसको लेकर मनोरंजन और इंटरेस्ट जगाने के लिए इसे हम फीचर शैली से लिख सकते हैं ताकि लोगों के अंदर उसके लिए रोचकता और इंटरेस्ट बढ़े। लेकिन बाद में इसे हम उल्टा पिरामिड शैली, कथ्यात्मक या आलेख शैली में लेकर आ सकते हैं। अब आगे विविध, इसके आगे भी बहुत सारी चीज़ें क्या है। मीडिया की भाषा में बीट का अर्थ क्या होता है। समाचार कई प्रकार के होते हैं, जैसे राजनीति, अपराध, खेल, आर्थिक, फिल्म तथा कृषि संबंधी समाचार आदि। संवाददाताओं के बीच काम का बंटवारा उनके ज्ञान एवं रुचि के आधार पर किया जाता है। मीडिया की भाषा में इसे बीट कहते हैं, जो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले समझा दिया है। सम, रिपोर्टर की जो अपना इंटरेस्ट होता है उसे वो क्षेत्र दिया जाता है, उसे उसकी बीट कहते हैं। बीट रिपोर्टर को अपनी बीट यानी क्षेत्र की प्रत्येक छोटी बड़ी जानकारी एकत्र करके कई स्रोतों द्वारा उसकी पुष्टि करके विशेषज्ञता हासिल करना चाहिए तथा उसकी खबर विश्वसनीय मानी जाती है। तो ये विशेष रिपोर्टर के ऊपर जिम्मेदार भी, जिम्मेदारी भी होती है कि जो वो खबर ला रहा है वो पहले ठोक बजा के पता कर ले कि वो खबर सही है या नहीं है, है ना। तो ये बीट रिपोर्टर, बीट क्या होता है ये मैंने आपको बताया। नेक्स्ट आ गए विशेष लेखन। अखबारों के लिए समाचारों के अलावा खेल, अर्थव्यापार, सिनेमा या मनोरंजन आदि विविध क्षेत्रों और विषयों से संबंधित घटनाएं, समस्याएं आदि से संबंधित लेख लेखन विशेष लेखन कहलाता है। इस प्रकार के लेखन की भाषा शैली, भाषा और शैली समाचार की भाषा शैली से अलग होती है। तो समझ में आया समाचार की शैली क्या होती है, उल्टा पिरामिड शैली होती है। लेकिन जब हम विशेष लेखन करते हैं तो इसकी शैली में हमेशा ये ध्यान रखना पड़ता है। इसे आप शुरू तो उल्टा पिरामिड शैली से कर सकते हैं, जो मुख्य खबर है वहाँ से शुरू कर सकते हैं, लेकिन अंदर आपको इसे कथ्यात्मक तौर पर व्यक्त करना पड़ता है।
विशेष लेखन की भाषा शैली। विशेष लेखन की किसी विशेष विषय ए पर या जटिल एवं तकनीकी क्षेत्र से जुड़े विषयों पर किया जाता है, ठीक है, जो टेक्निकल जो रहते हैं उन विषयों पर किया जाता है, जिनकी अपनी विशेष शब्दावली होती है। इस शब्दावली से संवाददाता को अवश्य परिचित होना चाहिए। उसे इस तरह लेखन करना चाहिए कि रिपोर्टर को समझने में परेशानी ना हो। यानी कि हम क्या हैं, अगर हम विशेष लेखन कर रहे हैं तो हमें जिस भी क्षेत्र में हैं हम उस क्षेत्र में हम विशेष लेखन कर रहे हैं तो उस क्षेत्र की जो भी टेक्निकल अपनी एक लैंग्वेज है वो मुझे पता होनी चाहिए और फिर मेरी जिम्मेदारी हो जाती है उसे हम लेखन में इस तरीके से प्रस्तुत करें कि पढ़ने वाला यानी कि जो पाठक है वो भी सारी शब्दावली से परिचित हो और हर एक शब्दावली के अर्थ को भी जान जान जाए। ये एक जिम्मेदारी विशेष लेखन के अंदर होनी चाहिए। फिर उसके बाद हम आ जाते हैं उल्टा पिरामिड शैली पे। फिर क्या आते हैं, उल्टा पिरामिड शैली। यह समाचार लेखन की सबसे लोकप्रिय, उपयोगी और बुनियादी शैली है। यह कहानी तथा कथा लेखन लेखन शैली की ठीक उल्टी होती है। इसमें आधार ऊपर और शीर्ष नीचे होता है। इसमें शुरू और समापन, मध्य में बॉडी और अंत में मुखड़ा होता है। आप सभी को पता है, अभी मैं समझा भी चुकी हूँ, इसी उसमें आपको समझाया है। उल्टा पिरामिड शैली क्या होती है कि जो सबसे महत्वपूर्ण घटना होती है वो हम सबसे पहले घट बताते हैं, उसके बाद घटते क्रम में हम जो है समाचारों को प्रस्तुत करते हैं। सबसे जहाँ पर हम मेन खबर बता रहे हैं इसे हम इंट्रो या मुखड़ा कहते हैं, मध्य भाग को बॉडी कहते हैं और अंत भाग आपका समापन का रहता है, जिसमें हम कहानी जो भी खबर है उसे हम पूरी तरीके से विश्लेषित करके अंत कर देते हैं। फिर आते हैं संपादक के कार्य। एक पत्रकार में संपादक के कार्य क्या होते हैं? संपादक संवाददाताओं और रिपोर्टरों से प्राप्त समाचार सामग्री की अशुद्धियां दूर करता है। भाई देखिए, रिपोर्टर्स और जितने भी सारी खबरें एकत्र करके लेके आते हैं तो उसमें बहुत सारी मिस्टेक्स होती हैं, ठीक है। उन अशुद्धियों को दूर करने का कार्य किसका होता है? संपादक का होता है, तथा उसे त्रुटिहीन बनाकर प्रस्तुति के योग्य बनाते हैं। वे रिपोर्ट की महत्वपूर्ण बातों को पहले तथा कम महत्व की बातों को अंत में छापते हैं। समझ में आया? कोई रिपोर्ट अगर आपके सामने किसी पत्रकार ने रखी है तो अगर जो उसमें इम्पोर्टेंट मुद्दा है उसे संवाददाता संपादक सबसे पहले प्रकाशित कर देगा, फिर उसके बाद कम महत्वपूर्ण अंक की जो रिपोर्ट रहेगी उसे अगले अगले अंक में प्रकाशित की जाती है। तथा समाचार पत्र की नीति, आचार संहिता और जन कल्याण का विशेष ध्यान रखते हैं। आचार संहिता यानी कि किसी की भी भावनाओं को ठेस नहीं होना चाहिए, किसी भी दल मतलब कोई भी जाति या धर्म को लेकर कोई टिप्पणी छींटाकशी नहीं होनी चाहिए। पत्रकार की जो नीतियाँ, समाचार पत्र की जो नीतियाँ, अपने उनके जो रूल्स हैं उनको फॉलो होना चाहिए और जितनी भी खबर हो वो हमेशा लोगों की भलाई के लिए ही होनी चाहिए।
अब आ गए पत्रकारीय लेखन। पत्रकारीय लेखन के अंतर्गत क्या आता है? पत्रकार अखबार या अन्य समाचार माध्यमों के लिए लेखन के विभिन्न रूपों का इस्तेमाल करता है, हम सभी पता है। इसे पत्रकारीय लेखन कहते हैं। पत्रकारीय पत्रकारीय लेखन भाषा सीधी, सरल, साफ सुथरी परंतु प्रभावपूर्ण होनी चाहिए। वाक्य छोटे, सरल, सहज होने चाहिए। भाषा में कठिन और दुरूह शब्दावली से बचना चाहिए ताकि भाषा बोझिल ना हो। तो पत्रकारीय लेखन का तात्पर्य यहाँ पर हो गया, चाहे आप समाचार लिख रहे हैं, चाहे आप रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं, चाहे आलेख तैयार कर रहे हैं, चाहे विशेष रिपोर्टिंग कर रहे हैं, चाहे आप स्तंभ लिख रहे हैं, कुछ भी लिख रहे हैं, बस आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, इसकी भाषा सीधी होनी चाहिए, सरल होनी चाहिए, सहज होनी चाहिए ताकि पढ़ने वाला व्यक्ति आसानी से समझ सके। बहुत ही कठिन शब्दावली का प्रयोग नहीं होना चाहिए, वाक्य छोटे-छोटे होने चाहिए। तो इस तरीके से हमने बता दिया पूरा पत्रकारीय लेखन। आपको सभी विधाओं से संबंधित मैंने पूरा रिवीजन कराया और साथ ही साथ हमारी जो बुक है abhivyakti aur madhyam, उसमें जितनी भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उन सभी का रिवीजन करा दिया। तो एक ही बार में मैंने आपको इस बुक के सभी Chapters का रिवीजन कंप्लीट करा दिया है। अब बात ये आती है कि मैम रिवीजन तो करा दिया मगर क्वेश्चन आंसर्स और एमसीक्यूज, तो वो भी परेशान नहीं हुई है, वो भी मैं आपके लिए लेकर आऊँगी। तो आपको जिस तरीके से मैंने पूरी बुक के सभी Chapters एक बार में रिवाइज कराए, उसी तरीके से पूरी बुक के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैं आपके लिए लेकर आऊँगी, उन्हें भी आप एक बार में देखिएगा और पूरी बुक के मोस्ट या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी वो एक बार में ही कराने वाली हूँ मैं। तो आपको ऐसा नहीं है कि मैं आधे में छोड़ रही हूँ, मैं सारी चीज़ें आपके लिए पूरा एक कंप्लीट पैकेज में लेकर आ रही हूँ ताकि आप अच्छे से कर सको, ठीक है। तो नेक्स्ट टाइम मिलेंगे हम इसी बुक के सभी Chapters के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एक बार में ख़त्म करेंगे। मिलते हैं अगली बार। Thank you for watching, bye bye.